लाइक्स रुकने नहीं चाहिए। चैप्टर 12 की रिवीजन वीडियो लेके आ रहा हूं आप लोगों के लिए स्पेशली, और पता कहां से रिवाइज करा रहा हूं? Institute of chartered accountants of India की किताब से जो है आपको रिवाइज करा रहा हूं। और अगर आप लोग मन चाहे लाइक्स देंगे जो कि हैं हज़ार से ऊपर, तो हम लोग जो है इसके क्वेश्चन भी रिवाइज कर लेंगे बैठ के, और आपके एग्जाम का क्वेश्चन भी बता देंगे आपको कौन सा आने वाला है। ठीक है, चलिए तो अब जरा Bank Audit पे बातचीत करते हैं। देखिए पहला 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 प्यार बच्चों Bank Audit का क्या है, इंट्रोडक्शन दिया जाता है। इंट्रोडक्शन में आपके लिए कोई ऐसी खास बात नहीं है, मुझे नहीं लगता कि इस वाले पेज से आपसे कोई सवाल पूछा जाएगा, बट फिर भी तुम्हारे भाई ने जो है वो कीवर्ड्स यहाँ पे मार्क कर दिए हैं, और इन कीवर्ड्स को एक बार आपको बता देता हूं कि इसमें भूमिका क्या बनाई इन्होंने। बैंक बैकबोन है, बैंक जो है भाई साहब बहुत ज्यादा क्रूशल है क्योंकि वो मनी से डील करते हैं। बैकबोन है, क्रूशल है क्योंकि मनी से डील करते हैं, राइट। और हाईली सेंसिटिव है भाई साहब, हाईली सेंसिटिव है क्यों? रेपुटेशनल रिस्क है दोनों का, बैंक का भी और आपका भी। सोचिए आपका दिया हुआ चेक अगर बाउंस हो जाए, इज्जत जो कमाई है वो भाई साहब मिट्टी में मिल जाएगी। और बैंक के लिए भी रेपुटेशनल रिस्क है, अगर वो आपके आपका सब कुछ सही था और भाई साहब बैंक जो है आपके पैसे ना दे पाए तो रेपुटेशनल रिस्क भी इन्वॉल्व है। फिर से बैकबोन है, बैकबोन है इकॉनमी की, ठीक है, क्रूशियल है बैंकिंग सेक्टर, क्यों? पब्लिक मनी से डील करता है, हाईली सेंसिटिव है टू रेपुटेशनल रिस्क। बहुत सारे तरह के रिस्क होते हैं बैंक के ऑपरेशन में जो हम आने वाले समय में पढ़ेंगे या फिर आपने ई I S में चैप्टर फाइव में पढ़ लिए होंगे, don't worry at all. अच्छा, अब बैंकिंग सेक्टर जो है हेल्दी रहे, सेफ रहे, साउंड रहे, हेल्दी रहे, सेफ रहे, साउंड रहे, साउंड रहे, <laughs> साउंड रहे, इसके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि रिलायबल फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन बने। और जो है रिलायबल फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन कैसे होगी? जब बैंक का audit होगा। देख रहे हो ICAI कैसे ऐसे घुमा घुमा के कह रहा है भैया जो है बस दुनिया में audit है, बाकी सब प्रोफेशन तो ऐसे सरयू की बाढ़ में जो है वो बह के आ गए हैं। आ जाओ प्लीज़, सरयू होता है, सरयू होता है, सरयू, हाँ सरयू नदी की बाढ़ में जो बह के आ गए। एनीवेज, तो याद रखिए बैंक बैकबोन है इकॉनमी के, क्रूशल है, पब्लिक मनी से डील करते हैं और बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है रेपुटेशनल रिस्क के लिए। बहुत सारे तरह के रिस्क हो सकते हैं। ये ज़रूरी है कि बैंकिंग सेक्टर हेल्दी रहे, सेफ रहे, साउंड रहे। सेफ और साउंड रहने के लिए मतलब कि भाई रिलायबल फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन बने और it should be supported by bank quality bank audit. Okay, पहला हमारा मेजर पटास खत्म। आइए दूसरे टास्क पे चलते हैं। भाई साहब कितने तरह के बैंक हो सकते हैं, तो हमारे पास ये क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, commercial bank, RRB, cooperative bank, payment bank, development bank, small finance bank. तो ये हमारे पास पांच छह प्रकार के जो है बैंक्स हो सकते हैं जो आपको याद रखना है। सबसे पहले कमर्शियल बैंक। कमर्शियल बैंक सबसे ज़्यादा पाए जाने वाले बैंक्स में से हैं। इनके पास बहुत सारी प्रोडक्ट्स और सर्विस होती हैं। इनके दो मेन काम होते हैं, लाओ लाओ ले जाओ ले जाओ, लाओ लाओ ले जाओ ले जाओ, एक्सेप्टिंग डिपॉजिट, ग्रांटिंग एडवांसेस। बहुत सारे हैं, बहुत सारे प्रोडक्ट्स और सर्विसेज होती हैं। मेन दो काम है, accepting deposit and granting advances. आइए साथ साथ बने रहिए। फिर आते हैं हमारे पास RRB, regional rural banks. R R R ही बोल देते ना टू ना टू ना टू ना टू, पैर तो दिखा नहीं सकता ना इसलिए हाथ से कर दिया। आरआरबी बच्चों, आरआरबी, आरआरबी बोले तो रीजनल रूरल बैंक्स, राइट। ये डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स के रूरल एरियाज के अंदर है। बेसिक बैंकिंग, बेसिक बैंकिंग और फाइनेंशियल नीड्स को जो है वो सेटिस्फाई करने के लिए बनाए गए हैं, उनको केटर करने के लिए बनाए गए हैं। बस ध्यान से सुनिए, रूरल एरियाज और डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स में आपको मिल जाएंगे। Basic financial needs, basic banking and financial needs को जो है केटर करने के लिए बनाए गए हैं। एग्जाम्पल में पंजाब ग्रामीण, ग्रामीण नहीं ग्रामीण बैंक, त्रिपुरा ग्रामीण बैंक, इलाहाबाद यूपी ग्रामीण बैंक, आंध्र प्रदेश ग्रामीण बैंक, तो ये सारे भाई ग्रामीण बैंक के जो है वो एग्जाम्पल दे दिए। अति दुखी आत्मा डाउट सर यहाँ पे आई, यहाँ पे डबल ई, अरे जैसे नीरज में होता है कोई आई लगाता है कोई डबल ई लगा लेता है, वैसे ही चलने दो भाई, ज़्यादा ज़्यादा टेंशन मत लिया करो इन बातों की, ठीक है। आ जाओ कोऑपरेटिव बैंक की बात करते हैं बेटा। कोऑपरेटिव बैंक के दो बैंक हो गए, कमर्शियल और regional rural bank. Cooperative bank कौन से होते हैं? जो कोऑपरेटिव प्रिंसिपल्स पे काम करें। कोऑपरेटिव प्रिंसिपल से याद आया चैप्टर 13 की पूरी की पूरी रिवीजन वीडियो मैंने अपलोड कर दी है, उसमें कोऑपरेटिव सोसाइटी पे स्पेशल सेशन लगाया है, तो जाके उसको देख लीजिएगा, ठीक है। आइए अब जरा वापस आ जाइए मेरे पास, आ जाओ आ जाओ आ जाओ जल्दी से। तो भाई साहब यहाँ पे कोऑपरेटिव सोसाइटी की बात हो रही है, जो कोऑपरेटिव प्रिंसिपल्स बेसिकली काम करते हो वो होते हैं हमारे कौन से बैंक, कोऑपरेटिव बैंक्स, राइट। अच्छा, कोऑपरेटिव प्रिंसिपल्स पे काम करते हो, कोऑपरेटिव सोसाइटी एक्ट में रजिस्टर्ड हो, चाहे वो स्टेट की एक्ट हो चाहे आपकी वो मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव एक्ट हो, राइट। और जनरली एग्रीकल्चर और रूरल, रूरल सेक्टर के बैंकिंग नीड्स को, फाइनेंस नीड को केटर करते हो। फिर से कोऑपरेटिव प्रिंसिपल्स पे काम करते हो, कोऑपरेटिव सोसाइटी एक्ट में रजिस्टर्ड हो, या तो स्टेट की या तो multi state cooperative society act में, और किसको केटर करते हैं? एग्रीकल्चर एंड रूरल सेक्टर्स को। एग्जाम्पल गुजरात, मोदी जी का गुजरात याद रखेगा, मोदी जी का Gujarat, Gujarat state cooperative bank limited, मेरे साथ Gujarat state cooperative bank limited, ये एग्जाम्पल आप लोग याद रख के जाएंगे। आइए पेमेंट बैंक के चलते, पेमेंट बैंक पे चलते हैं। न्यू टाइप के हैं, रिसेंटली इंट्रोड्यूस्ड हैं, रिस्ट्रिक्टेड डिपॉजिट एक्सेप्ट कर सकते हैं, लेकिन भैया लोन नहीं दे सकते हैं, लाल रंग से मार्क कर रखा भैया। हाँ जी, क्या नहीं दे सकते हैं? लोन नहीं दे सकते हैं किसी भी हाल में। कस्टमर जो है अपने करंट और सेविंग अकाउंट खोल सकते हैं, एटीएम डेबिट कार्ड ले सकते हैं, इंटर बैंकिंग मोबाइल बैंकिंग कर, इंटरनेट बैंकिंग मोबाइल बैंकिंग कर सकते हैं। Example Airtel payment bank, Indian post payment bank और पेटीएम पेमेंट बैंक एटसेट्रा। ओके, मुझसे मत पूछिएगा इसमें से कौन सा चल रहा है कौन सा बंद हो गया। आई से ने लिखा है मतलब लिखा है, आई से बोले उल्टा लटक, 5 नंबर दूंगा, स्टेप 1 उल्टा लटको बेटा, टेंशन नहीं लेने का। आइए फिर से बात करते हैं payment bank, new type bank, recently introduced, restricted deposit accept करते हैं, लोन इशू नहीं कर सकते हैं, ओपनिंग आप वहां पे करंट और सेविंग अकाउंट की कर सकते हैं, एटीएम कम डेबिट कार्ड इशू करवा सकते हैं, इंटरनेट बैंकिंग मोबाइल बैंकिंग सब कुछ जो है वो हो सकता है, जैसे कि Airtel payment bank, Indian post payment bank और आपका पेटीएम करो। शेयर लिए थे पेटीएम के आईपीओ में, कैसा चल रहा है, आ जाओ। देन उसके बाद आते हैं डेवलपमेंट बैंक के ऊपर, राइट। तो हमारे पास चार तरह के बैंक हो चुके हैं। डेवलपमेंट बैंक क्या है? ये बैंक हैं जो फंड्स देते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटी के लिए, इंफ्रास्ट्रक्चरल फैसिलिटी के लिए। बिल्डिंगें बनानी है, डैम्स बनाने हैं, फ्लाईओवर बनाना है, दिल्ली से जयपुर सिर्फ 2 घंटे में जाना है। हाँ, तो भाई साहब ऐसे ऐसे कामों के लिए आपको जो इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटीज के लिए फंड्स दे वो होते हैं हमारे डेवलपमेंट बैंक। और इनके एग्जांपल क्या है? Industrial financial corporation of India IFCI, industrial finance corporation of India IFCI। और सबसे अच्छा example IDBI, industrial development bank of India. और ये भी भूल जाओ तो बेटा हमारे पास एक तो है SIDBI, SID SID SIDBI. What is SIDBI? Small industries development bank of India. Okay, तो लीजिए, ये हमारे डेवलपमेंट बैंक हो गए। और उसके बाद आते हैं हमारे पास स्मॉल फाइनेंस बैंक। ये एकदम मस्त वाले बैंक है भाई साहब। इनका काम क्या है? अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर्स में छोटे-छोटे किसानों को, छोटे-छोटे बिजनेस यूनिट को जो है वो बैंकिंग फैसिलिटीज प्रोवाइड करवाना। याद रखना, इनका एक ये आरबीआई ने बनाए हैं। आरबीआई का एम क्या था? बेसिक फाइनेंशियल बैंकिंग फैसिलिटीज मिल पाए किस किस को? Unserved, unorganised, small marginal farmer, small and micro business units, जैसे कि Equitas small finance bank, AU small finance bank, right. ये है वो हमारे पास स्मॉल फाइनेंस बैंक के कुछ एग्जांपल्स। लीजिए, ये हमारे टाइप ऑफ बैंक यहाँ पे कंप्लीट हो गए। सर एक बार रैपिड रिवीजन भी करा दो एकदम बुलेट की तरह। लो बेटा, कमर्शियल बैंक सबसे ज्यादा नंबर ऑफ बैंक्स कौन से? कमर्शियल बैंक। बहुत सारे प्रोडक्ट और सर्विस होते हैं, दो मेन काम होते हैं, डिपॉजिट एक्सेप्ट करना, एडवांसेस ग्रांट करना। आरआरबी, आरआरबी आपको कहां मिलेंगे? रूरल एरियाज, डिफरेंट स्टेट के। काम क्या है? केटर करना बेसिक बैंकिंग और फाइनेंशियल नीड की, किसकी? रूरल कम्युनिटीज की। एग्जाम्पल पंजाब ग्रामीण, नहीं नहीं, पंजाब ग्रामीण बैंक, हमेशा ऐसे बोलेंगे। कोऑपरेटिव बैंक बेटा, कोऑपरेटिव प्रिंसिपल पे काम करते हैं, कोऑपरेटिव सोसाइटी एक्ट में रजिस्टर्ड है, multi state cooperative society act में भी रजिस्टर हो सकते हैं। किसकी फाइनेंशियल नीड को केटर करते हैं? Generally speaking agricultural and rural sector की फाइनेंशियल नीड को केटर करते हैं। एग्जाम्पल गुजरात, मोदी जी का गुजरात कोऑपरेटिव प्रिंसिपल पे काम करता है बेटा, Gujarat state cooperative bank limited. Payment bank की बात करते हैं, नए नवेले हैं, आरबीआई ने निकाले हैं, एक्सेप्ट कर सकते हैं रिस्ट्रिक्टेड डिपॉजिट, इशू नहीं कर सकते लोन। याद रखिएगा ये इनका की कैरेक्टरिस्टिक है, लिख के नहीं आओगे मार्क्स नहीं मिलेंगे बेटा। करंट अकाउंट, सेविंग अकाउंट खोला जा सकता है, एटीएम डेबिट कार्ड मिल जाएगा, मोबाइल बैंकिंग, इंटरनेट बैंकिंग सब मिल जाएगा। एग्जांपल में Airtel payment bank, Paytm payment bank करके आ सकते हैं, इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक लिख के आ सकते हैं। क्या बोलती पब्लिक? डेवलपमेंट बैंक पे चलते हैं। डेवलपमेंट बैंक क्या बोलते हैं? फंड देते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटी के लिए आईएफसीआई, आईडीबीआई और SIDBI. Small finance bank, small finance bank basic financial banking facility provide करते हैं unserved, unorganised, marginal farmer, small and micro business units को। चलो बेटा आ जाओ जरा मेरे साथ आगे। अब बात करते हैं आरबीआई। जी हाँ भाई और बहनों, आपके देश का apex bank RBI, reserve bank of India, regulating body. जी हाँ भाई और बहनों, आओ जीएसटी से कनेक्ट करा दें। एग्जेम्पशन होती थी आरबीआई की सर्विसेज पे, हटा दी गुरु, हटा दी। आ जाओ आ जाओ। So functioning, the functioning of banking industry in India is regulated by RBI which act as the central bank. तो इसे सेंट्रल बैंक बोला जाता है। आरबीआई किस लिए रिस्पॉन्सिबल है? Development and supervision of the constituents of the Indian financial system. Constituents में कौन कौन आता है भाई साहब? बैंक और एनबीएफसी, मतलब जहां भी पैसे के लेन देन वाले खिलाड़ी आएंगे उन खिलाड़ियों को डेवलप और सुपरवाइज कौन करेगा? आरबीआई सुपरवाइज करेगा। और क्या काम है आरबीआई का? क्रेडिट पॉलिसीज बनाना, क्रेडिट पॉलिसीज बनाना, मॉनेटरी एंड क्रेडिट पॉलिसीज बनाना सरकार के साथ मिलकर। एसएलआर कितना रहेगा, सीआरआर कितना रहेगा, इन्फ्लेशन है तो क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ाया जाए, क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट घटाया जाए, ये होती है आपकी मॉनेटरी एंड क्रेडिट पॉलिसीज बनाना। एंड साथ साथ में कमर्शियल और अदर बैंक्स की एक्टिविटीज को रेगुलेट करना, साथ साथ में कमर्शियल और अदर बैंक्स की एक्टिविटीज को रेगुलेट करना। मेरे साथ डेवलप और सुपरवाइज करना कॉन्स्टिट्यूएंट्स को यानी प्लेयर्स को। अच्छा, उसके साथ में क्रेडिट और मॉनेटरी एंड क्रेडिट पॉलिसी बनाना सरकार के साथ मिलकर, activities of commercial and other banks को क्या करना, कम ऑन, रेगुलेट करना। आज मेरे साथ इंपॉर्टेंट फंक्शंस ऑफ आरबीआई क्या क्या है। पहले तो देखो बेटा, दो करेंसी वाले, इशू और रेगुलेट। अच्छा, उसके बाद क्या करना है, दो बैंकर वाले, किस किस का बैंकर, सेंट्रल स्टेट गवर्नमेंट का बैंकर तो है ही, बाकी जो कमर्शियल और अदर टाइप ऑफ बैंक्स हैं उनका भी बैंकर कौन, आरबीआई। अगर आपने क्लास ट्वेल्थ में इकोनॉमिक्स पढ़ी है जिसमें मनी एंड बैंकिंग का चैप्टर होता था, उसके अंदर एक बात लिखी हुई आती थी, lender of the last resort, वही तो है बेटा। सेंट्रल और स्टेट को बैंक बैंकर बनेगा, कमर्शियल और अदर टाइप ऑफ बैंक का भी भाई साहब बैंकर बनेगा और उनकी एक्टिविटीज को रेगुलेट भी करेगा। कोई भी बैंक आरबीआई की मर्जी के बिना अपना बिजनेस शुरू नहीं कर सकता, यहां तक कि कोई भी बैंक आरबीआई की मर्जी के बिना अपनी नई ब्रांच भी जो है वो नहीं खोल सकता without obtaining licence from RBI. और आरबीआई के पास पावर है कि भाई साहब वो क्या कर सकता है, बैंक्स को, वो बैंक्स को कर सकता है इंस्पेक्ट। बोलिए क्या कर सकता है, इंस्पेक्ट। आइए आरबीआई के बारे में एक बार जल्दी से जान लेते हैं। शॉर्ट नोट आरबीआई पे लिखने को आ गया तो भाई साहब याद रखना, हमारी जो बैंकिंग इंडस्ट्री है उसको रेगुलेट करता है आरबीआई, सेंट्रल बैंक है आरबीआई, डेवलप और सुपरवाइज करता है कॉन्स्टिट्यूएंट्स को आरबीआई, क्रेडिट मॉनेटरी पॉलिसी बनाता है RBI, activities of commercial bank और अदर बैंक को रेगुलेट करता है, करेंसी इशू करता है, करेंसी रेगुलेट करता है, सेंट्रल स्टेट गवर्नमेंट का बैंकर है और साथ साथ में और किसका बैंकर है दुष्टो, साथ साथ में बैंकर है ये अदर बैंक्स का भी जो है वो बैंकर है और उन बैंक्स की एक्टिविटी को रेगुलेट करता है। एक लाइन को पांच बार रिपीट करो, आईसीआई को मजा सा आ जाता है, ओहो हो हो पांच बार रिपीट हो गई, वाओ। आ जाओ, no bank can commence the business of banking और open new branches without the without obtaining licence from RBI, और आरबीआई के पावर है उनको इंस्पेक्ट करने की भी। आइए आइए, आपका इंतजार था बेटा। ऐसे टॉपिक को बोलते हैं ZKT। क्या बोलते हैं? ZKT। जबरदस्ती का टॉपिक, कहीं से भी लाके कुछ भी घुसा दो भाई साहब, टॉपिक कहीं पे भी कोई कहने की बात नहीं, बट कोई बात नहीं, सह लेंगे थोड़ा सा। आइए तो सुनिए, इस पूरे पैराग्राफ में क्या लिखा है, मेरी बात सुनिएगा। बैंकिंग ऑपरेशन सिर्फ ब्रांच में होते हैं, बैंक के जो बाकी ऑफिस होते हैं या फिर एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिस होते हैं जिसे बैक ऑफिस भी बोलते हैं, बैंकिंग ऑपरेशन सिर्फ ब्रांच में होते हैं, बाकी जो ऑफिस हैं या एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिस हैं वो पॉलिसीज बनाते हैं इंटरनल कंट्रोल से रिलेटेड, वो पॉलिसी बनाते हैं इंटरनल कंट्रोल से रिलेटेड, ताकि हमारा बिजनेस जो है इन कंप्लाइंस विद लॉ हो पाए, ताकि हमारी अकाउंटिंग जो है वो एज पर अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स हो पाए, ताकि हम लोग पावर्स ढंग से डेलीगेट कर पाए। मेरी बात को सुनिए, बैंकिंग ऑपरेशन सिर्फ ब्रांच में होते हैं, बाकी ऑफिस में एडमिनिस्ट्रेटिव टास्क होते हैं, उन्हें एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिस भी बुलाया जाता है, वहां पे इंटरनल कंट्रोल की पॉलिसी सेट होती है ताकि हम लोग in compliance with law and regulation काम कर पाए, ताकि हम लोग अपनी financial statement as per accounting principles बना पाए, ताकि हम लोग जो है भाई साहब डेलीगेशन ऑफ पावर अच्छे से कर पाए, ताकि हम लोग जो है वो सुपरविजन, मॉनिटरिंग और कंट्रोलिंग जो है वो अच्छे से कर पाएँ और बैंक की पॉलिसीज को फॉलो कर पाएँ। इन शॉर्ट आपको एक बात बताऊं, अगर आप ध्यान से देखो तो बेटा बैक ऑफिस में बैंक के इंटरनल कंट्रोल पे काम किया जाता है। अब इंटरनल कंट्रोल के ऑब्जेक्टिव आपको पता है, safeguarding of asset, reliability of financial reporting, effectiveness and efficiency of operation, come on come on come on, compliance with law and regulation. तो वही बातें यहाँ पे लिखी हुई हैं पलट पलट के, राइट। आइए तो ज़बरदस्ती का टॉपिक था। अब बात करते हैं ज़रा रेगुलेटरी फ्रेमवर्क। भाई साहब कमाल है, यानी एक बैंक पे कौन कौन सी एक्ट एप्लीकेबल हो सकती है। Banking regulation act, state bank of India act. Year याद करने के बस की है तुम्हारी तो कर लो, अदरवाइज छोड़ दो भाई। अगर ये क्वेश्चन आईसीआई पूछता है तो भाई मेरी तो नमस्ते है आईसीआई को कि भाई आईसीआई क्या ज़बरदस्त तुम्हारे रटने की पावर्स चेक कर रहा है, बट कोई बात नहीं। फिर भी बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 ये तो याद हो ही सकता है, आज़ादी के दो साल बाद 1947 में होते आज़ाद, पचास में नहीं हुए थे, याद दिला रहा हूँ। और अच्छे से याद करना है, institute of chartered accountants of India की जो बेटा जो स्टैट्यूटरी एक्ट है वो भी 1949 में आई थी। तो banking regulation act 1949, state bank of Indian act 1955, बस बेटा बस ये लो 1949 के बाद 1955 में, ठीक है, याद रखना। अच्छा कंपनीज एक्ट 2000 आए, ये कैसे भूल सकते हैं। फिर state bank of India subsidiary act 1959, तो 55 में ये बना, चार साल बाद बेटा इनकी state bank of India subsidiary bank act बनाई। तो चार एक्ट तो देखो याद हो ही रही है आपको। क्वेश्चन कैसे पूछेंगे बताओ, कौन कौन से एक्ट जो एप्लीकेबल होती है बैंक्स पे। तो मैं आपको आठ एक्ट के नाम जो है याद करा दूंगा। ये तो बहुत आसान, ये भी बहुत आसान, ये तो आ हा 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 हा, और ये हमने थोड़ी आसान बना ली। फिर उसके बाद बच्चों, उसके बाद ये बात ये वाली याद रखिए, रीजनल रूरल बैंक्स एक्ट 1976, मेरे पैदा होने से 10 साल पहले, मैं 86 में हुआ था, ये 76 में आई थी बेटा। अच्छा उसके बाद बेटा ये देखो, ये कितनी आसान है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट 2000। तुम्हारे पास एक दो तीन चार, चार ये हो गई, पांचवी ये हो गई, छठी ये हो गई, और जीवन में क्या चाहिए बेटा। और ये तो जरूर लिख के आना, ये मोदी जी की फेवरेट है बेटा, पमला। मैं जट पमला पमला दीवाना। व्हाट इज पमला बेटा? Prevention of money laundering act. इसे हम प्यार से बोलेंगे पमला, बोलो क्या? PMLA, prevention of money laundering act. Okay, अब इसके बाद और कोई आपको याद करनी है तो पहले देखो छह सात याद हो गई हमें। Banking regulation 1949, SBI 1955, companies act 2013, SBI subsidiary banks act 1959, अच्छा जी, आरआरबी 1976, उसके बाद आईटी एक्ट 2000, ये कितनी होगी? छः, ये होगी सात, पमला 2002। एक आदि और याद करनी हो तो देखो, banking companies acquisition and transfer of undertaking act 1970, और बस उसी के साथ 1980, 10 साल के गैप में दो एक्ट लिया है सेम सेम सी। ये बेसिकली बैंक को एक्वायर करने के लिए बनाई थी जब बैंक्स का नेशनलाइजेशन चल रहा था, आपको इतनी टेंशन लेने की जरूरत है नहीं। तो रेगुलेटरी फ्रेमवर्क में इतना याद कर लीजिए, बहुत है। अब बताओ ये थोड़ा याद करोगे तुम, ये थोड़ा याद करोगे, क्यों याद करोगे बेटा तुम ये? बस बाकी मैंने आपको जो आठ नौ बता दी उनको याद कर लीजिए, काम बन जाएगा आप लोगों का। आइए कहते ओहो इसके अलावा भी एक एक्ट, एक्ट एप्लीकेबल हो सकती है, reserve bank of India act 1934। अच्छा ठीक है, ये आज़ादी से पहले की थी, हम इसको भी याद कर सकते हैं। लो भाई लो, अचानक से इनको सोचा ओ यार हम तो ये बताना ही भूल गए कि बैंक में डिस्टिंक्ट फीचर्स जो है वो क्या क्या होते हैं, उसकी ट्रांजैक्शन में अलग बातें क्या क्या होती हैं। तो उन्होंने एक बॉक्स डाला और बॉक्स डाल के बताया कि भाई साहब हम बताएंगे बैंकिंग ट्रांजैक्शन में क्या क्या पिक्यूलैरिटीज इन्वॉल्व होती है। कायदे से ये टॉपिक कहाँ आना चाहिए था जब हमारा Bank Audit का चैप्टर शुरू हुआ था, ये यहाँ पे आना चाहिए था भाई साहब, ये यहाँ पे कहीं पे आना चाहिए था। बैंक के अंदर बहुत सारी तरह की, बैंक के ट्रांजैक्शन में बहुत सारी तरह की पिक्यूलैरिटी पिक्यूलैरिटीज होती हैं, लेकिन उन्होंने कहीं दूर जाकर डाल दिया। ये बच्चों डायरेक्ट क्वेश्चन बन सकता है आपके, लिए discuss the peculiarities involved in the operations of the bank in India. तो बेटा सबसे पहले क्या, huge volume and complexity of transaction. Huge volume, आपको पता है अमेरिका में जितने लोग रहते हैं उतने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में बैंक अकाउंट है। मैं झूठ नहीं बोल रहा, कसम से, कसम से लाइट जल रही है, सच बता रहा हूं बेटा। अमेरिका में जितने लोग रहते हैं उतने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के अंदर बैंक अकाउंट है। जस्ट थिंक ओवर इट। तो भाई उसमें क्या जबरदस्त वॉल्यूम होती होगी। जोग्राफिकल स्प्रेड, कहां कहां आप, मैं गोवा घूमने गया भाई साहब, गोवा में मैं आपको क्या बताऊं, छोटे छोटे गांव हैं और हर गांव के अंदर एचडीएफसी बैंक जाके बैठा हुआ है। यानी कि जोग्राफिकल स्प्रेड देखो भाई साहब कितना जबरदस्त है इनका। और एसबीआई तो बैठा ही हुआ है। फिर प्रोडक्ट एंड सर्विसेज, आपको लगता है कि भाई चार अकाउंट होते हैं, saving bank account, current bank account, FD और रेकरिंग डिपॉजिट। इनके पास सेविंग बैंक भी 25 तरह के होते हैं। ये प्रायोरिटी, वो प्रायोरिटी, इसमें हेलमेट पहन के आना, इसमें तुम्हें हेलमेट पहनने की जरूरत नहीं है, इसमें तुम बोलोगे हम सड़क पर लेट के लोन देंगे तुम्हें, कोई चिंता की बात नहीं है। तो प्रोडक्ट एंड सर्विस बहुत तरह के होते हैं, टेक्नोलॉजी का भरपूर इस्तेमाल हो रहा है और स्ट्रिक्ट विजिलेंस, यानी कि इनके ऊपर नजर बनी रहती है banking regulator that is RBI से। तो बेटा ये पांच पॉइंट याद कर लो, ये पांच पॉइंट नहीं है, ये है तुम्हारे एग्जाम के चार नंबर। ये बेटा तुम्हारा हनीमून जो है मदनपुर खादर से शिफ्ट होता हुआ दिख रहा है मुझे, मॉरिशियस में जाओगे खूब मजा आएगा, बहुत बढ़िया, अकेले भी चले जाओगे तो भी हनीमून सफल रहेगा तुम्हारा अगर ये पढ़ के जाओगे तो। आ जाओ बेटा, तो huge volume and complexity of transaction, volume, उसके बाद ज्योग्राफिकल स्प्रेड, उसके बाद प्रोडक्ट्स, उसके बाद use of technology and then strict vigilance. Okay, बोल दो हाँ कहना, कम ऑन, येस और नो। तो volume, geographical spread, product, use and हमारे पास क्या आ गया, स्ट्रिक्ट विजिलेंस। कोई मेमोरी टेक्निक, मेमोरी टेक्निक की जरूरत नहीं है बेटा, ऐसे इसको चार बार पढ़ के जाओगे एग्जाम से पहले काम बन जाएगा तुम्हारा। आ जाओ, अब उसके बाद चलते हैं types of bank audit report to be issued. मतलब डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि बताओ जी बताओ बैंक्स में किस किस तरह की रिपोर्ट जो है वो इशू होती है। और देखिए कि क्या मजेदार चीज़ है बच्चों। सबसे पहले ये देखो ये कौन है, स्टैट्यूटरी सेंट्रल ऑडिटर। जो बेटा एक बैंक होता है जैसे एसबीआई, एसबीआई के देखो कितनी सारी ब्रांचेज हैं। अब एसबीआई के हर ब्रांच का ऑडिट होगा, लेकिन एसबीआई के जो मेन ऑडिटर होते हैं ना उनको बोलते हैं स्टैट्यूटरी सेंट्रल ऑडिटर। बस इतना याद रखिए, राइट। अब स्टैट्यूटरी सेंट्रल ऑडिटर को क्या करना है, have to furnish the following reports in addition to the main report. पहली रिपोर्ट पढ़ो जरा, पहली रिपोर्ट पढ़ के तो देखो 143 सब सेक्शन 3, उसका एक सब क्लॉज था वो था 9, 9 था वाइन और वाइन पी के खो गए इंटरनल फाइनेंशियल कंट्रोल हमारे। याद आ रहा है आप लोगों को? कम ऑन। तो बेटा यहाँ पे क्या है, 143 सबसेक्शन 3 क्लॉज आई ऑफ कंपनीज एक्ट 2013, वो आपको, आपने को मैंने क्लास में दिखाया भी है, एज एनेक्सचर दी जाती है to the main audit report as per the guidance note of the, as per the guidance note of audit on internal financial control और फाइनेंशियल रिपोर्टिंग बाय ICAI. बता दीजिए, कम ऑन। तो आपको 143 सबसेक्शन 3 क्लॉज आई की रिपोर्टिंग भी यहाँ पे जो है करनी है, जो होती है बेसिकली किसके ऊपर बेटा, जो होती है बेसिकली आपकी इफेक्टिवनेस ऑफ आईसी के ऊपर। देन बैंक में एक और रिपोर्ट जाती है एलएफएआर, इसका अलग मजाक है इंटरमीडिएट में, वो दिखाऊंगा आपको। फिर एक और रिपीट रिपोर्ट जाती है कंप्लाइंस विद एसएलआर। आओ बेटा आओ, आओ मेरे साथ आओ, इधर देखो यहाँ पे हम लोग क्या बोलेंगे, इंटरनल कंट्रोल, लफार सलार, बोलो बेटा लफार सलार, फिर ट्रेजरार, इंटरनल कंट्रोल, लफार सलार, ट्रेजरार। चार रिपोर्ट याद करा दी मैंने तुमको। रिपोर्ट ऑन इंटरनल कंट्रोल, लफार सलार, SLR, treasurer, report on treasury operations of the bank, कि भाई साहब वो जो ट्रेजरी ऑपरेशंस हैं वो as per the RBI instruction हुए हैं नहीं हुए हैं। फिर उसके बाद, उसके बाद income R, asset C asset classification, provision R, ऐसे बोलेंगे बेटा, ऐसे बोलेंगे, याद हो जाएगा। Income R, income recognition, asset classification and provision R यानी प्रोविजनिंग, इनके ऊपर भी जो रिपोर्ट जाने वाली है कि भाई साहब ये भी as per the circulars and guidelines of RCI, RCI बोल रहा हूँ, आरबीआई हुए कि नहीं हुए मेरे साथ। इंटरनल कंट्रोल, लफार, सलार, treasurer, income R, asset classification and provision R. Okay जी, तो उसको ऐसे याद कर लेंगे। देन उसके बाद हमारे पास क्या आता है, कोई इरेगुलरिटी, सीरियस इरेगुलरिटी तो कोई नोटिस नहीं होती in the working of the bank, तो उसके ऊपर भी रिपोर्ट जाएगी। साथ साथ में घोष एंड जिलानी कमेटी की कुछ रिकमेंडेशन थी। घोष कमेटी ने फ्रॉड्स और मैल प्रैक्टिसेस को लेकर जो है बताया था कि भाई साहब आपने क्या क्या सेफ गार्ड्स इंप्लीमेंट करने हैं इनके अगेंस्ट, और साथ साथ में जिलानी कमेटी ने internal control and inspection, internal control and inspection that is credit system को लेकर जो है कुछ बातें बताई थी, उसकी इंप्लीमेंटेशन जो है वो चेक की जाती है। तो याद रखिए यहाँ पे आपकी रिपोर्ट किस किस तरह की जाती है, इंटरनल कंट्रोल, लफार, सलार, मेरे साथ इंटरनल कंट्रोल, लफार, सलार, income income R, income R, asset classification, provision R, फिर उसके बाद irregularity, compliance with Ghosh and Jilani committee recommendation, right. तो ये रिपोर्ट जाती है। और आखिरी हमारे पास क्रेडिट डिपॉजिट रेशियो, जो अगर एडवर्स क्रेडिट डिपॉजिट रेशियो रहा है आपका रूरल एरियाज के अंदर, तो उसके ऊपर भी आपकी क्या जा सकती है, रिपोर्ट आपकी जानी चाहिए। क्रेडिट डिपॉजिट रेशियो अगर एडवर्स रहा है तो उसके ऊपर भी रिपोर्ट आपकी जाएगी। लीजिए, तो अब हम चलते हैं इसके अगले पार्ट पे। ये तो अलग ही भाई साहब इन्होंने मजे लिए हैं यहाँ पे। कहते हैं जी बैंक्स को जो है हम तीन कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं on the level of computerization. Non computerized bank जहाँ पे सारी ट्रांजैक्शन वर्किंग आवर्स में पेपर पेन से होती है। Non computerized bank, non computerized bank जहाँ पे सारी ट्रांजैक्शन वर्किंग आवर्स में पेपर पेन मोड से होती है। पार्शली कंप्यूटराइज्ड बैंक जहाँ पे कुछ ट्रांजैक्शन कंप्यूटराइज्ड है, कुछ ट्रांजैक्शन नॉन कंप्यूटराइज्ड। क्या टॉपिक है यार अपने आप में। फुली कंप्यूटराइज्ड, कोर बैंकिंग है, इंटरकनेक्टिविटी है, customer can operate their accounts as well as avail banking service from any branch of the bank over the network. Core banking है, इंटरकनेक्टिविटी है, कस्टमर अपने अकाउंट्स को किसी भी ब्रांच से जो है वो ऑपरेट कर सकता है। तो याद रखिए अगर आपसे क्वेश्चन पूछ ले कि भाई on the basis of computerization how you can divide the banks, तो banks can be divided into three categories according to computerization. And number one is non computerized, working hours में पेन पेपर मोड में काम होता है। उसके बाद आता है हमारे पास partially computerized, some transaction computerized while major are non computerized. फिर आता है बेटा फुली कंप्यूटराइज्ड, कोर बैंकिंग है, इंटरकनेक्टिविटी है, कस्टमर अपने अकाउंट को ऑपरेट कर सकते हैं किसी भी ब्रांच से over the network. Done done. अब देखिए कहते हैं अगर कंप्यूटराइज एनवायरनमेंट है तो भाई साहब ये ऑडिटर के लिए मैंडेटरी है कि ऑडिटर जो है वो फेमिलियर हो और साथ साथ में सेटिस्फाइड हो कि जितने भी पैरामीटर्स, जितनी भी बेसिकली आरबीआई की गाइडलाइंस आई हुई हैं वो इनके कंप्यूटर सिस्टम के अंदर इनकॉर्पोरेटेड है। मैं फिर से बोलता हूं, कंप्यूटराइज एनवायरनमेंट में ऑडिटर के लिए मैंडेटरी है कि वो फेमिलियर भी हो और साथ साथ में सेटिस्फाइड भी हो कि आरबीआई की जो भी गाइडलाइंस हैं वो इनके सिस्टम में इनकॉर्पोरेटेड हैं या नहीं। इनकॉर्पोरेटेड, अच्छा किस चीज़ को लेकर गाइडलाइन बेटा, वो जो हम ऊपर चीज़ें पढ़ रहे थे जैसे कि income recognition, provisioning, right, asset classification, इन सब चीज़ों को लेकर जो गाइडलाइन है वो यहाँ पे प्रॉपरली इनकॉर्पोरेटेड है या नहीं है। ऑडिटर को अज्यूम नहीं करना चाहिए कि सिस्टम जो इन्फॉर्मेशन जनरेट कर रहा है वो सही होगी। ऑडिटर को हमेशा प्रोफेशनल स्केप्टिसिज्म और प्रूडेंस जो है वो एक्सरसाइज करनी चाहिए और साथ साथ में उसको मैनुअली भी जो है वो चीज़ें चेक कर लेनी चाहिए, मैनुअली भी जो है प्रोसेस परफॉर्म करके ऑथेंटिसिटी और कंसिस्टेंसी ऑफ इन्फॉर्मेशन जो है वो चेक कर लेनी चाहिए। ऑडिटर को प्रिज्यूम नहीं करना चाहिए कि इन्फॉर्मेशन करेक्ट होगी और ऑडिटर को प्रोफेशनल स्केप्टिसिज्म और प्रूडेंस एक्सरसाइज करना चाहिए और ऑडिटर को मैनुअली भी जो है वो चेक कर लेना चाहिए, सिस्टम चेक कर लेना चाहिए authenticity and consistency of the information जो वो ऑब्टेन कर रहा है सिस्टम से, राइट। आइए अब आते हैं अगले सवाल पे कि Bank Audit की अप्रोच क्या होगी। तो Bank Audit की अप्रोच भाई साहब वही होगी जो बाकी audit की होती है। वैसे मैं आपकी जानकारी के बता दूं, ये जो ऊपर फोटो दे रखी है ना बेटा, ये फोटो पता कहां से ली है? स्लाइड शेयर डॉट नेट से, institute of chartered accountants of India की किताब है। एनीवेज, तो Bank Audit की अप्रोच क्या होने वाली है? पहले audit प्लान बनाएंगे, फिर बैंक के कंट्रोल एनवायरनमेंट को समझेंगे और कंट्रोल एनवायरनमेंट में जबरदस्ती के कुछ टॉपिक्स आपको पढ़ाएंगे। फिर उसके बाद एंगेजमेंट टीम डिस्कशन जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और उसके बाद भाई साहब हम लोग क्या करेंगे, बस यहाँ पे हमारी audit अप्रोच खत्म हो जाएगी। लेकिन फिर से इस गड़े मुर्दे को दोबारा उठा उठाएंगे बेटा हम कहाँ पे, अभी आपको बताएंगे। लेकिन आ जाओ, सबसे पहले audit प्लान बनाएंगे। अब audit प्लान किस पे डिपेंड करेगा? Nature and level of operation, बड़ा बैंक है, छोटा बैंक है, किस तरह के ऑपरेशन है, फॉरेन ब्रांच है कि भाई साहब फॉरेन ब्रांच नहीं है। फिर nature of adverse feature, adverse feature मतलब complex features, right, nature of complex features, कितना कॉम्प्लेक्सिटी है उस बैंक के अंदर। Then previous reports, previous report से बेसिकली कितना जो है वो कंप्लायंस किया गया है। और audit रिस्क के बेसिस पे हमारा प्लान होगा। Audit is based on inadequacy in और breach of IC and the familiarisation exercise carried out. ये फेमिलराइजेशन एक्सरसाइज कहकर डरा रहे हैं, ऐसे 315 कैरिड आउट भाई, ऐसे 315 identifying and assessing the risk of material statement through understanding the entity and its environment and internal control, जो कि नाम में लिखा नहीं होता लेकिन करना तो पड़ता है, राइट। तो याद रखिएगा बच्चों इस बात को जो मैं बोल रहा हूं आप लोगों से कि आप लोग क्या करेंगे, एक audit प्लान बनाएंगे। Audit प्लान किस पे बेस्ड होगा? आपके nature and level of operation, nature of adverse feature, previous audit report से आपसे कितना कंप्लाई किया है, audit रिस्क जो आपको पता चला है, इंटरनल कंट्रोल की ब्रीचेज अगर कुछ पता चल रही है, या फिर जनरल जो आपके पास इंफॉर्मेशन आई है उससे, right. Then control environment at the bank, same बात बच्चों, ऐसे 315 चल रहा है। ऐसे 315 में हम लोगों को क्या बोला गया था? एंटिटी को समझो, उसके माहौल को समझो, उसके इंटरनल कंट्रोल को समझो। इंटरनल कंट्रोल के बहुत सारे एलिमेंट होते थे, जिसमें से एक एलिमेंट होता था कंट्रोल एनवायरनमेंट के ओवरऑल मैनेजमेंट का कैसा एटीट्यूड, अवेयरनेस और एक्शन है टुवर्ड्स द इंटरनल कंट्रोल। तो कह रहे हैं बैंक के बैंक के कंट्रोल एनवायरनमेंट पे आप बताइए, बैंक के कंट्रोल एनवायरनमेंट पे तो मेरी audit की अप्रोच डिपेंड करेगी। अब बैंक के कंट्रोल एनवायरनमेंट में आपने क्या क्या देखना है? अरे भाई साहब बात कर रहे हैं कंट्रोल एनवायरनमेंट की, लिख दिए कंट्रोल एक्टिविटीज। कंट्रोल एक्टिविटीज बच्चों एक पार्ट होता था आपके कंट्रोल, इंटरनल कंट्रोल का, कंपोनेंट्स की अगर आप बात करें तो सेग्रीगेशन ऑफ ड्यूटी है या नहीं, Measurement and reporting of positions होती है कि नहीं, हर चीज़ की वेरिफिकेशन और अप्रूवल है कि नहीं, रिकंसिलेशन होती है कि नहीं, लिमिट सेट कर रही रखी है नहीं, एक्सेप्शंस की रिपोर्टिंग होती है नहीं, फिजिकल सिक्योरिटी और कंटीजेंसी प्लानिंग है या नहीं। ये सारी चीज़ें बच्चों कंट्रोल एक्टिविटी का पार्ट है, राइट। तो याद रखिए कंट्रोल एनवायरनमेंट बेसिकली यहाँ पे इनका क्या मतलब है कि भाई चेक करो बैंक के पास एडिक्वेट इंटरनल कंट्रोल है या नहीं रिस्क को मिनिमाइज करने के लिए। अब एडिक्वेट इंटरनल कंट्रोल क्या होता है, रटने की जरूरत नहीं है। सेग्रीगेशन ऑफ ड्यूटी, जहां अटक जाओ कोई पूछे control activity, segregation of duty, approvals, reconciliation, exception report, ये सब बच्चों की कंट्रोल एक्टिविटीज आती हैं, याद रखिएगा। फिर से बोल देता हूं, segregation of duty, then verification, approval, reconciliation, exception report, physical security and contingency planning, that's it. Okay, तो ये बात जो है आपने अपने दिमाग में रखनी है। अब जबरदस्ती भाई साहब कैसे बच्चों को परेशान किया जाए, चलो एक टॉपिक और बना देते हैं कि कौन से कॉमन क्वेश्चंस और स्टेप्स हैं जो आपको माइंड में रखने चाहिए वाइल अंडरटेकिंग और performing the control activities. Basically while understanding होना चाहिए था, वाइल चेकिंग होना चाहिए था, बट नहीं, वाइल अंडरटेकिंग और परफॉर्मिंग द कंट्रोल एक्टिविटीज। तो कौन से क्वेश्चन हैं जो आपके माइंड में रखा होना चाहिए? कौन, क्या, कब, कहां, वाई, क्यों। कौन मेरे साथ, कौन, क्या, कब, कहां, क्यों, अभी और भी है यूं, हाउ, कैसे, राइट। तो भाई ये सारी चीज़ें जो आपको ध्यान में रखनी चाहिए। किसी भी कंट्रोल को आपको समझना है तो आप देखेंगे उसे कौन परफॉर्म करता है, क्या उसके पास नॉलेज है, फिर उस कंट्रोल के, उस कंट्रोल के परफॉर्मेंस की एविडेंस है या नहीं है। एविडेंस क्या है, कौन परफॉर्म करता है, उसके पास नॉलेज है नहीं, उस कंट्रोल के परफॉर्मेंस का एविडेंस क्या है, उस कंट्रोल के परफॉर्मेंस का एविडेंस क्या है, क्या, क्या और क्या को कनेक्ट कर लो बेटा किससे, क्या को कनेक्ट कर लो एविडेंस से। अच्छा, देन उसके बाद व्हेन, कब कब वो कंट्रोल जो है परफॉर्म होता है, क्या जिस फ्रिक्वेंसी से परफॉर्म होता है वो पीडीसी करने में कामयाब होता है, उससे क्या पीडीसी हम लोग कर पा रहे हैं। वेयर, कहां पे एविडेंस है, where is the evidence of performance of control retain, यहां पे था एविडेंस क्या है, वो एविडेंस रखा कहां जाता है, राइट, कब तक रखा जाता है और एक्सेसिबल है नहीं, एविडेंस रखा कहां जाता है, कब तक रखा जाता है, एक्सेसिबल है नहीं, वाई, क्यों जो है कंट्रोल परफॉर्म होता है, बेसिकली कौन से एरर को प्रिवेंट और डिटेक्ट करने के लिए कंट्रोल जो है परफॉर्म हो रहा है, हाउ, कैसे वो कंट्रोल परफॉर्म होता है, कंट्रोल एक्टिविटीज उसके अंदर क्या क्या है, यानी कि segregation of duty, approval, reconciliation, ये सारी चीजें उसके अंदर क्या क्या है, क्या ये एक्टिविटी बाईपास की जा सकती है, क्या इनका बाईपास डिटेक्ट हो जाएगा, एक्सेप्शन और डेविएशन रिजॉल्व कैसे की जाती है, टाइम फ्रेम क्या है उनको रिजॉल्व करने का। मैं सारी बातें बच्चों को दोबारा बता देता हूँ, मुझे पता है ये सब चीज़ें जब आप अपने आप पढ़ते हैं ना आपको बहुत दिक्कत देती हैं, लेकिन आप मेरे साथ पढ़ेंगे आपको बहुत मजा आएगा। याद रखिए हम लोग पढ़ रहे हैं भाई साहब control environment at the bank. Control environment में यहाँ पे क्या बोला है कि भाई साहब अप्रोप्रिएट कंट्रोल होनी चाहिए ताकि रिस्क मिनिमाइज हो जाए। अप्रोप्रिएट कंट्रोल में क्या बोला, इफेक्टिव सेग्रीगेशन ऑफ ड्यूटी होना चाहिए, प्रॉपर मेजरमेंट एंड रिपोर्टिंग होनी चाहिए, प्रॉपर वेरिफिकेशन एंड अप्रूवल होना चाहिए, रिकंसिलेशन होना चाहिए, सेटिंग अप ऑफ लिमिट होना चाहिए, एक्सेप्शनल रिपोर्ट्स जनरेट होनी चाहिए, फिजिकल सिक्योरिटी कंटीजेंसी प्लानिंग होनी चाहिए। अब आपको बोला कि भाई साहब किसी भी कंट्रोल को चेक करते समय क्या कॉमन क्वेश्चंस हैं, क्या कॉमन क्वेश्चंस और स्टेप्स हैं जो आप लोग लेंगे, तो वो आपको यहाँ पे मैं बहुत अच्छे से बता रहा हूँ। सबसे पहले हु, कौन जो है कंट्रोल को परफॉर्म करता है, उसके पास नॉलेज है नहीं, क्या क्या एविडेंस है कि कंट्रोल परफॉर्म किया गया था, When, क्या किस फ्रीक्वेंसी पे कंट्रोल जो है परफॉर्म होता है, किस फ्रीक्वेंसी पे जो है कंट्रोल परफॉर्म होता है और क्या फ्रीक्वेंसी एनफ है। वेयर, एविडेंस कहाँ पे है उसके परफॉर्मेंस का, कब तक वो एविडेंस रखते हैं, वो एविडेंस एक्सेसिबल है या नहीं है ऑडिटर के लिए। देन उसके बाद कंट्रोल जो है आ, क्यों परफॉर्म किया जा रहा है, कौन से एरर को जो है रोकने के लिए कंट्रोल परफॉर्म किया जा रहा है। हाउ में बहुत सारी बातें हैं, कंट्रोल कैसे परफॉर्म होता है, फिजिकली होता है, मैनुअली होता है, कंप्यूटराइज होता है, कैसे परफॉर्म होता है, उसके अंदर कंट्रोल एक्टिविटीज़ क्या क्या इन्वॉल्व हैं, क्या वो एक्टिविटी बाईपास हो सकती हैं, बाईपास हो जाएंगी तो डिटेक्ट हो जाएंगी क्या, एक्सेप्शन और डेविएशन कैसे जो है रिजॉल्व होती है, कितने टाइम में रिजॉल्व होती है। खत्म बात, राइट। आइए अब बात करते हैं एंगेजमेंट टीम डिस्कशन की। आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट बच्चों, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए, कोई भी बालक या बालिका इसको मिस नहीं करेंगी। एंगेजमेंट टीम डिस्कशन। सबसे पहले आपको इसमें बताया कि भाई एंगेजमेंट टीम होती क्या है। सारे लोग इंक्लूडिंग दी एक्सपर्ट्स जो बेसिकली क्या करने गए हैं, जो बेसिकली एंगेजमेंट से कनेक्टेड हैं, राइट, उनको हम बोलते हैं engagement team. All personnel including expert contracted by, contracted by the firm in connection with the engagement are known as engagement team. अच्छा, एंगेजमेंट टीम कौन होती है समझ में आ गया। फिर एंगेजमेंट टीम को क्या करना चाहिए बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए, किसकी बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए, अरे बैंक, उसका एनवायरनमेंट और उसका आईसी। एंगेजमेंट टीम को बैंक की, बैंक के एनवायरनमेंट की, बैंक के आईसी की बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए और साथ साथ में मटेरियल मिसस्टेटमेंट के रिस्क को असेस करने के लिए, हाँ जी, साथ साथ में मटेरियल मिसस्टेटमेंट के रिस्क को असेस करने के लिए क्या करना चाहिए, डिस्कशन करना चाहिए। फिर से बोल दूं, एंगेजमेंट टीम को बैंक की अंडरस्टैंडिंग, बैंक के आईसी की अंडरस्टैंडिंग, बैंक के माहौल की अंडरस्टैंडिंग और रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट को समझने के लिए क्या करना चाहिए, come on tell me, discussions करने चाहिए। और साथ साथ में ये डिस्कशन डॉक्यूमेंटेड भी होने चाहिए। हाँ जी, ये डिस्कशन डॉक्यूमेंटेड भी होने चाहिए और ये डिस्कशंस कहाँ पे होते हैं, प्लानिंग स्टेज पे होने चाहिए। फिर आपके लिए एक बार रिपीट कर देता हूं जल्दी से, देखिए पहले तो एंगेजमेंट टीम में कौन कौन आता है। एंगेजमेंट टीम में आते हैं सारे के सारे पर्सनल इंक्लूडिंग द एक्सपर्ट्स जो हमने एंगेजमेंट टीम, एंगेजमेंट के कंसर्न में जो है वो हायर किए हैं या फिर जो हमारे साथ काम कर रहे हैं। देन हम लोग बेटर अंडरस्टैंडिंग लें बैंक की, उसके माहौल की और उसके आईसी की, इसलिए हमें जो है वो डिस्कशंस करने चाहिए। साथ साथ हम लोग बेटर अंडरस्टैंडिंग लिए रिस्क ऑफ मटेरियल स्टेटमेंट की। ये डिस्कशन जो है वो डॉक्यूमेंटेड भी होने चाहिए और याद रखिए ये डिस्कशन ऑर्डिनरली कौन से स्टेज पे होते हैं, प्लानिंग स्टेज पे जो है वो किए जाते हैं। आइए अब बहुत देखो पूरा का पूरा क्वेश्चन है एंगेजमेंट टीम डिस्कशन का। फिर एंगेजमेंट टीम डिस्कशन में किन किन बातों पर डिस्कशन होगा, क्या क्या गलतियां हो सकती हैं, error likely to occur, error जो पिछले साल मिले थे, क्या क्या गलतियां हो सकती हैं, error likely to occur, error जो पिछले साल हुए थे, मेथड जिससे फ्रॉड किया जा सकता है, और audit का रिस्पॉन्स भी हम लोग डिस्कस करेंगे। जो वेरियस रिस्क हम लोग आइडेंटिफाई करने वाले हैं, एंगेजमेंट रिस्क, परवेसिव रिस्क और स्पेसिफिक रिस्क, उनको हम लोग कैसे रिस्पॉन्स देने वाले हैं। प्रोफेशनल स्केप्टिसिज्म नीड को हम लोग डिस्कस करेंगे और जब सब कुछ खत्म हो जाए तो प्रोफेशनल स्केप्टिसिज्म का ही दूसरा नाम बना के यहाँ पे लिख देंगे, need to be alert for information और other condition that may indicate material misstatement may have occurred. बेटा यही तो हमारे पास क्या होता था, प्रोफेशनल स्केप्टिसिज्म होता था, बीइंग अलर्ट। तो बस दो बात में इसको दो बात, दो पॉइंट्स में डिवाइड करके लिख दिया है। हाँ जी, एंगेजमेंट टीम डिस्कशन में कंटेंट क्या क्या होगा, एंगेजमेंट टीम डिस्कशन में कंटेंट होगा error, error, method, response, error, error, method, response, professional scepticism, professional scepticism, बस प्रोफेशनल स्केप्टिसिज्म ऊपर लिख दो, उसका मीनिंग नीचे लिख दो, need to be alert for information other condition that indicate material statement may have occurred.
राइट। तो ये होने वाला है हमारे पास हमारे डिस्कशन के, डिस्कशन के अंदर का पार्ट। अब बात करते हैं एडवांटेज क्या है भाई साहब, अब बात करते हैं एडवांटेज क्या है, किसकी एडवांटेज, डिस्कशन की एडवांटेज क्या है। आप लोग स्पेसिफिक एम्फेसिस दे सकते हैं मटेरियल मिसस्टेटमेंट जो फ्रॉड से अकर होने वाली है और उसके लिए अप्रोप्रिएट रिस्पॉन्स डिजाइन कर सकते हैं। सो, आपको पहले ही पता चल जाएगा कि भाई साहब risk of material misstatement because of fraud कहाँ कहाँ पे है और आप वहाँ पे ज़्यादा जो है एम्फेसिस दे पाएंगे। आप लोग अपने काम को डेलीगेट कर सकते हो, जहाँ पे ज़्यादा रिस्क होगा ऑब्वियसली वो एक्सपीरियंस एंगेजमेंट टीम मेंबर्स को आप लोग डेलीगेट कर सकते हो। एस ए थ्री हंड्रेड में audit स्ट्रेटेजी वाले टॉपिक से इसको कनेक्ट कर लीजिएगा, राइट। Then उसके बाद audit एंगेजमेंट पार्टनर जो है वो रिव्यू कर सकता है the need to involve specialist. अगर कोई ऐसी जगह है जहां पर ऐसे स्पेशलिस्ट की जरूरत है तो वो भी आपको एडवांस में ही पता चल जाएगी। सर इनकम रिकग्निशन पॉलिसी पढ़ाओ, बेटा ये इनकम रिकग्निशन पॉलिसी हमारा नहीं, इसको काट दो। सर क्या बात कर रहे हो, कोर्स में नहीं है, कोर्स में नहीं है, कोर्स, अरे भाई detailed in dealt in detail later on, पता नहीं यहाँ पे क्यों डाला था ऐसी। हाय मैं हाँ आ रहा हूँ, आ रहा हूँ, इसकी मम्मी ने इसको पीछे पकड़ा, ले लपड़ लपड़ लगा पीछे ले गई है। आ जाओ बेटा। Then भावुक मत होना, मैं थोड़ा सा भावुक हूँ। Form and content of financial statement, तुसी बड़े मजाकिया हो जी, लो भाई लो, ध्यान से सुनो बेटा। एमसीक्यू और एमसीक्यू बेस्ड केस स्टडी के लिए इंपॉर्टेंट बात है। सेक्शन 29 है बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 का, याद है जो चार्टर्ड अकाउंटेंट एक्ट के साथ आई थी। वो बोलती है जी जो नेशनलाइज बैंक है, जो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है, जो सब्सिडी है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की, और जो रीजनल रूरल बैंक्स हैं, उनको क्या करना है, उनको भाई साहब फॉर्मेट और कॉन्टेंट जो है वो फॉलो करना है। कौन सा फॉर्मेट और कॉन्टेंट, सॉरी बीच में रुक गया था, कौन सा फॉर्मेट और कॉन्टेंट फॉलो करना है जो इसी एक्ट के, जो इसी एक्ट के थर्ड शेड्यूल में फॉर्म्स बना के बताया गया है। मैं फिर से बोल देता हूं, सुनिए, सब सेक्शन 1 और सब सेक्शन 2 ऑफ सेक्शन 29 बोलते हैं कि भाई साहब फॉर्म और कंटेंट फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का क्या होगा, किसका, बैंकिंग कंपनी का, किसका, कम ऑन में जल्दी बताइए, बैंकिंग कंपनी का, जिसमें आ जाते हैं आपके नेशनलाइज्ड बैंक, आपके bank of, state bank of India, state bank की सब्सिडरी, रीजनल रूरल बैंक्स। उनको बोला गया है कि देखो जी आप लोगों को क्या करना है, बैलेंस शीट और पी एंड एल बनाना है in the forms set out in the third schedule. उसके अंदर दो फॉर्म है, फॉर्म ए, फॉर्म ए के अंदर बैलेंस शीट का फॉर्मेट दिया है और फॉर्म बी के अंदर जो है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का फॉर्मेट दिया है, राइट। और हर बैंकिंग कंपनी को डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट से जो है वो कंप्लाई करना है जो वेरियस अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स में दे रखी होती हैं, राइट। तो सबसे पहले, सबसे पहले आप देखें मेजॉरिटी ऑफ बैंक्स को sub section 1 and sub section 2 of section 29 of banking regulation 1949 के चलते क्या करना है, पी एंड एल और बैलेंस शीट बनानी है। उसका फॉर्मेट इसी एक्ट के थर्ड शेड्यूल में फॉर्म ए और फॉर्म बी में दिया गया है। फॉर्म ए में आपको बैलेंस शीट मिल जाएगी, फॉर्म बी में आपको प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का फॉर्मेट मिल जाएगा, ठीक है। सोचा था रिवीजन कराऊंगा, ऐसा लग रहा है पढ़ा रहा हूं तुम लोगों को। आ जाओ audit ऑफ अकाउंट्स की बात करते हैं बच्चों। Audit ऑफ अकाउंट्स की तो सेक्शन 30 जो है बैंकिंग रेगुलेशन 1914 एक्ट का, वो आपको audit ऑफ अकाउंट से डील करता है। कहता है भैया देखो audit वही, ऑडिटर वही बन पाएगा जो क्वालिफाइड है ऑडिटर बनने के लिए कंपनी का। सेक्शन 141 रेफर कर लीजिएगा। Okay come on. Then eligibility, qualification, disqualification section 141 में पढ़िएगा। Appointment of auditor most important part आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। एजीएम पे अपॉइंट करेंगे, कम ऑन, किस पे अपॉइंट करेंगे, एजीएम पे अपॉइंट करेंगे शेयर होल्डर। नेशनलाइज बैंक के केस में बैंक अपॉइंट करेगा board of directors. Come on, कैसे, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के थ्रू। फिर से बोल दूं, बैंकिंग कंपनी के केस में बेटा एजीएम अपॉइंट होगा, जैसे हम लोग कंपनीज एक्ट में पढ़ते थे। नेशनलाइज बैंक के केस में बैंक अपॉइंट करेगा through board of director, right. Her case में भाई साहब approval of Reserve Bank of India is required before the appointment is made, याद रखिएगा।
बैंकिंग का किंग कौन? आरबीआई। आरबीआई, आरसीबी, आरसीबी छोड़ो, आरबीआई, आरबीआई पढ़ो बेटा। स्टेट बैंक का कौन अपॉइंट करेगा? Comptroller and auditor general of India in consultation with the central government. जो स्टेट बैंक की सब्सिडी उनको कौन अपॉइंट करेगा? State bank of India appoint करेगा। आरआरबी के खुद बैंक अपॉइंट करेंगे with the approval of central government. ये पैराग्राफ बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पे से आपको जो है वो क्वेश्चन पूछा जा सकता है। जब क्वेश्चन आ जाए तो मुझे याद कर लीजिएगा एक बार। रेमुनरेशन ऑफ ऑडिटर सेक्शन 142 हमने पढ़ा हुआ है भाई साहब, जो दर देगा वही दवा देगा, जो अपॉइंट करेगा वही रेमुनरेशन भी सेट करेगा। ओके, नेशनलाइज बैंक और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की अगर बात करें तो आरबीआई जो है वो सेट करता है in consultation with central government. Power of auditor same है जो कंपनी ऑडिटर की पावर होती है बैंकिंग कंपनी के रिस्पेक्ट में, राइट। ऑडिटर रिपोर्ट याद रखिए, in case of nationalised bank auditor is required to make a report to the central government in which he has to state section 143 अगर 3 आपको याद है तो बेटा ये भी आप लोगों को आराम से समझ आ जाएगा। सबसे पहले वो अपनी रिपोर्ट में स्टेट करेगा क्या financial statement true and fair view बताते हैं of the affairs of the bank, right. उसने जो एक्सप्लेनेशन इन्फॉर्मेशन मांगी थी वो उसे मिली, मिली तो क्या वो सेटिस्फैक्ट्री थी। फिर से क्या financial statement true and fair view बताते हैं of the state of affairs of the bank, उसने जो इन्फॉर्मेशन एक्सप्लेनेशन मांगी वो उसे मिली, मिली तो क्या वो सेटिस्फैक्ट्री थी। मेरे साथ साथ बोल दो बेटा। देन उसके बाद ट्रांजेक्शन जो करी है बैंक ने विद इन द पावर्स थी, रिटर्न्स रिसीव हो गई हैं ऑफिस से और ब्रांचेस से, और क्या वो रिटर्न्स एडिक्वेट हैं for the purpose of audit. क्या रिटर्न्स रिसीव हो गई हैं ऑफिसेज और ब्रांचेस से, क्या वो रिटर्न्स मिली थी वो एडिक्वेट थी for the purpose of the audit, right. कोई और मैटर जो उसे लगता है कि भाई साहब नोटिस में लाना चाहिए सीजी के, वो भी उसको अपनी रिपोर्ट में डालना पड़ेगा। तो चार बातें याद रखिए। नंबर वन, क्या financial statement true and fair view दे रहे हैं of the affairs of the bank, right. क्या जो उसने एक्सप्लेनेशन इन्फॉर्मेशन मांगी थी वो उसको मिली है, क्या मिली है और क्या वो सेटिस्फैक्ट्री है, क्या ट्रांजैक्शन विद इन दी पावर्स है, क्या रिटर्न्स जो आनी थी ऑफिस और ब्रांचेस से वो आ चुकी हैं और वो एडिक्वेट है audit के लिए, क्या कोई और ऐसा मैटर है जो उसको सेंट्रल गवर्नमेंट के नोटिस में लाना तो वो भी उसको रिपोर्ट करना पड़ेगा। याद रखिएगा जो एसबीआई की रिपोर्ट होती है, एसबीआई की audit रिपोर्ट होती है जो सेंट्रल गवर्नमेंट को दी जाती है, आजकल वो भी आइडेंटिकल हो चुकी है to the auditor's report in the case of the nationalised bank. Okay, then उसके बाद फॉर्मेट ऑफ रिपोर्ट याद रखना है आपने। फॉर्मेट ऑफ रिपोर्ट में आपका audit रिपोर्ट जो है कंप्लाई करना चाहिए as per the requirement of asset discuss in chapter 11। Chapter 11 में क्या होता है बेटा आपका 700, 701, 705, 706, 710। तो वो जो रिक्वायरमेंट्स आपको वहाँ पे बताई गई है आपको वो फॉर्मेट जो है वहाँ पे फॉलो करना है, जिसमें आ जाता है addressee, title, opinion, basis of opinion, फिर कैम की रिक्वायरमेंट आ जाती है 701 में, मॉडिफिकेशन 705 में, ई ओ एम ओ एम 706 में। तो रिक्वायरमेंट्स आपने जो है पूरी पूरी करनी है। अब बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, ऑडिटर को नंबर ऑफ अनऑडिटेड ब्रांच तो बतानी है, साथ साथ में क्वांटिफाई भी करना है कि भाई साहब उन ब्रांचेस में advances, deposit, interest income, interest expense जो है वो कितना था, राइट। ऑडिटर को अनऑडिटेड ब्रांचेस तो बतानी है, साथ साथ में क्वांटिफाई भी करना है कि उन ब्रांचेस में advances, deposit, interest income, interest expense कितना था, राइट। अच्छा जी, देन उसके बाद आपने क्या देखना है कि भाई ये जो डिस्क्लोजर है ना, ये बेसिकली इंटरनेशनल ट्रेंड को फॉलो करते हुए और साथ साथ में इससे यूजफुल इंफॉर्मेशन भी जो है वो मिल जाती है, राइट। तो रिपोर्ट का आपको फॉर्मेट फॉलो करना है, ऐसे सारे के सारे आपके फॉलो होने चाहिए। स्पेसिफिकली आपको रिपोर्ट में बताना है अनऑडिटेड ब्रांचेस कितनी थी और उसको क्वांटिफाई भी करना है कि उन ब्रांचेस के advances, deposit, interest income, interest expense जो है वो कितना था। इससे इंटरनेशनल ट्रेंड भी फॉलो हो जाता है और यूजफुल इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। In addition to this section 143 subsection 3 जो सेक्शन 143 की बेसिकली रिक्वायरमेंट है कंपनीज एक्ट 2013 की, चाहे वो सब सेक्शन 1 की है चाहे सब सेक्शन 3 की है, वो सारी की सारी रिपोर्टिंग रिक्वायरमेंट्स यहाँ पे एप्लीकेबल होती है। लेकिन खुशी की बात यह है कि भैया कारो कारो बैंकिंग कंपनी पे ना आरो, याद रखिएगा कारो बैंकिंग कंपनी पे ना आरो। आ जाइए, अब आपको पता है कि भाई साहब लफार भी देनी होती थी, इंटरनल कंट्रोल, लफार, सलार, याद आ रहा है आपको, income recognition, asset classification, provisionar, right. तो उसमें लफार थी। लफार बच्चों क्या है, बेसिकली बैंकिंग के केस में एक एक्स्ट्रा रिपोर्ट जो है आपको बताई गई जो आपको देनी होती है। The matters which the banks require their auditors to deal with in the long form audit report have been specified by RBI. तो आपके लफार के अंदर कौन से मैटर्स होंगे जो आरबीआई ने स्पेसिफाई किए हैं, ये टॉपिक के नाम पे धब्बा है, याद रखिएगा। हाँ जी, लफार में कौन से मैटर्स होंगे जो आरबीआई ने स्पेसिफाई किए हैं, बस ये याद रखिएगा। आपको लफार कब तक सबमिट करनी होती है ऑडिटर को, thirty June of every year. इसके लिए आपको प्रॉपर प्लानिंग करनी पड़ेगी। Format of LFAR does not require any executive summary, but ऐसा कहा जाता है कि मेंबर्स को, बेसिकली इंस्टीट्यूट के मेंबर्स को बोला जा रहा है, मेंबर्स में consider providing the same to bring out the key observation from the whole document, right. तो फिर से बोल दूं कि आपको लफार के अंदर वो मैटर्स जो है बताए गए हैं जो आरबीआई ने आपको बोले हैं कि you have to deal as as the auditor. साथ साथ में लफार जो है आपको thirty June of every year submit करनी पड़ती है। बाईस देश की लफार तीस जून दो हज़ार तेईस तक चली जानी चाहिए। और फॉर्मेट ऑफ लफार जो है उसके अंदर एग्जीक्यूटिव समरी वैसे तो रिक्वायर्ड नहीं है, हाँ, क्योंकि उसे टाइमली सबमिट करना, प्रॉपर प्लानिंग करनी है, वैसे तो फॉर्मेट में एग्जीक्यूटिव समरी रिक्वायर्ड नहीं है, लेकिन मेंबर्स को जो है वो क्या करना चाहिए, मेंबर्स में consider providing the same to bring out the key observation from the whole document. Okay, लीजिए फिर बात करते हैं हम लोग रिपोर्टिंग की। तो भाई हमने रिपोर्टिंग करनी है आरबीआई को, और आरबीआई की एक सर्कुलर है उसमें से एक पैराग्राफ यहाँ पे बोला गया है कि अगर अकाउंटिंग प्रोफेशनल को कुछ भी शक दिखता है, किसी भी चीज़ पे शक होता है, जहां से आपको लग रहा हो शक होता है किस चीज़ का, फ्रॉड और फ्रॉडलेंट एक्टिविटी और एक्ट ऑफ एक्सेस पावर और smell any foul play in any transaction. याद रख लीजिए, अगर अकाउंटिंग प्रोफेशनल को कुछ भी ससेप्टेबल मिलता है, और ससेप्टेबल किसके लिए, टू भी अ फ्रॉड और फ्रॉडलेंट एक्टिविटी और एक्ट ऑफ एक्सेस पावर और स्मेल। एक्सेस पावर मतलब भाई साहब आपने कुछ ज़्यादा ही लोन दे रखा है एक पर्टिकुलर पार्टी को, आईसीआईसीआई बैंक ने, याद कीजिएगा चंदा कोचर ने वीडियोकॉन को कितना सारा लोन दे दिया था, राइट। तो अगर एक प्रोफेशनल ऑडिटर को क्या मिलता है, प्रोफेशनल ऑडिटर को ससेप्टेबल, ससेप्टेबल मिलती है कोई भी चीज़ to be of fraud, fraudulent activity, act of excess power, smell और any foul play in any transaction, तो उसको मैटर तुरंत जो है रेगुलेटर यानी आरबीआई को रेफर करना चाहिए। अगर वो डेलिबरेट फेलियर है उसके पार्ट पे, तो भाई साहब auditor will be liable for action. हाँ जी, auditor will be liable for what, action. तो पहली रिपोर्टिंग रिक्वायरमेंट टू आरबीआई में यही बात बताई गई कि भाई साहब if the accounting professional और the auditing professional found something susceptible to fraud और anything related to fraud, then he must he must immediately refer the matter to the regulator, otherwise he will be liable to action अगर वो डेलिबरेट फेलियर हुआ तो। देन सेकंड में आपको क्या बोला गया, आप ऐसे 250 भी पढ़ लेना। ऐसे 250 में बताया गया कि भाई साहब कौन कौन से लॉ रेगुलेशन को कंसिडर करना चाहिए in an audit of financial statement, और कॉन्फिडेंशियलिटी ब्रीच नहीं मानी जाएगी अगर आप रेगुलेटर को कुछ इन्फॉर्म कर रहे हैं because there was something smelly. Okay, then उसके बाद एस ए टू फोर्टी भी आपको पता है, मैंने पढ़ा रखा है आपको कि भाई ऑडिटर की रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होती है फ्रॉड को लेके। तो आपने याद रखना है कि देखो वैसे तो भाई साहब फ्रॉड ढूंढने का काम जो है मैनेजमेंट का होता है, लेकिन अगर कुछ भी ससेप्टेबल दिखे तो उसको फर्दर इन्वेस्टिगेट करना चाहिए ऑडिटर को। देन इसमें याद रखिए एक बहुत important part, it must be noted that auditor is not expected to look into each and every transaction but to evaluate the system as a whole.
ऑडिटर को डिटेल में हर ट्रांजैक्शन को चेक नहीं करना है, वो कर भी नहीं सकता बेटा, लेकिन उसे सिस्टम एज अ होल जो है वो चेक करना है, राइट। अच्छा जी, अब जरा ध्यान से देखिए, लेकिन अगर उसे नॉर्मल ड्यूटीज करते हुए कोई ऐसे इंस्टेंस मिलते हैं, then he should report, he should report what the matter to the RBI in addition to the chairman और managing director chief executive of the concern bank. तो फिर से याद रखिए, ऑडिटर को हर ट्रांजैक्शन डिटेल में नहीं देखना है, उसे एक सिस्टम एज अ होल को जो है इवैल्यूएट करना है। लेकिन अगर ऑडिटर को अपनी नॉर्मल ड्यूटी करते समय कुछ ऐसे इंस्टेंस मिलते हैं फ्रॉड वगैरह के, तो उसको रिपोर्ट करना है आरबीआई को in addition to the chairman, managing director, chief executive of the concern bank. याद रखिएगा, रिपोर्टिंग टू आरबीआई को आप लोग तीन पार्ट्स में जो है, चार पार्ट्स में जो है वो बांट सकते हैं। पहला पार्ट कि भाई साहब अकाउंटिंग प्रोफेशनल को लेकर आरबीआई ने सर्कुलर में क्या बोला है। आरबीआई ने सर्कुलर में ये बोला है कि देखो भाई साहब, इंटरनल एक्सटर्नल ऑडिट करते समय अगर आपको कोई भी चीज ससेप्टेबल दिखी है टू फ्रॉड, तो आपको जो मैटर रेगुलेटर को देना चाहिए, कोई डेलिबरेट फेलियर हुआ तो हम आपके अगेंस्ट एक्शन लेंगे। ऐसे 250 को भी कंसिडर करने को बोला गया है, जिसमें बोला गया है कि duty of confidentiality is overridden by statute और लॉ। इसका एग्जाम्पल आपको 143 सबसेक्शन 13 के अंदर भी मिलता है कि अगर आप भाई साहब कंपनी में चल रहे हो रिपोर्ट को रिपोर्ट, कंपनी में चल रहे हुए फ्रॉड को रिपोर्ट करते हैं तो हम मानते हैं कि आपकी कॉन्फिडेंशियलिटी ब्रीच नहीं हुई है। ऐसे 240 में भी बताया गया, ऐसे 240 में बताया गया भाई ऑडिटर की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है। ऑडिटर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है एब्सोल्यूट, सॉरी रीजनेबल एश्योरेंस लेना that financial statement are free from material statement whether cause by fraud और एरर, राइट। फिर उसके बाद आपको ये लाइन बहुत अच्छे से जो है लिख के आनी है कि ऑडिटर को पूरी हर ट्रांजैक्शन को डिटेल में नहीं देखना है, उसे सिस्टम को इवेल्युएट करना है एज अ होल, राइट। और अगर ऑडिटर को कोई भी ससेप्टेबल चीज़ें दिखती हैं तो उसको वो रिपोर्ट कर देनी है आरबीआई को in addition to the chairman, managing director, chief executive of the concern bank. Then companies act 2013 की जो रिपोर्ट है सबसेक्शन 12 की, वो हम पहले ही पढ़ चुके हैं, उसमें कैसे रिपोर्टिंग होती है। और यहाँ पे आके हमारा part one of revision of bank audit जो है वो खत्म होता है। All the best, God bless you. Audit की रिवीजन करनी है, बैंक ऑडिट टफ चैप्टर लगता है, कोई बात नहीं भाई साहब, रिवीजन वीडियो आपके लिए अवेलेबल है। एक आपको मास्टर लिंक भी दूंगा, उसको चेकआउट कर लीजिएगा। सारी रिवीजन वीडियोस अवेलेबल हैं, क्वेश्चन आंसर्स अवेलेबल हैं, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। और अब इसके बाद एक और पार्ट आएगा, क्योंकि मैं झुकेगा नहीं साला, ठीक है। चलो जल्दी से शुरू कर दो। ऑल द बेस्ट, लाइक करना मत भूलना। आ जाओ जी सेकंड पार्ट में स्वागत है आपका कि भाई साहब कंडक्टिंग एंड ऑडिट वाला फेज कैसे कवर करेंगे हम लोग। सबसे पहले मेरी बात को सुनिए, कंडक्टिंग एंड ऑडिट वाला फेज अगर आप देखेंगे ना तो इसमें भाई साहब भर भर के पॉइंट्स दे रखे हैं और कुल मिला के हमारे पास जो है वो सत्रह सत्रह के आसपास जो है वो पॉइंटर्स यहाँ पे कवर हैं। अब हमें भाई सत्रह पॉइंटर्स जो हैं, क्या हमसे कोई एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि भाई ये सत्रह पॉइंट जरा लिख के बताओ? भाई पूछ लेंगे तो बेवकूफ़ हैं ये लोग। हाँ, इन सत्रह पॉइंट में से कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो इंपॉर्टेंट है इंडिविजुअली, उनको हम लोग जो है बहुत डिटेल में कवर करेंगे। और वैसे भी इन सत्रह पॉइंट में पता है आपको क्या कर रहे हैं, आपको घुमा घुमा के भाई साहब लेके आ रहे हैं कि ऑडिट में जीवन में आपने सीखा क्या क्या है। आइए तो सबसे पहला पॉइंट देखते हैं, इनिशियल कंसिडरेशन। अब ये अपने आप में एक क्वेश्चन बन सकता है, discuss the initial considerations which are to be considered by the statutory auditor of a bank. तो इसको बहुत अच्छे से मेरे साथ कवर कर लीजिएगा, जिसमें सबसे पहला आता है declaration of indebtedness. Declaration of indebtedness में क्या है, बेसिकली कोई भी व्यक्ति जिसने बैंक से उधार ले रखा है वो बैंक का ऑडिटर नहीं बन सकता है। और डिक्लेरेशन ऑफ इंडेटनेस का मतलब यही है कि भाई साहब आप बैंक के ऑडिटर बने इससे पहले जो आपको डिक्लेरेशन देनी पड़ेगी कि आप जो है इंडेटेड नहीं है, आप you don't owe any money to the bank. This is declaration of indebtedness. इस पर अलग क्वेश्चन बन सकता है, इसको इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिए। इन सत्रह पॉइंट में से जो भी मैंने आपको दिखाए थे, सोलह सत्रह जो भी थे, मैं आपको मार्क करा सकता हूं कि इंडिविजुअली जो है किस पे क्वेश्चन बन सकता है। तो सबसे पहला क्वेश्चन इसी पे बन सकता है, किसके ऊपर, आपका डिक्लेरेशन ऑफ, सॉरी आपका इनिशियल कंसिडरेशन पे, जिसमें आपका पहला पॉइंट आता है declaration of indebtedness, D O I D, ठीक है जी। सेकंड पॉइंट हमारे पास आता है internal assignments in bank by statutory auditor. तो आरबीआई की गाइडलाइन है, अगर आपको इंटरनल असाइनमेंट कर रहे हैं बैंक के साथ तो आप उसके स्टैट्यूटरी ऑडिटर नहीं बन सकते। इंटरनल असाइनमेंट का सबसे अच्छा एग्जाम्पल है कॉन्करेंट ऑडिटर। तो जिस ईयर में आप कॉन्करेंट ऑडिटर हैं उस ईयर में आप स्टैट्यूटरी ऑडिटर नहीं बन सकते हैं। तीसरा हमारे पास आता है प्लानिंग, और मैं फिर बोल रहा हूं इससे ज्यादा बड़ा एग्जाम्पल कि पेज कैसे बढ़ाया जाए सिलेबस में, लेंथ कैसे बढ़ाई जाए सिलेबस की, हमारे पास नहीं है ICAI की दुनिया में। तो सबसे पहले डिक्लेरेशन ऑफ इंडेटनेस, दूसरा हो गया अब हमारा internal assignment in bank by statutory auditor, तीसरा आता है प्लानिंग। अब प्लानिंग में क्या है, प्लानिंग में बोल रहे हैं कि भाई साहब देखो एज पर एस ए 300 जो है आपको audit को प्लान करना है और आपको 220 और टू, 210 में लिखी हुई एक्टिविटीज़ को भी कंडक्ट करना है। 220 में जो आपकी एक्सेप्टेंस रिलेटेड एक्टिविटीज़ होती थी, एक्सेप्टेंस रिलेटेड एक्टिविटीज़ में क्या आता था सबसे इंपॉर्टेंट, उनकी इंटीग्रिटी, हमारी competency, ethical requirement fulfilment and कुछ मुद्दे, राइट। तो वो हो गया 220 वाली एक्टिविटी। और साथ साथ में आपको बोला गया कि भैया 210 में भी जो है आप लोगों को understanding of terms of engagement पर जो चर्चा की गई है वो आपको फुलफिल करनी है। याद कीजिए 210 में हम बोलते थे कोई भी असाइनमेंट आप एक्सेप्ट और कंटिन्यू तभी करेंगे जब बेसिस ऑफ परफॉर्मेंस अग्रीड है, और वो कब होता था, जब कॉमन अंडरस्टैंडिंग होती थी और प्री कंडीशंस प्रेजेंट होती थी। प्री कंडीशंस दोबारा रिपीट नहीं करने वाला हूँ। तो थर्ड स्टेज में आपको बोला गया भैया देखो ऐसा है, आपने क्या करना है, आपने आ, ये एक्टिविटीज़ हैं जो आपने audit से पहले कर लेनी है, यानी कि 220 वाली और 210 वाली। लीजिए, तो, तो हमारे पास तीन बातें कौन कौन सी आ गई, एक तो हो गया डिक्लेरेशन ऑफ इंडेटनेस, उसके बाद एक हमारे पास हो गया इंटरनल असाइनमेंट, फिर हमारे पास एक पॉइंट आ गया एस ए 300 जिसका कनेक्शन इन्होंने बना दिया 220 से और 210 से। आइए चौथी कंसिडरेशन क्या है, communicate with the previous auditor. CA final का टॉपिक है, पुराने वाले से करना है communicate, first schedule part one clause eight. हाँ जी, पुराने वाले से करना है communicate, first schedule part one clause eight. ये बच्चों एक सीधा सा जा, जीता जागता एग्जांपल है कि कैसे सीए फाइनल के सिलेबस से कॉपी करके चीजें यहाँ पे डाली जा रही हैं, ये सेम चीजें वहां पे भी है। आइए, तो हमारा तीसरा पॉइंट, चौथा पॉइंट आ जाता है communicate with the previous auditor. हमने क्लास में डिस्कस किया था कि प्रीवियस ऑडिटर से जो है एक तरह का एनओसी लेना पड़ता है, इसकी डिटेल्स आप लोग सीए फाइनल में पढ़ेंगे। तो इनिशियल सत्रह पॉइंट पढ़ने, सत्रह में से पहले पॉइंट के चार पॉइंट हमने कवर कर लिए हैं। वो क्या क्या, declaration of indebtedness, internal assignments ऐसे 300, 220 और 210 और communicate with the previous auditor. लीजिए, देन उसके बाद आपको फिर से 210 पे ले जाते हैं और बोलते हैं जी आपने काम करना है, आपने एग्री करना है on the terms of audit engagement with the bank और उनको डॉक्यूमेंट करना है। आपने एग्री करना है on terms of engagement with the bank और आपने उनको डॉक्यूमेंट करना है। तो एस ए 210, छह पॉइंट कवर हो गए।
Declaration of indebtedness, internal assignment, S A तीन सौ, कम्युनिकेट विद द प्रीवियस या फिर रिटायरिंग ऑडिटर या फिर प्रीवियस ऑडिटर और एस ए दो सौ दस। आ जाओ। देन उसके बाद इनिशियल एंगेजमेंट वाला जो एस है उसकी रिक्वायरमेंट को फुलफिल करना है। इनिशियल एंगेजमेंट वाला एस क्या है, 510। उसमें आपको देखना है कि ओपनिंग बैलेंस में कोई मटीरियल मिसस्टेटमेंट तो नहीं है जो करंट ईयर के फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे मटीरियल इंपैक्ट डालती हो। अगर ऐसा है तो आपको क्वालिफाइड या फिर एडवर्स ओपिनियन जो है वो इशू करना पड़ेगा। ओके, लीजिए, तो 510 यहाँ पे हो गया। सारे लिख दूं। डिक्लेरेशन ऑफ इंडेटनेस, जितनी बार बोलोगे उतना ज्यादा याद होगा। इंटरनल असाइनमेंट एस ए तीन सौ, पुराने वाले से कम्युनिकेट, ठीक है जी। और उसके बाद आया था एस ए दो सौ दस, फिर आया एस ए पाँच सौ दस। लीजिए, ये सारे पॉइंट्स जो है हमने कवर कर लिए हैं, राइट। एक दो तीन चार पाँच छः, याद रखिएगा सत्रह पॉइंट है। सत्रह में से पहला पॉइंट था आपका, सत्रह में से पहला पॉइंट बनता था आपका इनिशियल कंसिडरेशन। उसके अंदर के अभी हमने जो है वो कितने पॉइंट्स कवर करें, छह पॉइंट कवर करें। फिर assessment of engagement risk, engagement risk basically ऐसा रिस्क जो जिससे ऑडिटर की रेपुटेशन पे इंपैक्ट आ जाए एंगेजमेंट एक्सेप्ट करने से, तो उस रिस्क को हमने क्या कर लेना है, असेस कर लेना है। एस्टेब्लिशमेंट ऑफ एंगेजमेंट टीम, तो यहाँ पे एंगेजमेंट रिस्क यहाँ पे ऐड कर देता हूँ मैं, एंगेजमेंट रिस्क को असेस करना है, एंगेजमेंट टीम को जो है वो आपने एस्टैब्लिश करना है। सारे पॉइंट्स कवर होने वाले हैं, चिंता मत कीजिए। और फाइनली आपको जाके बोल रहे हैं कि भाई तीन सौ पंद्रह के रिक्वायरमेंट्स भी फुलफिल कर लेना। तीन सौ पंद्रह की रिक्वायरमेंट्स क्या होती थी, understanding the entity and its environment and related internal control. तो ये आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन बन सकता है कि इनिशियल Audit कंसिडरेशन क्या है, तो घबराना नहीं है। मैंने आपके लिए सारी की सारी इनिशियल Audit कंसिडरेशन यहाँ पे कई बार रिपीट कर दी। Declaration of indebtedness, internal assignment, S A three hundred, उसके बाद आपका communication with the previous auditor, S A two hundred and ten, S A five hundred and ten, engagement risk, engagement team and S A three hundred and fifteen, right. इनके अंदर का जो मटीरियल है आपको टेंशन लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, क्योंकि हम सब कुछ बहुत अच्छे से जानते हैं और आपको जो आपने पुराने एसए में पढ़ा है वही आप लोग लिख के आ सकते हैं। हेडिंग्स आपकी यही रहनी चाहिए। अब सत्रह में से सेकंड पॉइंट पे आ जाते हैं। सत्रह में से पहले पॉइंट को इंपॉर्टेंट मार्क कर लिया, सेकंड पॉइंट पे कुछ भी नहीं बता रहे, सिर्फ बोल रहे हैं कि भाई आपने क्या करना है, आपने आ, जो ऐसे तीन सौ पंद्रह की बातें हैं ना उसको दोबारा से यहाँ पे लिख रहे हैं कि आपने आइडेंटिफाई एंड असेस करना है रोमम को। अच्छा, फिर थर्ड पॉइंट में क्या बोलते हैं, आपने बैंक को समझना है, उसके एनवायरनमेंट को समझना है, इंटरनल कंट्रोल को समझना है, ताकि आप लोग जो है रिस्क को समझ पाए। आई डोंट अंडरस्टैंड कि भाई साहब कौन है जो ये पॉइंट्स बना रहा है। आइए, और फोर्थ पॉइंट बोलते हैं कि आपने बैंक को अकाउंटिंग प्रोसेस को समझना है, क्योंकि अकाउंटिंग प्रोसेस का इंपैक्ट इंटरनल कंट्रोल पे हो सकता है और इंटरनल कंट्रोल को समझना जरूरी है, इसलिए आपने बैंक के अकाउंटिंग प्रोसेस को भी समझना है। तो हमारे सत्रह में से चार पॉइंट यहाँ पे कवर हो गए, जिसमें से पहले वाला बहुत इंपॉर्टेंट था कि इनिशियल Audit कंसिडरेशन जो है वो क्या क्या होंगी। आइए, देन उसके बाद फिफ्थ पॉइंट जो है वो अगेन एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बन जाता है, क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे सब हेडिंग्स भी आते हैं, understanding the risk management process. तो अगर आप लोगों को याद हो, हम लोग इंटरनल कंट्रोल पढ़ा करते थे और कंपोनेंट ऑफ इंटरनल कंट्रोल पढ़ा करते थे, जिसमें हम लोग बात करते थे कौन से शॉर्टकट, कौन से शॉर्ट कोड की, क्राइम वाले शॉर्ट कोड की, जिसमें हमारा आता था control activities, risk assessment procedure, Information system, monitoring of activity and आपका कंट्रोल एनवायरनमेंट, राइट। वही पांचों एलिमेंट इसके अंदर डिस्कस किए गए हैं, घबराना नहीं है बिल्कुल भी। वही पांचों एलिमेंट इसके अंदर डिस्कस किए गए हैं कि आपने बैंक, आपने बैंक के रिस्क मैनेजमेंट प्रोसेस को समझना है और रिस्क मैनेजमेंट प्रोसेस को समझने के लिए आपने पांच चीज़ों को समझना है। वो पांच चीज़ें वही हैं जो हमारे इंटरनल कंट्रोल के पांच कॉम्पोनेंट होते थे। जैसे कि सबसे पहले और oversight and involvement of control process by those charged with governance. अब आप बोलोगे सर ये कहां पढ़ा था हमने? बेटा कंट्रोल एनवायरनमेंट की बात चल रही है कि टीसीडब्ल्यूजी जो है वो कितना इन्वॉल्व रहते हैं, टीसीडब्ल्यूजी जो है वो ओवरसाइट प्रोसेस में कितना इन्वॉल्व रहते हैं, वो कितने जागरूक हैं, अवेयर हैं, उनके एक्शन कैसे होते हैं, राइट। देन उसके बाद देखिए ये हमारा रिस्क, रिस्क मैनेजमेंट प्रोसेस हो गया, हमारा कंट्रोल एक्टिविटीज आ गई, मॉनिटरिंग एक्टिविटीज आ गई और रिलायबल इंफॉर्मेशन सिस्टम आ गया। सेम वही बात है जो हमने वहां पे पढ़ी हुई थी। जैसे कि कंट्रोल एक्टिविटी कहीं भी आ जाए, इवन पुरानी रिवीजन वीडियो में भी सेम बात हमने लिखी थी, segregation of duty, verification, approval, reconciliation, exception report, physical security, contingency planning, right. तो सेम की सेम बातें यहाँ पे रिपीट कर दी हैं, बट मैं फिफ्थ पॉइंट को बोलना चाहूंगा कि आपके एग्जाम के लिए ये इंपॉर्टेंट है। लीजिए पांच पॉइंट हमने कवर करे हैं जिसमें से फर्स्ट और फिफ्थ इंपॉर्टेंट है, बाकी सब सिर्फ और सिर्फ पेज भरने के लिए यहाँ पे बैठे हुए हैं। आइए सिक्स पॉइंट पे चलते हैं, एंगेजमेंट टीम डिस्कशन। हम लोगों ने पहले ही एंगेजमेंट टीम डिस्कशन को काफी डिटेल में कवर कर लिया था, उम्मीद करता हूं आप लोगों को याद है। लास्ट वाली जो रिवीजन वीडियो आपने देखी होगी और उसके अंदर काफी डिटेल में हमने एंगेजमेंट टीम डिस्कशन को कवर किया हुआ है। प्लीज मेरी रिक्वेस्ट रहेगी कि एक बार आप लोग उस वीडियो को अच्छे से देख लें ताकि आप लोगों को इससे फायदा मिले। मैंने इस पर इंपॉर्टेंट भी मार्क कर रखा है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। आइए जरा देखते हैं, वापस चलते हैं। तो हमारे पास देखिए सत्रह पॉइंट्स थे, सत्रह में से हमने कितने पॉइंट्स जो हैं वो कवर कर दिए हैं। आइए मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ, ये जल्दी जल्दी ऊपर जाएगा तो भाई जल्दी दिखा पाएंगे, पता नहीं चल क्या रहा है जीवन में। आ जाओ। तो हमारे पास जो है वो छह पॉइंट कवर हो चुके हैं। देन उसके बाद सातवें पॉइंट में इनको दोबारा से याद आया, अरे एस ए तीन सौ तो भूल ही गए, जबकि पहले आपको इनिशियल ऑडिट कंसिडरेशन बता दिया था, लेकिन यहाँ पे ये स्पेसिफिकली आपको बोल रहे हैं कि देखो जी आपने क्या करना है, आपने ओवरऑल ऑडिट स्ट्रेटजी बनानी है ताकि जो है ऑडिट हमारा प्लान और परफॉर्म हो पाए इफेक्टिव मैनर में। बिल्कुल एस ए थ्री हंड्रेड वाली बातें हैं, आपने स्ट्रेटजी स्टैब्लिश कर लेनी है प्रायर टू दी कमेंसमेंट और आपने की एंगेजमेंट टीम मेंबर्स को इन्वॉल्व रखना है प्लानिंग एंड ऑडिट के केस में। याद कीजिए ये सब हम एस ए थ्री हंड्रेड में पढ़ चुके हैं। Then developing an audit plan, फिर से थ्री हंड्रेड का रेफरेंस आ गया। मैं आपको सत्रह पॉइंट याद नहीं कराऊंगा, मैंने आपको पहले के नौ पॉइंट जो याद कराने थे वो करा दिए। मैंने आपको पांचवें के जो कंट्रोल इन्वायरमेंट के जो हमारे पास इंटरनल कंट्रोल के पांच कंपोनेंट्स थे उनसे याद करा दिया। सत्रह पॉइंट याद करना भाई बेवकूफ़ी होगी। आ जाओ। Then development of audit plan, फिर वही थ्री हंड्रेड का रेफरेंस देते हुए बता दिया जी हमें जो है प्लान जो है करना चाहिए ताकि जो हम लोग ऑडिट को इफेक्टिव मैनर में कर पाएँ, राइट। इसके लिए की टीम मेंबर्स को मैं एंगेज करना चाहिए। अब आता है नाइन्थ पॉइंट जो कि इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए, प्लीज मार्क कर लीजिए। इंडिपेंडेंट इस पे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ऑडिट प्लानिंग मेमोरेंडम क्या होता है। तो ऑडिट प्लानिंग मेमोरेंडम बेसिकली क्या है, समरी है ऑडिट प्लान की। कम ऑन, समरी है ऑडिट प्लान की। इसमें आपका एक्सपेक्टेड स्कोप और extent of audit procedure, NET of audit procedure लिखा होता है बेटा। साथ साथ में आपने जो इश्यूज, आपके जो इश्यूज थे, आपके जो रिस्क आइडेंटिफाई हुए थे during the planning and risk assessment activity, वो लिखे होते हैं, और जो आपने डिसीजन लिया है for the reliance on internal control वो लिखा होता है, उसका बेसिस लिखा होता है, राइट। मैं फिर रिपीट करता हूं, इश्यूज और रिस्क जो आइडेंटिफाई हुए प्लानिंग एक्टिविटी के दौरान, रिस्क असेसमेंट एक्टिविटी के दौरान, और साथ साथ में जो आपने डिसीजन लिया था for reliance on internal control वो लिखा होता है। देन इसी से हमें एविडेंस भी मिलेगा कि हमारा audit जो है प्रॉपरली प्लान था और हमने रिस्पॉन्ड किया है सारे के सारे रिस्क को और अदर मैटर्स को जो हमें ड्यूरिंग द audit प्लानिंग दिखे थे, उनको हमने प्रॉपरली लिखा और हमने उनके लिए रिस्पॉन्स प्रॉपर दिया है। देन टेंथ पॉइंट, अच्छा नाइन्थ पॉइंट इंपॉर्टेंट मार्क कर लिया आपने, वन फाइव नाइन, फिर से वन फाइव नाइन बहुत इंपॉर्टेंट। मटेरियलिटी डिटरमाइन करनी है, materiality is a matter of professional judgement. हमें क्या करना है, हमें जो है मटेरियलिटी और audit रिस्क के बीच में जो रिलेशन है उसको कंसिडर करते हुए चलना है। एंड फिर वो line materiality is a matter of professional judgement. और हमें कैसे हम लोग जो है मटेरियलिटी डिटरमाइन कर पाएंगे, जब हम बैंक को बहुत अच्छे समझ लेंगे, रिस्क को बहुत अच्छे से समझ लेंगे, रिपोर्टिंग रिक्वायरमेंट को बहुत अच्छी तरह समझ लेंगे। Then eleventh point, S A five seventy, auditor को क्या कंसिडर करना चाहिए, ऑडिटर को इवेंट और कंडीशन कंसिडर करने चाहिए that may cause significant doubt on entities, यहाँ पे बैंक लिख दीजिएगा, on banks ability to continue as a going concern. Then आते हैं ट्वेल्थ पॉइंट पे। ट्वेल्थ पॉइंट पे आपको देखना है कि आपने क्या करना है, आपने रिस्क ऑफ फ्रॉड को, आपने रिस्क ऑफ फ्रॉड को भी जो है वो कंसिडर करना है, specifically risk of fraud because of money laundering. मैंने आपको पहले भी बोला था पमला के पीछे हम लोग पमले हैं, मतलब prevention of money laundering act जो है बहुत इंपॉर्टेंट एक्ट है। एस ए टू फोर्टी का यहाँ पे रेफरेंस देंगे और बोलेंगे भैया ऑडिटर का ऑब्जेक्टिव क्या है, identifying and assessing the risk of material statement whether due to error, error और फ्रॉड, लेकिन स्पेसिफिकली टू फोर्टी की बात चल रही है तो ड्यू टू फ्रॉड लिखेंगे। और हमने sufficient appropriate audit evidence obtain करना है on those material misstatement and to respond them appropriately. ये हमारा ऑब्जेक्टिव था। हाँ, प्रोफेशनल स्केप्टिसिज्म हम लोग हमेशा एक्सरसाइज करेंगे, कुछ खास बात इसके अंदर नहीं बताई गई। आरबीआई ने स्पेसिफिक गाइडलाइन दी है to deal with prevention of money laundering, जैसे कि आपकी नो योर कस्टमर नॉर्म्स है, नो योर कस्टमर नॉर्म्स है तो आपको चेक करना है कि बैंक को know your customer norms properly follow करता है या नहीं करता है, राइट। फिर बोल दूं आरबीआई ने स्पेसिफिक गाइडलाइंस दी हैं, अ, प्रिवेंशन ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग को लेके, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट गाइडलाइन है नो योर कस्टमर नॉर्म। और साथ साथ में हमारे पास एंटी मनी लॉन्ड्रिंग कुछ स्टैंडर्ड्स हैं जिस जो बोलते हैं बैंकों के आपको पॉलिसी प्रोसेस बनाने हैं जिससे आप लोग मनी लॉन्ड्रिंग एक्टिविटीज को जल्दी से जल्दी डिटेक्ट कर पाएं। Then assess the specific risk हो सकता है, देखिए आपको क्या करना था, फिर घूम घूम के वही बातें बोल रहे हैं, आपको स्पेसिफिक रिस्क पे भी ध्यान रखना है जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट लेवल पे हो सकता है, राइट, जो परवेजिवली पूरे फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे इंपैक्ट डालता हो। Then risk associated with outsourcing activities, आज की डेट में हमें पता है कि भाई बैंक सारे काम खुद नहीं करता है, बैंक बहुत सारी एक्टिविटी जो है वो आउटसोर्स करता है और इसलिए आउटसोर्स्ड एंटिटी के अंदर भी बहुत सारे तरह के जो है रिस्क इन्वॉल्व हो सकते हैं, तो हमें वो भी कंसिडर करते हुए यहाँ पे चलने हैं। ओके, मेरी पेंसिल चलनी बंद हो गई है भाई साहब, और कुछ हो सकता है इस रिवीजन वीडियो में तो वो भी कर दो नलायक।
हाँ जी, तो फिर से पेंसिल भाई साहब चल चुकी है, आ जाओ। अब उसके बाद हमारे पास आता है 15 पॉइंट। 15 पॉइंट में क्या है, रिस्पॉन्स टू द ऑडिटर्स रिस्क। कुछ नहीं, ऐसे 330 का हवाला दिया, रेफरेंस दिया और बोला कि भाई ऑडिटर को जो है अप्रोप्रिएट रिस्पॉन्स बनाने चाहिए सारे रिस्क के लिए, चाहे वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट लेवल का रिस्क हो, चाहे वो आपका असर्शन लेवल का रिस्क हो। ओके, देन उसके बाद बेसल थ्री। बेसल थ्री के लिए मैं क्या करता हूँ, आप लोगों को ले चलता हूँ अपने नोट्स के अंदर 2 मिनट के लिए, और वहाँ पे मैंने ना थोड़ा सिस्टमेटिक तरीके से यहाँ पे लिखा हुआ है बेसल थ्री फ्रेमवर्क के बारे में, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। आइए इसको कर लेते हैं हम लोग फिट, और यहाँ चलते हैं चलते हैं चलते हैं चलते हैं चलते हैं, आजा आजा ओ आजा आने वाले तुझे याद करे। हाँ आगे बेटा, Basel three framework. Basel three framework है क्या? Set of agreement by Basel committee on banking supervision. मेरे साथ साथ एक एक point. Basel three framework basically क्या हुआ था, सब प्राइम क्राइसिस हुआ था, हाउसिंग क्राइसिस हुआ था यूएसए में। अब उस यूएसए के क्राइसिस में भाई साहब बहुत सारे बैंक, बहुत सारे लोगों का पैसा डूब गया। तो फिर उन्होंने क्या किया भाई साहब, दे पूरी दुनिया के बड़े बड़े जो हैं भाई साहब फाइनेंशियल वर्ल्ड की नॉलेज रखने वाले लोग बैठे, उन्होंने क्या किया, बेसिकली कुछ एग्रीमेंट्स बनाए, और एग्रीमेंट्स किसने बनाए थे, Basel committee for banking supervision ने, right, which mainly focus on risk to banks and financial system. उसी को हम लोग बोलते हैं बेसल अकॉर्ड। तो जो एग्रीमेंट बनाए गए Basel committee for banking supervision द्वारा, उसी को बोलते हैं हम लोग बेसल अकॉर्ड, राइट। अब बेसल कमेटी क्या है, Basel committee on banking supervision और फाइनेंशियल स्टेबिलिटी बोर्ड ने क्या किया, रिव्यू किया रेगुलेटरी फ्रेमवर्क का। जब उन्होंने देखा सब सब प्राइम क्राइसिस हुआ, लोग लुट गए, बैंक लुट गए, तो उन्होंने भाई साहब जो भी रेगुलेटरी फ्रेमवर्क थे आपके बैंक से रिलेटेड, उनका एक्सटेंसिव रिव्यू किया। एक्सटेंसिव रिव्यू के बाद कुछ एग्रीमेंट्स बनाए, उसी को हम लोग क्या बोल देते हैं, आपका बेसल अकॉर्ड बोल देते हैं। अब जरा सुनिएगा, बेसल थ्री नाम का एक डॉक्यूमेंट बनाया गया और उसमें बैंक्स को ज्यादा रिजिलियंट बनाया गया। अब रिसाइलेंट भी बोल सकते हैं भाई आप लोग, हम तो रिजिलियंट ही बोलेंगे। रिजिलियंट बनाया गया, राइट, बैंक और बैंकिंग सिस्टम को। रिजिलियंट मतलब ability to bounce back, ability to ability to ability to absorb stress in the economy, right. वो उसके लिए उसको जो बैंक को जो है वो ज़्यादा तैयार किया गया। और उसमें बेसिकली क्या क्या इंक्लूड किया गया है, minimum set of criteria for inclusion of instrument in new definition of regulatory capital. आपके कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो निकालते समय कौन कौन से आइटम्स इंक्लूड होंगे उस पर जो है वो चर्चा बताइए, उसका मिनिमम क्राइटेरिया बताया कि कौन सा कैपिटल इंक्लूड होना चाहिए, कौन सा क्राइटेरिया इंक्लूड नहीं होना चाहिए। आ जाइए वापस, तो ये था हमारा बेसल थ्री। बेसल थ्री वाला नोट मैंने आपको अपनी बुक से पढ़ा दिया, वहीं से पढ़िएगा आप उसको। देन नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं जो आपके एग्जाम के लिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है। मैं आपको बता दूं, one five nine one five nine sixteen mark कर लो, one five nine sixteen Basel three और seventeen, reliance on review of other report, reliance on और रिव्यू ऑफ अदर रिपोर्ट। तो देखिए ऑडिटर को क्या करना है, ऑडिटर को बैंक में जब ऑडिट करने जाता है और बहुत सारी रिपोर्ट्स मिल सकती है, और उन उन रिपोर्ट्स में अगर कोई एडवर्स कमेंट है तो ऑडिटर को उसको भी जो है वो अकाउंट फॉर करना चाहिए। जैसे कि कोई प्रीवियस ईयर की ऑडिट रिपोर्ट है, इंटरनल इंस्पेक्शन है, आरबीआई की लेटेस्ट इंस्पेक्शन है, कॉन्करेंट रिपोर्ट है। पहले चार, प्रीवियस ईयर की report, internal inspection, reserve bank की इंस्पेक्शन, कॉन्करेंट ऑडिट की रिपोर्ट, Verification of security, internal report, manager charge handing over report. Verification of security भी रिपोर्ट है, कोई इंटरनल रिपोर्ट है किसी पर्टिकुलर अकाउंट को लेके, और मैनेजर जब ब्रांच छोड़ के जा रहा है तो उसने चा-, हैंड, चार्ज हैंड ओवर किया होगा, उसकी जो रिपोर्ट है उसको भी कंसिडर कर लेना है, राइट। तो यहाँ पे आके हमारी वो जो कंडक्टिंग एंड audit वाला पार्ट है वो खत्म होता है। तो इसमें 17, 16, 9, 5, 1, 17, 16, 9, 5, 1, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इनको किसी भी हाल में छोड़िएगा मत। ओके, अच्छा, अब जरा बात करते हैं एडवांसेस की। अब एडवांसेस देखो, ये भाई साहब ऐसे 30 मार खां लोग बैठे हुए हैं, एडवांसेस का टॉपिक यहाँ शुरू हुआ है लेकिन बातें यहीं शुरू कर दी हैं। अब ऊपर क्या बातें करी मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, ऑडिटर को क्या करना है, ऑडिटर को सारे लार्ज एडवांसेस का audit करना ही करना है, बाकी एडवांस को सैंपलिंग बेसिस पे, लार्ज एडवांसेस सारे, बाकी एडवांसेस सैंपल बेसिस पे। एक बात। दूसरी बात, प्रॉब्लम अकाउंट्स को डिटेल में देखेंगे, कम ऑन, प्रॉब्लम अकाउंट्स को डिटेल में देखेंगे, मेरे साथ, प्रॉब्लम अकाउंट्स को डिटेल में देखेंगे, लेकिन अगर उनमें कोई सिग्निफिकेंट अमाउंट इन्वॉल्व नहीं है तो छोड़ देंगे। फिर से लार्ज एडवांसेस सारे, बाकी एडवांसेस सैंपलिंग, प्रॉब्लम एडवांसेस डिटेल में, अगर इनसिग्निफिकेंट अमाउंट है छोड़ देंगे। अच्छा, फिर सैंपलिंग कितनी होगी ये डिपेंड करेगा इंटरनल कंट्रोल कैसे, अगर इंटरनल कंट्रोल अच्छे तो छोटा सैंपल साइज भी चल जाएगा, राइट। लार्ज एडवांस क्या होता है ये डिपेंड करेगा वॉल्यूम ऑफ ऑपरेशंस के ऊपर। अब वहां पे जाके आप लोग अपना एक बेंचमार्क भी बना सकते हैं लार्ज एडवांस ढूंढने के लिए। एग्जांपल दे दिया इन्होंने, 2 करोड़ और 5% of the year end advances whichever is less can be the criteria to determine whether advance is a large advance और नॉट. ओके, अब जरा बात करते हैं एडवांसेस की। इधर देखिए, अभी भी भूमिका चल रही है, अभी भी भूमिका चल रही है, जेनरिक बातें चल रही है। तो भाई साहब लेंडिंग सबसे बड़ी एक्टिविटी है बैंक की। बैंक क्या करता है, डिपॉजिट एक्सेप्ट करता है आगे लेंड करने के लिए, बैंक लोन देता है, उस पर इंटरेस्ट कमाता है। ये लार्जेस्ट आइटम है आपका बैलेंस शीट में, मेजर सोर्स ऑफ इनकम है, और audit ऑफ एडवांसेस एक इंपॉर्टेंट एरिया है। फिर से बैंक की मेजर एक्टिविटी है एडवांस देना, बैंक डिपॉजिट एक्सेप्ट करता है, आगे लोन देता है, लोन पे इंटरेस्ट कमाता है, लार्जेस्ट आइटम है बैलेंस शीट पे, मेजर सोर्स ऑफ इनकम है, एडवांसेस एक इंपॉर्टेंट एरिया है as far as knowledge, as far as audit is concern. और इसके लिए ऑडिटर को बैंकिंग इंडस्ट्री की, उसके रेगुलेशन की और बैंक के डिफरेंट डिफरेंट फंक्शनल एरियाज की, प्रोसीजर्स की, सिस्टम्स की, इंटरनल कंट्रोल्स की नॉलेज होना जरूरी है। एडवांस एक इंपॉर्टेंट एरिया है audit के पॉइंट ऑफ व्यू से, और उसके लिए ऑडिटर को बैंकिंग इंडस्ट्री की, रेगुलेशन की, फंक्शनल एरियाज की, procedure system, prevailing internal control की इंफॉर्मेशन होनी जरूरी है, नॉलेज होनी जो है वो जरूरी है। Now let's talk about type of advances. तो हमारे पास जो है कितने प्रकार के एडवांसेस हो सकते हैं, फंडेड, नॉन फंडेड। फंडेड में अगर आप देखेंगे जहां पे एक्चुअल ट्रांसफर होता है पैसे का वो फंडेड है, राइट। एग्जांपल में यहाँ पे आ गया cash credit, overdraft, demand loan, bill discounted purchase, participation on risk sharing basis, interest bearing staff loans, right. Non funded जहां पे फंड्स एक्चुअली में ट्रांसफर नहीं होते हैं, जैसे कि letter of credit, bank credit, bank guarantee etcetera. अच्छा, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आया हुआ है, what do advances comprise of. तो आपके एडवांस में term loan, cash credit, overdraft, overdraft, demand loan, bill discounted purchase, participation on risk sharing basis, और ये सारी चीजें हो सकती हैं, T C B P I, right. Then इसके बाद जरा यहाँ पे आ जाइए, हम लोग इनकी आ, क्लासिफिकेशन करते हैं। सेक्टर वाइज देखेंगे तो आपके पास प्रायोरिटी सेक्टर है, नॉन प्रायोरिटी सेक्टर है। सिक्योरिटी वाइज देखेंगे सिक्योर्ड अनसिक्योर्ड है। प्रूडेंशियल नॉर्म्स वाइज देखेंगे, प्रोविजन नॉर्म्स वाइज नॉर्म्स वाइज देखेंगे तो स्टैंडर्ड और एनपीएस है। अगर सेक्टर वाइज देखूं तो सबसे पहले हम लोग प्रायोरिटी सेक्टर की बात करते हैं। आरबीआई जो है वो प्रायोरिटी सेक्टर के लिए गाइडलाइन इशू करता है। उन गाइडलाइन में लिखा होता है कि किस रेट पर जाएगा, कैसे कब डिसबर्स करना है, राइट, एप्लीकेशन कैसे इनकी एक्सेप्ट करेंगी, रिजेक्शन कब करना है, ये सारी गाइडलाइंस आरबीआई देता है। प्रायोरिटी सेक्टर के एग्जाम्पल है agriculture, micro small and medium enterprise, education and housing. ये प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग है और प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग के लिए आरबीआई प्रॉपर गाइडलाइंस देता है और टारगेट्स भी देता है कि आपने कितने लोन देने लोन देने हैं। गाइडलाइंस में क्या क्या लिखा होता है क्विकली आपको बता देता हूं। रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होगा, सर्विस चार्ज क्या होंगे, रिसिप्ट सैंक्शन, रिसिप्ट क्या इशू करेंगे, सैंक्शन कैसे करना है, रिजेक्शन कैसे करना है, डिसबर्समेंट कैसे करना है, etcetera etcetera. Then security wise देखें तो हमारे पास जो है वो दो तरह के आ, लोन हो सकते हैं, दो तरह के एडवांसेस हो सकते हैं, सिक्योर्ड अनसिक्योर्ड। सिक्योरिटी जो है आपकी सिक्योरिटी को हम लोग कभी कभी कोलैटरल भी बुला देते हैं। तो सिक्योरिटी बेसिकली क्या है, बैंक आपसे सिक्योरिटी लेता है आपको एडवांस देते समय, ताकि ये एश्योर कर पाए कि बोरोवर अपना पैसा वापस देगा। अगर नहीं देगा तो बैंक उस सिक्योरिटी को डिस्पोज ऑफ करके अपना खुद से जो है पैसा रिकवर कर लेगा। अब हमारे पास दो तरह की सिक्योरिटी है, एक है प्राइमरी, एक है सेकेंडरी। प्राइमरी सिक्योरिटी वो है जिसके अगेंस्ट जो है क्रेडिट दिया जाता है। कम ऑन, प्राइमरी सिक्योरिटी वो है जिसके अगेंस्ट क्रेडिट दिया जाता है, इसे प्रिंसिपल सिक्योरिटी भी कहते हैं। प्राइमरी सिक्योरिटी वो है जिसके अगेंस्ट क्रेडिट दिया जाता है, इसे प्रिंसिपल सिक्योरिटी भी बोलते हैं। कोलेटरल सिक्योरिटी हमारी होती है एडिशनल सिक्योरिटी। आपकी सिक्योरिटी किसी भी फॉर्म में हो सकती है, tangible, intangible, movable, immovable, right. ये दोनों सिक्योरिटी के लिए एप्लीकेबल है। प्राइमरी वो जिसके अगेंस्ट लोन दिया जाता है उसे प्रिंसिपल सिक्योरिटी बोलते हैं। कोलेटरल सिक्योरिटी एडिशनल सिक्योरिटी होती है। इतना आपके लिए बहुत है। आपकी सिक्योरिटी कैसी भी हो सकती है, टेंजिबल, इंटेंजिबल, मूवेबल, इमूवेबल। अच्छा जी, देन बात करते हैं एग्जाम्पल्स की। किस चीज़ की examples? Common type of security क्या हो सकती है? तो भाई साहब हो सकता है कोई गारंटी दे दे, आपके गुड्स, स्टॉक, डेटर, ये सब चीज़ें सिक्योरिटी है। Gold ornament, bullion, immovable property, plantation, plantation basically agriculture advance के लिए, third party guarantee, bankers general lien, आपके किसी भी गुड के ऊपर बेसिकली अपना हक जो है ले लेना क्योंकि आपने लोन लिया है। Life insurance policy, stock exchange security, जैसे कि आप शेयर्स के अगेंस्ट भी लोन ले सकते हैं, अदर इंस्ट्रूमेंट। ओके, तो मैंने जल्दी से आपके लिए कुछ एग्जांपल्स रीड कर दिए। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए कि क्रिएशन ऑफ सिक्योरिटी के क्या-क्या मोड हैं। तो सबसे पहला मोड है जी मॉर्टगेज। मॉर्टगेज में बेसिकली क्या होता है, दो तरह की हो सकती है, registered mortgage, equitable mortgage. Registered mortgage में क्या होता है, एक रजिस्टर्ड इंस्ट्रूमेंट बनाया जाता है जिसे मॉर्टगेज डीड बोलते हैं, और it registers the property to the bank, that is mortgagee as a security. तो आपकी प्रॉपर्टी बैंक के पास चली जाती है, बैंक के नाम पर रजिस्टर कर दी जाती है एज अ सिक्योरिटी। इसे हम लोग क्या बोलते हैं, आपका रजिस्टर्ड मॉर्टगेज। आइए एक बार आपको अपने नोट्स में भी ले चलता हूं, वहां से भी कुछ चीजें आपको इसमें दिखा दूंगा। ये लीजिए, ये हमने सब पढ़ लिया है, ठीक है। कुछ क्वेश्चंस भी हैं, आप लोग देख सकते हैं। मैंने बोला था कि एग्जांपल्स सिक्योरिटी के क्या-क्या हो सकते हैं। अच्छा, mode of creation of security, mortgage की हम लोग बात कर रहे हैं, रजिस्टर्ड की बात कर ली, इक्विटेबल की बात करते हैं। अब इक्विटेबल में देखिए क्या है, equitable mortgage is also known as mortgage by deposit of title deeds. Registered में क्या कर रहे थे, मॉर्टगेज डीड बन रही थी और मॉर्टगेज डीड बनने के बाद जो है प्रॉपर्टी मॉर्टगेजी के नाम पे एज अ सिक्योरिटी रजिस्टर की जा रही थी। इक्विटेबल मॉर्टगेज में आप लोग ऐसा कुछ नहीं करते हैं, आप बस टाइटल डीड जो है वो डिलीवर करते हैं, डॉक्यूमेंट जो है डिलीवर करते हैं with the intent of creating security, और आपकी सिक्योरिटी क्रिएट हो जाती है। देन उसके बाद प्लेज, प्लेज में क्या है, बेलमेंट और डिलीवरी ऑफ गुड्स जो है इन्वॉल्व होता है। बोरोअर जो होता है वो क्या करेगा, अपने गुड्स को डिलीवर करके आता है लेंडिंग बैंक को with the intention of creating a charge thereon as security for the advance. Legal ownership भाई साहब प्लेजर की रहेगी। लीगल ओनरशिप जो है वो किसकी रहने वाली है, come on tell me, pleasure की रहने वाली है। जो बैंकर होगा, यानी कि जो आपको उधार देने वाला व्यक्ति होगा, लेंडर बैंकर होगा, उसके पास कुछ डिफाइंड राइट्स आ जाएंगे। और प्लेज के अंदर याद रखिएगा आप स्पेसिफिक स्पेसिफिक और फिक्स चार्ज जो है दोनों क्रिएट कर सकते हैं। ओके, देन बात करते हैं हम लोग हाइपोथिकेशन की। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक चल रहा है बच्चों, इसमें से एग्जाम में आने के चांसेस बहुत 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 ज़्यादा होते हैं, कोई भी इसको छोड़ेगा नहीं। हाइपोथिकेशन में बेसिकली हम लोग क्या करते हैं, एक इक्विटेबल चार्ज क्रिएट करते हैं in favour of the lending bank by execution of hypothecation agreement. हम लोग एक एग्रीमेंट साइन करते हैं और हम लोग इक्विटेबल चार्ज जो है क्रिएट करते हैं in respect of movable securities, right. याद रखिएगा खास बात, ना ही ओनरशिप ट्रांसफर होगी ना ही पोजीशन ट्रांसफर होगी। जैसे कि स्टॉक के बेसिस पे आपने जो है अपने लिए आ, कुछ लिमिट ले रखी है बैंक से लोन की, वो हाइपोथिकेशन का सबसे जीता जागता एग्जांपल है। आपने हाइपोथिकेशन एग्रीमेंट किया आप और आपने इक्विटेबल चार्ज जो है वो क्रिएट कर लिया है अपने स्टॉक्स के ऊपर। अच्छा जी, देखिए बोरोवर के पास फिजिकल पोजीशन रहती है गुड्स की, लेकिन एज अ एजेंट और ट्रस्टी ऑफ बैंक, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ओनरशिप ट्रांसफर नहीं हुई, पोजीशन ट्रांसफर नहीं हुआ, यानी वो बोरोवर के पास ही है। अब बोरोवर के पास जो पोजीशन है वो एज अ एजेंट और ट्रस्टी ऑफ द बैंक है, और बोरोवर क्या करेगा, पीरियोडिकली स्टेटमेंट जिसमें उसकी जो स्टॉक मान लेते हैं, अगर स्टॉक की क्वांटिटी, स्टॉक का वैल्यू वगैरह सब कुछ जो है मेंशन रहेगा, और वो लेंडिंग बैंकर को जो है वो पीरियोडिकली ये स्टेटमेंट दिया करेगा। देन नेक्स्ट तरीका जो है सिक्योरिटी क्रिएट करने का वो है असाइनमेंट, और असाइनमेंट आपके एग्जाम के लिए फिर से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। असाइनमेंट में हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं ट्रांसफर ऑफ एन एग्जिस्टिंग और फ्यूचर डेट। आपके पास कोई इंश्योरेंस पॉलिसी से पैसा आने वाला है, कोई डेटर से पैसा आने वाला है, तो आप उस इंश्योरेंस पॉलिसी है जो डेटर से पैसा आने वाला है आप उसको ट्रांसफर कर देते हैं as a security to the bank. तो assignment represent transfer of an existing और future debt, future debt, right और property belonging to a person in favour of another person, that is bank. So you have a right, you have a right and you are transferring that. और आज की डेट में अगर देखें तो only actionable claim such as book debt and life insurance policies are accepted as a security by way of assignment. और असाइनमेंट में असाइनी के पास एब्सोल्यूट राइट आ जाता है over the money debts assign to him, यानी बैंकर के पास राइट आ जाएगा। अब देखते हैं एक और इंटरेस्टिंग चीज कैसे आप लोग जो है वो सिक्योरिटी क्रिएट कर सकते हैं, और वो है मित्रों क्या हमारे पास सेट ऑफ। सेट ऑफ में क्या होता है, इधर देखिए, एक क्रेडिटर का राइट है कि अगर आपका उसके पास क्रेडिट बैलेंस और डेबिट बैलेंस है तो दोनों को क्या कर सकता है, सेट ऑफ कर सकता है। तो आपका बैंक के साथ अगर दो अकाउंट चल रहे हैं, एक आपका लोन अकाउंट चल रहा है, एक डिपॉजिट अकाउंट चल रहा है, तो बैंक जो है दोनों अकाउंट को कंबाइन कर सकता है, इसी को जो है वो सेट ऑफ बोला जाता है। आइए एक बार आपको ICAI की बुक से भी मैं दिखा देता हूं। तो सेट ऑफ क्या है, right of creditor to adjust wholly or partly the debit balance in the debtor's account against the credit balance lying in another account of that debtor, right? तो डेबिट बैलेंस है, क्रेडिट बैलेंस है, दोनों को सेट ऑफ करना। राइट ऑफ सेट ऑफ में क्या होता है, बैंक दो अकाउंट्स को कंबाइन कर सकता है आपके डिपॉजिट अकाउंट और लोन अकाउंट। हाँ, वो सेम नेम में होना चाहिए और सेम राइट में होना चाहिए। सेम राइट में मतलब अगर मेरा एच डी एफ सी बैंक में अकाउंट है with the name of neeraj arora और मेरा एक लोन अकाउंट है तो उसको सेट ऑफ किया जा सकता है, but with the name of neeraj arora account है बट मैं वहां पे किसी और एंटिटी को रिप्रेजेंट कर रहा हूं तो उसको मर्ज नहीं किया जा सकता है। ये होगी सेट ऑफ की बात। Okay, then very important point, set off के लिए आपके बैंक, एक बैंक की जितनी ब्रांचेज है सबको सिंगल एंटिटी जो है वो ट्रीट किया जाता है और टाइम बार डेट्स के केस में भी सेट ऑफ किया जा सकता है। ये बेटा ट्रू फॉल्स करेक्ट इनकरेक्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से, एमसीक्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट बातें हम लोग पढ़ रहे हैं। देन राइट ऑफ लीन, कोई से लीन बोलते हैं, कोई लाइन बुलाता है, आप जो मर्जी बुला लीजिए। राइट ऑफ लीन बेसिकली क्या है, लीगल चार्ज क्रिएट किया जाता है ओनर की कंसेंट के साथ, जिससे लेंडर के पास राइट आ जाता है क्या जो भी एसेट अंडर लीन है उसको डिस्पोज ऑफ करने का, उसको लिक्विडेट करने का। बेसिकली ओनर की एक एसेट के ऊपर लीगल चार्ज क्रिएट किया जाता है जो लेंडर को राइट दे देता है कि वो उस एसेट को डिस्पोज ऑफ या लिक्विडेट जो है वो कर सकता है। आइए अब बात करते हैं हम लोग किसकी, प्रूडेंशियल नॉर्म्स की। आज ये जरा साथ में जुड़िएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है प्रूडेंशियल नॉर्म्स। तो हमारे पास क्या है, classification of advances as per prudential norms, standard loans, NPA loans. Standard में स्टैंडर्ड रेगुलर और फिर उसके बाद special mention account, special mention account 0, 1 और 2, राइट। एनपीए में सब स्टैंडर्ड, डाउटफुल में भी 3 है, D one, D two, D three और लॉस। ओके, अब नॉन परफॉर्मिंग एसेट कब बनता है, बहुत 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 इंपॉर्टेंट। एक एसेट एनपीए बन जाएगा when it ceases to generate income from the bank. फिर से पेंसिल चलनी हो गई है बंद, हो गई शुरू हो गई। तो एक एसेट एनपीए कब बनता है, when it ceases to generate income for the bank, जब वो इनकम जनरेट करना बंद कर दे बैंक के लिए। एक NPA, non performing asset is a loan advance where number 1 interest and और इंस्टॉलमेंट ऑफ प्रिंसिपल, याद रखिएगा इंटरेस्ट एंड और instalment of principal remain overdue for a period of more than 90 days in respect of a term loan. Term loan के केस में सिंपल है, अगर आपका इंटरेस्ट या फिर प्रिंसिपल जो है 90 डेज के ज्यादा के लिए ओवरड्यू रह गया तो हम उसे एनपीए बोल देते हैं। अगर ओवरड्राफ्ट कैश क्रेडिट ओडी की बात चल रही है, ओवरड्राफ्ट कैश क्रेडिट की बात चल रही है, ओडीसीसी की बात चल रही है, तो उस केस में अगर आउट ऑफ ऑर्डर रह गया वो अकाउंट तो हम लोग उसे बोलते हैं एनपीए बन गया। अगर बिल की बात चल रही है और बिल ओवरड्यू रह गया for a period of more than 90 days तो उसको भी हम लोग बोलेंगे कि एनपीए बन गया। तो टर्म लोन अगर इंटरेस्ट या फिर प्रिंसिपल की कोई भी इंस्टॉलमेंट जो है ओवरड्यू है for more than 90 days, come on, for more than 90 days, तो वो हमारे लिए एनपीए बन गया। अगर ओडीसीसी की बात चल रही है, आउट ऑफ ऑर्डर है, तो वो हमारे लिए एनपीए बन गया। अगर हमारे लिए किसी बिल की बात चल रही है और वो बिल जो है वो ओवरड्यू हो गया फॉर मोर देन 90 डेज, तो हमारे लिए वो एनपीए बन गया। अब आउट ऑफ ऑर्डर क्या होता है सीसीओडी के लिए, कि आपका जो आउटस्टैंडिंग बैलेंस है वो कॉन्टिन्यूसली इन एक्सेस है ऑफ द सैंक्शन लिमिट और ड्राइंग पावर। एग्जाम्पल देखते जाइए, हमारे पास क्या था, ड्राइंग पावर जो है 42 लाख थी, आउटस्टैंडिंग बैलेंस कॉन्टिन्यूसली कितने का है, 50 लाख का है, इन एक्सेस ऑफ 50 लाख और 42 लाख, what ever the case में भी मान लेते हैं 42 लाख की हमारे पास जो है ड्राइंग पावर थी और वो उससे कॉन्टिन्यूसली इन एक्सेस है, तो भाई साहब हम लोग उसे क्या बोल देंगे, आउट ऑफ ऑर्डर हो गया है वो अकाउंट। ओके, आइए जरा इसको भी और देखते हैं, सेकंड एग्जांपल भी देख लेते हैं। In cases where the outstanding balance in the principal operating account is less than the sanction limit, लो भाई लो, but there are no credit continuously for 90 days. अब इसका एग्जांपल देखो, आपका outstanding balance in the account is fifty forty two lakh but there are no credit वैसे आपकी जो ड्राइंग पावर थी उससे कम था आपका आउटस्टैंडिंग बैलेंस, लेकिन कोई भी क्रेडिट नहीं आ रहा है और any payment deposit into account continuously for 90 days as on the balance sheet date, तो भी हम लोग बोलेंगे आउट ऑफ ऑर्डर हो गया, आउट ऑफ ऑर्डर हो गया मतलब एनपीए बन गया। And credits are there but are not enough to cover the interest debited during the same period, these account should be treated as out of order. देखिए, सो क्रेडिट आए हमारे पास 2 लाख रुपए के, but are not enough to cover the interest debited, मान लेते हैं 5 लाख का इंटरेस्ट था, आपके क्रेडिट्स हैं लेकिन वो क्रेडिट्स आपके इंटरेस्ट को कवर नहीं कर पा रहे हैं, तो भी हम बोलेंगे आउट ऑफ ऑर्डर हो गया। आउट ऑफ ऑर्डर हो गया तो मतलब कि क्या बन गया, एनपीए बन गया। लीजिए, अब यहाँ पे आपको जल्दी से ओवरड्यू का मतलब बता देते हैं। ओवरड्यू का मतलब हमें कहाँ काम आएगा, देखिए हर जगह पे वर्ड यूज हो रहा था ना ओवरड्यू, ओवरड्यू, तो इस ओवरड्यू का मतलब भी अब आपको यहाँ पे नीचे बताया जा रहा है। ओवरड्यू का क्या मतलब है, एक अमाउंट हम लोग मान लेते हैं, any amount due to the bank under the credit facility is overdue if it is not paid on the due date fixed by the bank. Okay, लीजिए अब आ जाते हैं यहाँ पे, ये है आपके प्रोविजनिंग नॉर्म्स। तो आपका सब स्टैंडर्ड एसेट जब वो एनपीए रह गया for a period of less than और इक्वल टू 12 मंथ्स, यानी कि एनपीए होने के पहले 12 महीने हम उसे सब स्टैंडर्ड एसेट मानते हैं और उसमें 15% का प्रोविजन बनाते हैं। डाउटफुल एसेट, एक साल निकल चुका है एनपीए हुए हुए, अब उसके बाद which has remained in the sub standard category for a period of 12 months, अब उसके बाद जो है भाई साहब वो अगर 12 मंथ्स और निकल गए सब स्टैंडर्ड होने के बाद, तो फिर हम लोगों ने तीन कैटेगरी बनाई है, doubtful up to 1 year D one जिसमें 25% का प्रोविजन बनेगा सिक्योर्ड पोर्शन के लिए और 100% का प्रोविजन बनेगा अनसिक्योर्ड पोर्शन के लिए। फिर डी टू जिसमें आपके पास एक साल से 3 साल के बीच में वो डाउटफुल रहा तो 40% का प्रोविजन बनेगा सिक्योर्ड और यहाँ पे अनसिक्योर्ड के लिए 100%। और डी थ्री यानी कि अगर भाई साहब वो 3 साल से ज्यादा के लिए डाउटफुल रह चुका है तो 100% का प्रोविजन सिक्योर्ड और अनसिक्योर्ड दोनों के लिए, और जो लॉस एसेट हमारा होने वाला है उसके केस में 100% का प्रोविजन बनेगा ही बनेगा। और लॉस एसेट कौन सा, जहां पे भाई साहब लॉस आइडेंटिफाई कर चुका है बैंक या फिर इंटरनल एक्सटर्नल ऑडिटर या फिर आरबीआई की इंस्पेक्शन में पता चल गया कि भैया अमाउंट जो है वो रिकवर नहीं होगा, बट अमाउंट आपने राइट ऑफ नहीं किया तो उसे हम लॉस एसेट बनाएंगे और आपको 100% राइट ऑफ करना पड़ जाएगा। ओके, लीजिए लीजिए, अब जो हम दो पॉइंट्स कवर करने वाले हैं बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिएगा, एनपीए भैया रिकॉर्ड ऑफ रिकवरी के बेसिस पे डिसाइड होगा। सामने वाले की नेटवर्थ क्या है, अनिल अंबानी की नेटवर्थ क्या है हमें नहीं पता, पैसे नहीं दे रहा, एनपीए, बात खत्म। सो अवेलेबिलिटी याद रखिए, अवेलेबिलिटी ऑफ सिक्योरिटी और net worth of the borrower guarantor is not to be taken into account for the purpose of treating an advance as NPA और अदरवाइज। अगर रिकवरी नहीं हो रही भैया एनपीए, बात खत्म। अच्छा, asset classification, asset classification borrower wise होती है और फैसिलिटी वाइज नहीं होती है। अनदर इंपॉर्टेंट पॉइंट, मतलब आपने एक बैंक से 10 तरह के लोन ले रखे, एक एनपीए तो सारे एनपीए हो जाएंगे। All the facilities including investment in securities would be termed as what? NPA. Example देखिए, रमन के पास दो, अ, लोन फैसिलिटी है, गाड़ी का लोन है और एक हाउसिंग लोन है। वो रेगुलरली डिपॉजिट करा रहा है housing loan EMI but has not deposited last 4 EMI of the car loan due to paucity of fund, पैसे की कमी है भाई के पास। Hence in this case only the car, not only the car loan but the housing loan would also be treated as NPA, although it is a, it is going good, there are no irregularities, but NPA classification is borrower wise, that is Mr. Raman wise and not facility wise. I hope आपको ये बातें क्लियर हो जाइज।
बोलदाइज बोलदाइज बोलदाइज। चलो भाई, अब हमारे पास कुछ स्पेशल केसेस बचते हैं एनपीए के, आइए उनको भी कवर करने की कोशिश कर लेते हैं। लीजिए अब स्पेशल केसेस की बात करते हैं, जिसमें सबसे पहला केस है ऐसे अकाउंट्स जो रेगुलराइज्ड हुए हैं नियर बैलेंस शीट डेट। तो बेसिकली आपको कोई बोरोवर है, उसका अकाउंट है, उसमें कुछ सॉलिटरी फ्यू क्रेडिट्स जो हैं वो रिकॉर्ड हुए हैं कहाँ पे, बैलेंस शीट डेट से जस्ट पहले पहले। तो उसे आपने ध्यान से जो है वो चेक करना है और आपने क्या करना है, वहाँ पे ज़रा सी भी अगर आपको वीकनेस नज़र आ रही है तो आपको उसे एनपीए ही मान लेना है, उसको एनपीए मानना चाहिए बैंक्स को, और नहीं माना हो तो भैया बात करो बैंक वालों से। सो फिर से बहुत शॉर्ट में रिपीट करता हूँ, छोटे छोटे क्रेडिट हैं बैंक, बैंक के बैलेंस शीट डेट के साथ आसपास, आपको ध्यान रखना है, सब्जेक्टिविटी बिल्कुल नहीं लेके आनी है, ऑब्जेक्टिवली उसका असेसमेंट करना है, इनहेरेंट वीकनेस है तो उसे एनपीए मान लोगे। अब बात करते हैं गवर्नमेंट गारंटेड एडवांसेस की। इसमें बहुत ज़्यादा सिंपल, अगर सेंट्रल गवर्नमेंट के गारंटेड एडवांसेस हैं और गारंटी अभी तक जो है वो इन्वोक नहीं की गई है या गारंटी वापस नहीं ली गई है तो उन्हें स्टैंडर्ड एसेट मानेंगे, लेकिन इनकम रिकग्निशन पर्पस के लिए हम उनको एनपीए ही मान लेंगे। हाँ, ये सिचुएशन बिल्कुल अलग होती अगर एडवांस जो है गारंटेड है स्टेट गवर्नमेंट द्वारा, वेयर एडवांसेस टू, जहाँ पे एडवांस को हम एनपीए तब मानेंगे if it remains overdue for the 90 days, more than 90 days for both provisioning and income recognition purpose. लीजिए अब एक बहुत important topic advances under consortium या कंसोर्टियम जो भी आप बोलना चाहें, इसे हम लोग कवर करेंगे हम अपनी बुक से, और हमारी बुक में क्या लिखा है इसके बारे में आ जाइए जल्दी से जल्दी से, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक, इस पे आपके पास जो है वो क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो सबसे पहले कंसोर्टियम एडवांस का मतलब क्या है, जब एक बोरोवर दो या दो से ज़्यादा बैंक से मिलकर लोन ले, जैसा बोल लीजिए जब दो या दो से ज़्यादा बैंक मिलकर एक कंसोर्टियम बनाकर बेसिकली लोन एडवांस करें बोरोवर को, इससे क्या होगा, बैंक्स अपने अप्रेजल बेनिफिट कंसोलिडेट कर पाएंगे, रिड्यूस कर पाएंगे रिस्क को, और एक्सपोजर जो है वो परमिसिबल लिमिट में रख पाएंगे। यानी कि भाई बैंक ने इवेल्युएट करना होता है लोन देने से पहले, तो वहाँ पे वो कॉम्बिनेशन बन जाएगा सारे बैंक्स का, सब मिलके जो है वो इवेल्युएट करेंगे तो अच्छा इवेल्युएशन होगा, रिस्क कम हो जाएगा और एक्सपोजर जो है वो क्या हो जाएगा, लिमिटेड हो जाएगा। ओके, देन उसके बाद अगर हम बात करते हैं joint appraisal control and monitoring will facilitate exchange of valuable information. Valuable information आपस में एक्सचेंज होगी, और जो बैंक, जिस बैंक का सबसे ज़्यादा बड़ा शेयर होता है उसको हम लोग क्या बुलाते हैं, लीड बैंक। तो देखिए हमने चार पॉइंट्स पढ़े, एक दो तीन चार, एग्जाम के लिए बहुत important. Advancing loan to a borrower by two or more bank jointly, appraisal benefit, exposure, reduction of risk and exposure within the limits, valuable information exchange की जा सकती है, और जिस बैंक का सबसे ज़्यादा शेयर होगा उसी को हम लोग क्या बोलेंगे, लीड बैंक बोलने वाले हैं। अच्छा, अब asset classification record of recovery of the individual member bank के बेसिस पे होगी, यानी कंसोर्टियम पे क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है इस पे हमें लेना देना नहीं है, इंडिविजुअल बैंक के पास पैसा आ रहा है या नहीं आ रहा है इसके हिसाब से जो है हम लोग उन एसेट्स को क्लासीफाई करेंगे। अब यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि भाई साहब कंसोर्टियम में एक लीड बैंक है जो पहले पैसे ले रहा है और वो पैसे लेके आगे पैसे नहीं दे रहा है बाकी बैंक्स के, तो जो बाकी बैंक्स जिनको पैसे नहीं मिल रहे हैं उनका अकाउंट जो है वो नॉट सर्विस ट्रीट किया जाएगा और फिर अकॉर्डिंगली उसे एनपीए भी मान लिया जाएगा, राइट। अब जो बैंक पार्टिसिपेट कर रहे हैं कंसोर्टियम में, उनको भाई साहब अपने अरेंजमेंट करने हैं अपने शेयर की रिकवरी के, राइट। जो भी पैसा लीड बैंक के पास गया है वो आपके बाकी मेंबर्स बैंक की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो अरेंजमेंट करके रखें कि हमारे पास पैसा वापस कैसे आएगा, और उसी के बेसिस पे फिर आगे एसेट क्लासिफिकेशन होगी। अब यहाँ पे ड्राइंग पावर, ड्राइंग पावर का कॉन्सेप्ट हम लोग अभी नेक्स्ट वीडियो में रिवाइज कर लेंगे, लेकिन याद रखिए कौन रिस्पॉन्सिबल होगा, lead bank would be responsible for computing the drawing power of the borrower and allocate the same to the member banks. ठीक है जी, तो लीड बैंक जो है वो रिस्पॉन्सिबल रहने वाला है। हाँ, कुछ स्पेशल सर्कमस्टेंसेस हो सकते हैं जिसमें जैसे कि बोरोवर के रिक्वेस्ट पे लीड बैंक जो है वो क्या कर सकता है, हायर और lower share of drawing power जो है वो मेंबर बैंक्स को एलोकेट कर सकता है as against their share of advances. तो जनरली स्पीकिंग अगर इसमें हमने कुछ सीखा तो वो यही कि भाई लीड बैंक रिस्पॉन्सिबल होगा ड्राइंग पावर के लिए। हाँ, अगर बोरो रिक्वेस्ट करेगा तो लीड बैंक जो है वो क्या कर सकता है, शेयर्स जो है वो चेंज कर सकता है ड्राइंग पावर का अमंग दी मेंबर बैंक। लीजिए, अब देन हमारे पास एक और स्पेशल तरह का अकाउंट आया जहां पे जो सिक्योरिटी दी गई थी उसकी वैल्यू जो है वो इरोड हो चुकी है, जो सिक्योरिटी दी गई थी उसकी वैल्यू जो है वो इरोड हो चुकी है, या फिर आपके बोरोवर ने क्या कर दिया है, फ्रॉड कमिट कर दिया है। तो यहाँ पे आईसीएआई ने सबसे पहले आपको समझाया कि भैया इरोजन, इरोजन क्या होता है, ग्रेजुअल डिस्ट्रक्शन और डायमिनिशन ऑफ समथिंग। किसी चीज में धीरे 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 जब रिड्यूस हो जाए तो उसे हम बोलते हैं इरोजन। अगर ऐसा कोई अकाउंट है जिसके भाई साहब सिक्योरिटी में इरोजन हो गया तो उसे हम लोग स्ट्रेट फॉरवर्ड क्या कर देंगे, डाउटफुल और लॉस एसेट कर देंगे। अब डाउटफुल और लॉस में से कैसे डिसाइड करेंगे, देखिए अगर इरोजन जो है, ध्यान से देखिएगा, अगर erosion in the value of security is less than 50%, right. So अगर जो वैल्यू थी सिक्योरिटी की जो आपने लोन देते समय उसकी वैल्यू लगाई थी, अगर अब वो लेस देन 50% रह गई है, देखिए erosion in the value of security can be reckoned significant when the realizable value of the security is less than 50% of the value assessed by the bank. जब वो लोन दे रहे थे उस समय जो वैल्यू थी उससे उसके 50% से भी कम रह गई है, तो ऐसे केस में हम लोग एनपीएस को डायरेक्टली, पहले तो हम उसे एनपीए तो डिक्लेयर कर ही देंगे उस अकाउंट को, और साथ साथ में it will be classified under doubtful category and provision shall be made as per the as applicable to the doubtful assets. Realizable value of the security is less than 10%, लो भाई लो, अब 10% से भी कम हो गई है। If realizable value of security as assessed by the bank is less than 10% of the outstanding in the borrower accounts, लो भाई लो, क्या कह रहे हैं जरा ध्यान से पढ़ना इसको। तो जो अमाउंट आउटस्टैंडिंग है उसका सिर्फ 10% ही रह गई है, तो existence of security should be ignored and asset should be straight away classified as loss asset, very important. तो आपका जो आउटस्टैंडिंग अमाउंट था उससे दस, उसके 10% से भी कम रह गया, आउटस्टैंडिंग 1 करोड़ था और बाई सिक्योरिटी की वैल्यू रह गई 9 लाख, तो उस आउटस्टैंडिंग अकाउंट को हम लोग क्या करेंगे, हम लोग कंप्लीटली लॉस एसेट की तरह क्लासीफाई कर देंगे, इधर फुली रिटर्न ऑफ और fully provided off by the bank. हम लोग सिक्योरिटी को क्या कर देंगे, इग्नोर कर देंगे। अब बात करते हैं ऐसे एडवांसेस की जो लिए गए हैं against term deposit, national saving certificate, किसान विकास पत्र, एटसेट्रा एटसेट्रा। तो उस केस में हम लोग क्या करने वाले हैं, advances against term deposit NSC eligible for surrender, KVP, IVP and life policies need not be treated as NPA provided adequate margin available in the accounts, right. तो उनको एनपीए नहीं मारेंगे provided that adequate margin available है।
Agricultural advances most important mark कीजिए। एग्रीकल्चरल एडवांसेस के केस में हम लोग क्या करेंगे, तो आरबीआई ने एक मास्टर सर्कुलर इशू किया है क्लासिफिकेशन एंड इनकम रिकग्निशन के लिए फॉर एग्रीकल्चर एडवांसेस में, and specifically due to impairment caused by natural calamities हमें वो सर्कुलर फॉलो करना पड़ेगा। मैं फिर से बोल दूं, आरबीआई ने मास्टर सर्कुलर जो है इशू किया है किस चीज़ के लिए, आ, जब नेचुरल कैलेमिटीज़ की वजह से जो है नुकसान हो जाता है एग्रीकल्चर में, उस केस में तो वहाँ पे बैंक को बोला गया कि भाई साहब आप लोग अपने खुद के रिलीफ मेजर जो है डिसाइड कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल आप शॉर्ट टर्म प्रोडक्शन लोन को एक टर्म लोन के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं, या फिर आप रीपेमेंट पीरियड को जो है वो रीस्केड्यूल कर सकते हैं और फ्रेश शॉर्ट टर्म लोन भी ले सकते हैं subject to the guideline contained in the master circular, right. अब मेरी बात को सुनिए, तो एनपीए हम लोग कैसे करेंगे? एनपीए क्लासिफिकेशन बेसिकली उन्हीं रीस्केड्यूल टर्म्स के हिसाब से जो है वो डिटरमाइन की जाएगी। ओके, देन ये था agriculture advances affected by natural calamities. अभी एग्रीकल्चर एडवांसेस हमारे पास और भी यहाँ पे आने हैं, डोंट वरी एट ऑल। अब बात करते हैं एडवांसेस टू स्टाफ। बैंक ने अपने एडवांस, अपने स्टाफ को जो एडवांस दिया है, राइट, तो उसको आपने क्या करना है, पहली बात वो आपके एडवांस पोर्टफोलियो बैंक में आएगा, यानी आपके एडवांसेस के अंदर दिखाया जाएगा, बैंक के एडवांसेस के अंदर, राइट। हाउसिंग लोन है या कोई और एडवांस है जो स्टाफ को दिया है, जहां पे interest is payable after recovery of principal, ये सिर्फ स्टाफ के केस में हो सकता है। Interest is payable after recovery of principal, तो इंटरेस्ट को हम लोग ओवरड्यू नहीं मानेंगे from the first instalment onwards. तो बैंक ने स्पेशल फैसिलिटी दी है, उसके चलते हम लोग इंटरेस्ट को जो है ओवरड्यू नहीं मानने वाले हैं। हाँ, हम लोग क्या करेंगे, उसको एनपीए मान लेंगे only when there is a default in repayment of instalment of principal और payment of interest on the respective due dates. तो जब जो ड्यू हुआ आपने उसकी पेमेंट नहीं करी तो हम उसको एनपीए मानेंगे। हाँ, अगर आपके कुछ ऐसे टर्म्स थे कि भाई साहब इंटरेस्ट प्रिंसिपल की रिकवरी के बाद पे किया जाएगा, तो उस केस में हम लोग इंटरेस्ट को ओवरड्यू नहीं मानेंगे। ओके, लीजिए, ये अब वो कहाँ पे शो होते हैं बैंक में, जरा वो देख लीजिए। Staff advances by bank as an employer and not as a banker are required to be included under the subhead others under the schedule of other assets. लीजिए, एक और इंपॉर्टेंट पार्ट हमारे पास आ रहा है एग्रीकल्चर एडवांसेस का, जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है। आइए, so as per the guidelines agriculture advances दो तरह के हो सकते हैं, लॉन्ग ड्यूरेशन क्रॉप के लिए और शॉर्ट ड्यूरेशन क्रॉप के लिए। लॉन्ग ड्यूरेशन क्रॉप वालों को हम लोग क्या करेंगे, long duration crop would be crops, वो क्रॉप्स होते हैं with a crop season longer than one year, and crops which are not long duration उनको हम बोलते हैं शॉर्ट ड्यूरेशन। तो लॉन्ग ड्यूरेशन वाले याद रख लीजिए, बिल्कुल long term capital asset short term capital asset की तरह है। लॉन्ग ड्यूरेशन क्रॉप वो क्रॉप होते हैं जिनका क्रॉप सीजन एक साल से ज्यादा होता है, और शॉर्ट ड्यूरेशन क्रॉप वो होते हैं जो लॉन्ग ड्यूरेशन क्रॉप नहीं होते हैं। ओके, लीजिए, अब क्रॉप सीजन क्या है? Crop season for each crop which means period up to harvesting of crop raised would be determined by state level banker committee in each state. तो आपका जो क्रॉप सीजन है जिसके ऊपर डिपेंड करता है कि लॉन्ग ड्यूरेशन क्रॉप है शॉर्ट ड्यूरेशन क्रॉप है, वो क्रॉप सीजन जो है वो स्टेट लेवल बैंकर कमेटी हर स्टेट की जो है वो क्या करती है, डिसाइड करती है। अब इनके एनपीए नॉर्म्स क्या है जरा ये देख लीजिए। शॉर्ट ड्यूरेशन क्रॉप के लिए जो लोन दिया गया था उसको हम एनपीए तभी मानेंगे, very simple, if instalment of principal और interest thereon is overdue for two crop season. Short duration crop के लिए हम लोग दिए गए लोन्स को एनपीए तभी मानेंगे जब इंस्टॉलमेंट ऑफ प्रिंसिपल और interest is due for more than overdue for I should say remains overdue for two seasons, two crop season. और लॉन्ग ड्यूरेशन क्रॉप के केस में क्या होगा, एनपीए तब मानेंगे instalment of principal loan thereon remains overdue for one crop season. तो long duration one crop season से ओवरड्यू हो गई और आपकी short duration two crop season के लिए ओवरड्यू हो गई, तो हम लोग इन ऐसे केसेस में जो है क्या मान लेंगे, इनको एनपीए मान लेंगे। अब जरा एक बार आईसीआई की बुक में वापस आ जाते हैं और देखते हैं कि क्या क्या हमारे पास यहाँ पे बचा हुआ है। कंसोर्टियम वाला हमारा काम हो गया, बिल्कुल हो गया जी, ठीक है। इसके बाद हमारा इरोजन वाला काम हो गया, एनएससी वाला काम हो गया, अफेक्टेड बाय नेचुरल कैलमिटीज हो गया, एडवांस टू स्टाफ हो गया, एग्रीकल्चर हो गया। अब हम लोग पार्ट थ्री में कवर करेंगे ड्राइंग पावर और उससे रिलेटेड कॉन्सेप्ट, और पूरी कोशिश होगी कि पार्ट थ्री में हम लोग इस चैप्टर को ओवर भी कर दें, नहीं तो मैक्सिमम एक छोटा सा पार्ट और बना दूंगा आपके लिए, और फिर हमारे पूरे चैप्टर की रिवीजन जो है वो क्या हो जाएगी, कंप्लीट हो जाएगी। ओके चलो लंबी के सांस भरो, मास्टर छुट्टी भाग दौड़ निकल पहुंचो, बम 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 बाय। हाँ जी, पार्ट थ्री में स्वागत है आप लोगों का, और थैंक यू, आपने पहले दो पार्ट्स को बहुत प्यार दिया। और ये कौन कह रहा है कि इतना तो मैं पढ़ाया नहीं जितना आपने रिवाइज करा दिया, कोई बात नहीं, अब आप एंजॉय करो। इस पार्ट में हम लोग जो है कोशिश करेंगे Bank Audit को ख़त्म कर दें। अब बात करते हैं हम लोग Bank Audit के एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक की, और वो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक क्या है मित्रों, फ़ोन ज़रा साइलेंट पर डाल दूँ नहीं तो तुम्हारी भाभी का फ़ोन आ जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है हमारे पास, computation of drawing power. Drawing power का निक नेम क्या है, घर का नाम डीपी। अच्छा जी, डीपी के साथ साथ याद रखिएगा ये किसके साथ, कौन सी तरह की लोन फैसिलिटी के साथ ज़्यादा यूज़ की जाती है ये वर्ड, ये आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा हुआ है। कैश क्रेडिट फैसिलिटी के साथ इसको एसोसिएट किया जाता है। ड्राइंग पावर है क्या, वो लिमिट जिस लिमिट तक बैंक का जो क्लाइंट है, बैंक का जो कस्टमर है, वो अमाउंट जो विड्रॉ कर सकता है वो होती है हमारे पास क्या, ड्राइंग पावर। याद रखिएगा सैंक्शन लिमिट से अलग होती है। सैंक्शन लिमिट का मतलब होता है टोटल एक्सपोजर जो एक बैंक एक पर्टिकुलर क्लाइंट के लिए लेता है, उसे बोलते हैं सैंक्शन लिमिट। लेकिन उस सैंक्शन लिमिट में से कितना अमाउंट विड्रॉ कर सकता है कस्टमर, उसे बोलते हैं ड्राइंग पावर। ड्राइंग पावर निकालने का सिंपल सा formula, value of security less margin special focus on creditor. Value of security less margin and special focus on what, creditor. तो सबसे पहले आपकी जो प्राइमरी सिक्योरिटी है उसमें से हम लोग मार्जिन माइनस कर देते हैं। सारी बातें मैंने आपको क्लास में प्रैक्टिकली भी बताई है कि कैसे होता है, अब रिवाइज कर लीजिए। तो प्राइमरी सिक्योरिटी में से मार्जिन माइनस कर देते हैं, और याद रखिएगा आपका हर अकाउंट जो है it should be within the drawing power and sanction limit at all the times. अगर आपका कोई भी अमाउंट जो है वो ड्राइंग पावर या सैंक्शन लिमिट से ऊपर गया, किसी से भी ऊपर गया है, तो भाई साहब उसको हम लोग क्या मानेंगे, इरेगुलर बोल देंगे, और अदरवाइज इरेगुलर शुड बी इरेगुलर तो हो ही जाएगा, and brought to the notice of the management and head office regularly, right. तो हम लोग उसको जो है नोटिस में लेके आएंगे मैनेजमेंट और हेड ऑफिस के एज सुन एज पॉसिबल। ये बैंकर्स का काम है, ब्रांचेस का काम है। लीजिए अब आपकी जो ड्राइंग्स हैं they should be covered by the current assets, right. Current assets से कवर हो इसलिए करंट स्टॉक स्टेटमेंट हमें लेनी चाहिए। लेकिन जो बड़े बोरोवर्स होते हैं उनके केस में आपको थोड़ा सा सहूलियत दिया गया और बोल दिया गया कि okay it should not be older than three months, the stock statement should not be older than three months. फिर से बोलता हूँ, आपकी drawings adequacy of current asset से कवर होनी चाहिए, उसके लिए करंट स्टॉक स्टेटमेंट चाहिए। लेकिन लार्ज बोरोवर्स की जो है वो थोड़ी सी डिफिकल्टी होती है स्टॉक स्टेटमेंट एकदम करंट रखने में, तो उनके लिए बोल दिया गया कि okay should not be older than what, three months. अगर थ्री मंथ से ज़्यादा ओल्ड हुई स्टेटमेंट तो उसे इरेगुलर मान लेंगे अकाउंट को। ऑडिटर का कंसर्न क्या है? ऑडिटर का कंसर्न है जो स्टॉक स्टेटमेंट है, क्वार्टरली रिटर्न है, हम उसको अच्छे से स्क्रूटनाइज करेंगे। जो भी बेसिकली बोरोवर की स्टॉक स्टेटमेंट आई है, क्वार्टरली रिटर्न आई है, अदर स्टेटमेंट आई है, हम लोग उसको स्क्रूटनाइज करेंगे। हम एनुअल रिपोर्ट जो सबमिट करता है बोरोवर उसको भी स्क्रूटनाइज करेंगे, और जो उसकी ऑडिटेड स्टेटमेंट है और बाकी जो उसने रिकॉर्ड सबमिट किए थे हम उन दोनों को कंपेयर करेंगे। अगर कोई डेविएशन आएगी तो फिर हम उसका रीजन ढूंढेंगे। देखो इसमें से क्वेश्चन पता है कैसे आएगा, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखो, ये क्वेश्चन देखो जरा, सजेस्टेड आंसर दिसंबर 2021 चार नंबर। आपको चार पॉइंट उठा के दे दिए ड्राइंग पावर के बारे में और बोला गया कि बताओ जी बताओ, इन पे जरा कमेंट कर दो, राइट। अब आप ये देखो बैंक का ड्यूटी क्या थी, हमेशा करंट एसेट से कवर हो, working capital account are covered by adequacy of current asset. Drawing power हमने करंट स्टॉक स्टेटमेंट के बेसिस पे निकालनी है, लेकिन बड़े बड़े लोगों के केस में हम लोग क्या कर सकते हैं, stock statement should not be older than three months, इतनी हमने रियायत दे दी है, ओके। और याद रखिए the outstanding in the account by account based on drawing power calculated from stock statement older than three months will be deemed to be irregular. यही चार पॉइंट अभी हमने पढ़े। ऐसी ऑडिटर कंसर्न, ऑडिटर कंसर्न क्या है, जो भी stock statement, quarterly return, other statement submit कर रहा है बोरोवर, उसकी स्क्रूटनी करेंगे। जो ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट सबमिट करिए बोरोवर ने, उसकी स्क्रूटनी करेंगे। जो ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट सबमिट करी है और जो बाकी रिकॉर्ड सबमिट करें उसको कंपेयर करेंगे और रीजन फॉर डेविएशन ढूंढेंगे। ऐसे आएंगे बेटा नंबर, तभी मैं आपको ये पॉइंट्स बार बार क्या करा रहा हूँ, रिवाइज करा रहा हूँ बोल बोल के। आइए then computation of DP, computation of DP में देखिए यहाँ पे एग्जैक्टली बात लिखी होगी। हमें क्या देखना है कि drawing power is calculated as per the guidelines of the board of director of the respective bank and statutory auditors भी जो है उस पर एग्री कर रहे हो। सो कंप्यूटेशन ऑफ डीपी में पहला पॉइंट कि भाई साहब आपकी ड्राइंग पावर, ड्राइंग पावर जो है वो कैलकुलेट की गई हो as per the guidelines of the board of director of the respective bank and साथ साथ में उस पर कौन एग्री करता हो, उस पर साहब आपके ऑडिटर्स, स्टैट्यूटरी ऑडिटर्स जो है वो भी एग्री करते हो। स्पेशल कंसिडरेशन देनी है to proper reporting of creditors for the purpose of calculating drawing power, क्योंकि हो सकता है भाई डेटर्स बहुत सारे हों लेकिन क्रेडिटर्स भी बहुत सारे हों, इस पर मैंने काफी डिस्कशन किया था क्लास में। तो दो ही बातें बस, कंप्यूटेशन ऑफ डीपी में दो ही बातें। Number one, drawing power as per the guidelines of the board of directors of the respective bank calculate होना चाहिए and it should be agreed by the statutory auditor. Number two, special consideration रखनी है हमने किसके ऊपर, proper reporting of creditors for the purpose of calculating drawing power. आइए देन आते हैं हम लोग स्टॉक audit पे। अब स्टॉक audit पे जरा ध्यान से देखिए, यहाँ पे एक डाउट है भाई, ICAI क्या चाहता है मुझे नहीं पता, अभी लेटेस्ट मेरे को समझ आया है, मैंने देखा है एक Mock Test के अंदर गलती से, अब गलती से बोलूं या सही बोलूं, यहाँ पे ICAI ने पंद्रह करोड़ लिख दिया है, वो मैं आपको दिखा भी दूंगा। अभी के लिए सिर्फ इतना समझिए कि भाई साहब स्टॉक audit हर उस अकाउंट के केस में होगा जिसका फंडेड एक्सपोजर जो है पंद्रह करोड़ से ज़्यादा है। ए, ऑडिटर चाहे तो एडवाइस कर सकते हैं अदर केसेस में भी स्टॉक, स्टॉक audit के लिए। बी, फिर से हर उस अकाउंट का स्टॉक audit होगा जिसका फंडेड एक्सपोजर, जिसका फंडेड एक्सपोजर पंद्रह करोड़ से ज़्यादा है। ए, बी, ऑडिटर चाहे तो बाकियों के केस में स्टॉक audit जो है वो सजेस्ट कर सकते हैं। देन ब्रांच को क्या करना है, स्टॉक audit रिपोर्ट लेनी है लीड बैंक से। ये कब की बात हो रही है, कंसोर्टियम की बात हो रही है। जब आपने कंसोर्टियम में लोन दिया है तो ब्रांचेस जो हैं, अगर आपका बैंक खुद का बैंक लीडर नहीं है तो आपकी जो ब्रांच है, आपके बैंक की जो ब्रांच है वो क्या करेगी, वो लीड बैंक से जो है वो स्टॉक audit रिपोर्ट जो है वो ऑब्टेन कर सकती है। सो सी पॉइंट क्या हो गया, ब्रांच कहाँ से करेगी stock audit report obtain, branch जो है वो लीड बैंक से ऑब्टेन करेगी। If, if The bank is not the leader of the consortium of the working capital. Okay, then report submitted by the stock auditor should be reviewed. जो भी स्टॉक, जो भी रिपोर्ट सबमिट होगी उसको हम लोग क्या करेंगे, review during the course of audit and special focus should be given on comments made. बहुत इंपॉर्टेंट बात, जो भी रिपोर्ट सबमिट करी है स्टॉक audit की उस पर उसको रिव्यू करना है और स्पेशल फोकस रखना है comments of the stock auditor पे, स्पेसिफिकली जो वैल्यूएशन से रिलेटेड और ड्राइंग पावर से रिलेटेड कमेंट्स करे होंगे ऑडिटर ने अगर कोई तो, राइट। तो स्टॉक audit में चार बातें, पंद्रह करोड़ से ऊपर का फंडेड एक्सपोजर है, स्टॉक audit करवाओ। ऑडिटर बाकी केसेस में भी सजेस्ट कर सकते हैं, स्टॉक audit करवाओ। स्टॉक audit रिपोर्ट आप लीड बैंक से ले सकते हैं अगर आपका बैंक लीडर नहीं है। अच्छा, जब रिपोर्ट आ जाए स्टॉक ऑडिटर की तो उसको रिव्यू करना है और साथ साथ में स्पेशल फोकस रखना है जो भी स्टॉक ऑडिटर ने कमेंट्स करे होंगे वैल्यूएशन पे और कैलकुलेशन ऑफ ड्राइंग पावर पे। खत्म, राइट। ये लीजिए, ये हमारा स्टॉक audit वाली बात यहाँ पे खत्म हो गई। अब हमारे पास ड्राइंग पावर के बाद हम लोग थोड़ा सा उल्टा चलेंगे और भाई साहब क्या करने की कोशिश करेंगे, audit ऑफ एडवांसेस को कवर करेंगे अपने लिए। आ जाओ। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको दिखा भी देता हूँ जो बात मैं आपसे कह रहा था। ये है आपका mock test paper two institute of chartered accountants of India का। इसमें अगर आप लोग आएंगे और क्वेश्चन नंबर सिक्स का बी देखेंगे, बेसिकली आंसर देखेंगे, तो वो कंप्यूटेशन ऑफ ड्राइंग पावर पे ही आया हुआ है, उसमें यही चार पॉइंट लिखे हुए हैं। और स्टॉक audit में अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इन्होंने यहाँ पे पंद्रह करोड़ रुपए लिखा हुआ है। मैंने सच बताऊं तो मुझे पंद्रह करोड़ पाँच करोड़ दोनों ही लिमिट सही नहीं लगती। अब सवाल ये है कि एग्जाम में क्या लिख के आए, तो मैं तो लेटेस्ट मॉक टेस्ट पेपर के हिसाब से जाना चाहूँगा और पंद्रह करोड़ लिखवाना चाहूँगा। ओके, अब बात करते हैं audit ऑफ एडवांसेस की। चलिए जी, अब हम लोग बात करते हैं audit ऑफ एडवांसेस की। देखिए, पहले पुरानी वाली बात है, एडवांसेस जो है वो मेजर पार्ट है। बहुत सारे तरह के बोरोवर्स हो सकते हैं जिन्होंने बहुत सारे वैरायटी के क्या ले रखे हो सकते हैं, लोन्स ले रखे हो सकते हैं। बेसिकली बैंक ने उनको बहुत सारे तरह के एडवांसेस दे रखे हो सकते हैं, राइट। एडवांसेस मेजर पार्ट है, बहुत सारे कस्टमर हैं, बहुत सारे वैरायटी के एडवांसेस होते हैं। अब audit ऑफ एडवांसेस में किन बातों पर अपने ध्यान रखें, नौ के नौ पॉइंट्स आपको याद करा दूंगा। एडवांसेस अगर देखा जाए तो बैंक के लिए क्या है, बैंक के लिए वो एसेट साइड पे आने वाली चीज़ है, और एसेट साइड पे आने वाली चीज़ है मतलब अकाउंट बैलेंस है। अकाउंट बैलेंस के लिए ऑडिटर क्या चेक करता है, E R C V, E R C V. देख लो बेटा, अगर कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग है तो तुम्हें कोई नहीं हिला सकता। E R C V number one कि भाई साहब वो एक्चुअली एग्जिस्ट करते हैं कि नहीं करते हैं, राइट, बैंक के नाम पे है कि नहीं, राइट्स एंड ऑब्लिगेशन, कोई अनरिकॉर्डेड तो नहीं रह गया, कंप्लीटनेस, वैल्यूएशन प्रॉपर है या नहीं है। Come on, stated basis of valuation of advances appropriate and properly applied and that recoverability of advances recognise in their valuation. E R C V हो गया। ई आर सी वी के बाद भाई साहब डॉक्यूमेंटेशन, हर एडवांस के रिलेटेड जो भी डॉक्यूमेंटेशन है, चाहे वो लोन डॉक्यूमेंटेशन हो या और किसी तरह के कागज हो, वो पूरे होने चाहिए। देन उसके बाद अप्रोप्रिएट प्रोविजन बनाना है as per the RBI norms, accounting standard and generally accepted accounting principle. बताओ एडवांस का एडवांस का टॉपिक आए Bank Audit में और अप्रोप्रिएट प्रोविजन ना आए, कैसी कैसी बातें करते हो। तो E R C V, documentation, provisions. उसके बाद जरा देखिए प्रेजेंटेशन एंड डिस्क्लोजर, मैंने आपको कितनी बार सिखाया प्रेजेंटेशन एंड डिस्क्लोजर ICAI ने अलग कैटेगरी बना रखी है, नहीं तो भाई साहब वैसे तो प्रेजेंटेशन डिस्क्लोजर अपने आप में अकाउंट बैलेंस और ट्रांजैक्शन में एक असेशन होती है।
है ना। तो प्रेजेंटेशन एंड डिस्क्लोजर, आईसी और एनालिटिकल प्रोसीजर खत्म, नौ पॉइंट्स खत्म कर दिए। E R C V documentation provision, छह तो यही हो गए, छह तो यही हो गए। उसका presentation, disclosure, internal control, analytical procedure. चलो बेटा आगे चलते हैं। अब उसके बाद ये है कुछ ज़बरदस्ती की बातें। देखिए ये पॉइंट्स आपने मेरे साथ पहले भी पढ़े हुए हैं। सब्सटैंटिव प्रोसीजर के लिए हम लोग सारे लार्ज एडवांसेस को सेलेक्ट कर लेंगे और बाकी सबको सैम्पलिंग बेसिस पे चेक करने वाले हैं, राइट। लेकिन अगर कोई प्रॉब्लम अकाउंट है तो हम लोग उसको डिटेल में चेक करने वाले हैं, unless the amount is insignificant. ये सेम लाइन हम लोग पहले पढ़ चुके हैं, राइट। और ऐसे एडवांसेस जो ड्यूरिंग द ईयर सैंक्शन हुए हैं, जिस पर एडवर्स कमेंट कर दिया है आरबीआई ने, कॉन्करेंट ऑडिटर ने, बैंक की इंटरनल इंस्पेक्शन टीम ने, उनको हम लोग डिटेल में जो है वो चेक करने वाले हैं। लीजिए अब auditor sufficient appropriate audit evidence कैसे ऑब्टेन कर सकता है? स्टडी और इवैल्यूएट करेगा वो इंटरनल कंट्रोल को और ये वाले प्रोसीजर जो है वो लगाएगा। पहली बात, रिकॉर्डेड अमाउंट्स को मेरे हिसाब से ज़बरदस्ती का टॉपिक है, क्वेश्चन बैंक में देख लीजिएगा, जिस क्वेश्चन में ये आंसर लिखा हो लिख के आ जाइएगा। अदरवाइज हमने audit ऑफ एडवांस के जो ये सारे पॉइंट्स हैं यहाँ पे अच्छे से कवर कर लिए हैं, बट कोई बात नहीं। तो अगर ऑडिटर को sufficient appropriate audit evidence obtain करना है तो वो आईसी को इवैल्यूएट करेगा और ये सारी एक्टिविटीज़ करेगा। अब ये सारी एक्टिविटीज़ कौन कौन सी एक्टिविटीज़ हैं? जितने भी अमाउंट्स रिकॉर्डेड है उनकी वैलिडिटी को चेक करेगा, डॉक्यूमेंटेशन को चेक करेगा, right, operation of account check करेगा। तो इसको ऐसे पकड़िए आप लोग, अमाउंट मैं आपके लिए मार्क कर देता हूँ, इधर लीजिए, ये लीजिए, अमाउंट, डॉक्यूमेंटेशन, ऑपरेशन। हाँ जी, अमाउंट, डॉक्यूमेंटेशन, ऑपरेशन। फिर उसके बाद सिक्योरिटी, सिक्योरिटी की एग्जिस्टेंस, एनफोर्सेबिलिटी, यानी हमारे पास कितना हक है उस सिक्योरिटी से पैसा निकालने का, और उसकी वैल्यूएशन। ए डी ओ एस, आजकल गाड़ियों में आ रहा है अडास, हम लगा रहे हैं अडोस, बैंक, बैंक के लिए सफिशिएंट अप्रोप्रिएट audit के लिए लगा रहे हैं अडोस। और साथ साथ में देखना है भाई आरबीआई के norms and finally analytical procedure. Completely जबरदस्ती का टॉपिक जिसे बोलते हैं वो है, बट याद रखिएगा auditor sufficient appropriate audit evidence कैसे इकट्ठे कर सकता है, इंटरनल कंट्रोल को इवैल्यूएट करके। अडोस, अडोस सिस्टम से वो आरबीआई जाएगा जहां वो एनालिटिकल प्रोसेस लगाएगा। अडोस क्या है? अडोस में सबसे पहले आगे आपका अमाउंट, फिर आगे डॉक्यूमेंटेशन, फिर आगे ऑपरेशन, फिर आगे सिक्योरिटी, फिर आरबीआई और फिर आपका एनालिटिकल प्रोसीजर। जय माता दी, आ जाओ जी। अब बात करते हैं जो एडवांसेस के ऊपर इंटरनल कंट्रोल है, हम लोग उसे कैसे जो है वो इवैल्यूएट करने वाले हैं। अच्छा मुझे बताइए, हम लोग एडवांसेस के ऊपर के इंटरनल कंट्रोल को इवैल्यूएट करके करेंगे क्या? अरे भाई हम लोग अपना एनईटी और सब्सटैंटिव प्रोसीजर डिसाइड कर लेंगे। ये देखिए जरा, the auditor should examine efficacy, efficiency बोल लीजिए, एफिकेसी बोल लीजिए, जो मर्जी बोल लीजिए, लेकिन पढ़ लीजिए। Okay, efficacy of internal control हम लोग अगर पता लगा लें तो हम एनईटी ऑफ सब्सटैंटिव प्रोसीजर जो है पता लगा सकते हैं। इंटरनल कंट्रोल के अंदर क्या क्या चीज़ें आती हैं, बहुत आसान है, बहुत आसान है। सी डी सी एस, मेरे साथ बोल लो, C D C S, credit worthiness and sanction का इंटरनल कंट्रोल चेक करेंगे कि भाई लोन देने से पहले क्रेडिट वर्दीनेस चेक होती है कि नहीं, और जितने भी लोन दिए जा रहे हैं वो अप्रोप्रिएटली अप्रूव्ड हैं, सैंक्शन है या नहीं। देन सी डी डी बोले तो डॉक्यूमेंट्स, सारे नेसेसरी डॉक्यूमेंट्स जो हमारे पास होने चाहिए, जिस भी पार्टी को हम लोग एडवांस दे रहे हैं उससे जो भी रिलेवेंट डॉक्यूमेंट्स बनते हैं हमारे पास होने चाहिए। कंप्लाइंस, कंप्लाइंस में क्या है कि भाई जो टर्म्स थे, जिस टर्म्स पे लोन दिया गया था वो कंप्लाई हो रहे हैं, और end fund, end use of fund जो है वो भी वही हो रहा है जो हमसे सैंक्शन लेटर में हमने लिखा था। तो C D C S, credit worthiness, documents, compliance, sufficient margin, चार तो याद हो ही जाते हैं। सी डी सी एस, एक एस नहीं, एस एस सी, वाह, C D C S S S C, कितने सारे याद हो गए, C D C S S S C, right. तो पहले सी, सबसे पहले सी हमारे पास क्या था, credit worthiness and sanction, documents, compliance, उसके बाद आ गया सफिशिएंट मार्जिन। फिर एस एस और सिक्योरिटी ओनरशिप, तो बहुत सिंपल सी बात है भाई, अगर सिक्योरिटी आपको दी थी शेयर, डिबेंचर या और किसी इंस्ट्रूमेंट के फॉर्म में, तो उसकी ओनरशिप जो है बैंक के नाम पे ट्रांसफर हो जानी चाहिए। और साथ साथ में याद रखना है कि भाई साहब उससे रिलेटेड जो डॉक्यूमेंट है वो भी बैंक अच्छे से रिटेन करके रखे। सिक्योरिटी ओनरशिप, सिक्योरिटी रजिस्ट्रेशन, अगर ऐसी सिक्योरिटी थी, अगर ऐसी सिक्योरिटी थी मित्रों दोस्तों भाइयों बहनों जिसका रजिस्ट्रेशन होना था तो बैंक के नाम पर रजिस्टर्ड होनी चाहिए, या फिर बैंक के पास वो डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए जिससे बैंक को टाइटल मिल जाए। Content of the package, S S C, तो एस एस सी अगर आप ध्यान से याद करें, एस एस सी ये सारे ही सिक्योरिटी से रिलेटेड हैं। एक था हमारा सिक्योरिटी का रजिस्ट्रेशन, एक था हमारा सिक्योरिटी की ओनरशिप, एक था रजिस्ट्रेशन, एक था कंटेंट ऑफ द पैकेज। अब ये कंटेंट ऑफ द पैकेज का क्या मतलब है, देखिए बैंक को गुड्स हाइपोथिकेट किए गए, वो बॉक्स के अंदर थे, तो भैया बॉक्स जो है वो खोल के चेक कर लेना चाहिए at the time of receipt, और गोडाउन्स जो है वो बैंक का ब्रांच का रिस्पॉन्सिबल ऑफिसर भी विजिट करता रहे in addition to the inspector of the bank. Okay, S S C, C D C S, S S C और एस एस सी वाला क्या है बेटा, एस एस सी वाला सिक्योरिटी, सिक्योरिटी और content of the package, security ownership, security registration, content of the package. C D C S क्या है, क्रेडिट वर्दीनेस, डॉक्यूमेंटेशन, कंप्लाइंस और आपका सफिशिएंट मार्जिन। ओके, अच्छा जी, देन इसके बाद हमारे पास ड्राइंग पावर रजिस्टर है। ड्राइंग पावर रजिस्टर मेंटेन होना चाहिए, हर मंथ अपडेट होना चाहिए with the recorded to the record to record the value of the securities hypothecated, right. तो हर महीने उसको हमने अपडेट करना है and it should be checked by the officer. Then आपके जो अकाउंट्स हैं वो ड्राइंग पावर सैंक्शन लिमिट दोनों में होने चाहिए। जो अब ये सारे पुराने पड़े हुए पॉइंट है ड्राइंग पावर में आपको रिवाइज करा दिए थे। अगर कोई भी अकाउंट एक्सीड करता है सैंक्शन लिमिट या ड्राइंग पावर से तो या वो अदरवाइज इरेगुलर है तो it should be brought to the notice of the controlling authority on a regular basis. Then review operation of each advance. Operation of each, each advance should be reviewed at least once a year and more frequent intervals in case of large advances. That's it. That's it मित्रों, दोस्तों, भाइयों, बहनों, ये हमारा एडवांस का इंटरनल कंट्रोल कंप्लीट हो गया। एक बार दोबारा रिपीट करा देता हूँ। सी डी सी एस, तो क्रेडिट वर्दीनेस था, डॉक्यूमेंटेशन था, कंप्लाइंस था, सफिशिएंट मार्जिन था। S S C, security ownership, security registration और कंटेंट्स ऑफ द पैकेज. उसके बाद तो कुछ बचा ही नहीं है बेटा। उसके बाद तो बस drawing power limit irregular account review, इसको आप ऐसे ही याद रखना नाम से, drawing power limit irregular account review, drawing power register maintain रहना चाहिए, अपडेटेड रहना चाहिए, अकाउंट्स लिमिट में रहने चाहिए, इरेगुलर अकाउंट्स जो है वो रेगुलर बेसिस पे रिपोर्ट होने चाहिए, और हर एडवांस का ऑपरेशन साल में एक बार तो रिव्यू करना ही है, और अगर बड़े एडवांसेस हैं तो उसका इंटरवल हम लोग बढ़ा भी सकते हैं। ओके, चलो अब हमारे नेक्स्ट टॉपिक्स क्या होने वाले हैं। अब हम लोग बात करेंगे ड्राइंग पावर की बात हमारी हो गई है, अब चलेंगे ऑडिट ऑफ रेवेन्यू पे सीधा।
पहाड़ों में, आओ ले चलूं तुम्हें। आइए अब जल्दी से हम लोग करते हैं audit ऑफ रेवेन्यू आइटम्स, यानी कि इनकम का audit. बहुत आसान है, जो इंपॉर्टेंट पार्ट होगा मैं मार्क करा दूंगा आपको। सबसे पहले तो ये देख लीजिए कि बैंक की इनकम में जो है वो इंक्लूड क्या-क्या होता है। तो सबसे ऑब्वियसली सबसे पहली चीज़ बैंक कमाता है इंटरेस्ट। इंटरेस्ट अपने एडवांसेस पे, बिल्स पे, ऑब्वियसली डिस्काउंट के नाम से, इन्वेस्टमेंट पे इंटरेस्ट, जो उसके बैलेंस है आरबीआई के साथ या और इंटर बैंक फंड्स जो उसके पास पड़े हैं, ये सारी चीज़ों से वो कमाता है इंटरेस्ट। अभी तक कुछ याद करने वाला नहीं, बस बैंक को इंटरेस्ट की इनकम बहुत मोटी होती है और इन सोर्सेज से होती है। और साथ-साथ में और क्या हो सकता है, अदर इनकम। और अदर इनकम में क्या है ज़रा देख लेते हैं। अदर इनकम में हमारे पास आ जाएगा कमीशन एक्सचेंज ब्रोकरेज। अब कमीशन एक्सचेंज ब्रोकरेज में एक बार आप लोग बस रीड कर लीजिए क्या है। मैं आपको एक दो आइटम पढ़ा के दिखाता हूँ, जैसे कि mobile banking fees, rent of letting out of lockers, right, fee on insurance referral, commission on referral of mutual fund clients. ये बेसिक आइडिया है कि भाई ठीक है, बैंक इस तरीके से भी जो है वो पैसे कमाता है। एक बार मैं आपको ICAI का स्टडी मैट भी दिखा देता हूँ जल्दी से कि इन्होंने इस चीज़ को कैसे लिखा हुआ है। देखिए यहाँ पे इंटरेस्ट अर्न बता दिया, यहाँ पे अदर इनकम बता दी और पूरी अदर इनकम की जो है वो लिस्ट बनाते हुए चले गए। अदर इनकम की लिस्ट को आप एक बार रीड कर लेंगे तो बहुत है, और इसमें आपको ज़्यादा दिमाग जो है वो लगाने की ज़रूरत नहीं है बिल्कुल भी। दो तीन मैंने रीड कर दी हैं, एक दो और रीड कर देता हूँ, जैसे कि लोन प्रोसेसिंग या सिंडिकेशन फीस, वो किसी का लोन जो है अप्रूव करा रहे हैं, इंश्योरेंस वाला मैंने पहले ही रीड कर दिया था। उसके बाद आपके पास हो सकता है profit on exchange transaction, income earned by way of dividend etcetera. तो एक बेसिक आइडिया ले लिए, ठीक है, बैंक की ये इनकम होती है। अब ऑडिटर की अप्रोच क्या होनी चाहिए, बहुत ध्यान से देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूँ। सबसे पहली लाइन में तो बच्चों आप लोगों का दिल आ जाना चाहिए मेरे ऊपर, सच बता रहा हूँ मेरे ऊपर। You should fall in love with me. क्यों? याद करो बच्चों, आपको मैंने कितने अच्छे से पढ़ा रखा है भाई। हम लोग इनकम की इनकम की ऑडिटिंग करने जा रहे हैं। अब वो बैंक हो चाहे भाई साहब दुनिया का कोई भी किसी भी तरह की एंटिटी हो, इनकम यानी कि हमारे लिए ये क्या है, हमारे लिए ये एक तरीके से ट्रांजैक्शन है। और जब ट्रांजैक्शन है तो ट्रांजैक्शन की जब हम ऑडिटिंग करते हैं तो हम लोग क्या चेक करेंगे, O C A C C, O C A C C. अगर आप इस तरह से नहीं पढ़ रहे हैं तो आप गड़बड़ में हैं, क्योंकि अगर आपने इस तरीके से नहीं पढ़ा ना, इसका मतलब आपने इस पॉइंट का रट्टा मारा हुआ है, और रट्टा मारने से कुछ होना नहीं है। आप याद रखो भाई साहब, ऑडिटर का सबसे बड़ा कंसर्न होगा नंबर वन कि भाई साहब अकरेंस सही हुई या नहीं हुई, took place, took place and pertained to the bank, इन दोनों से अकरेंस चेक होती है। तो हर इनकम के लिए ऑडिटर ये चेक करेगा कि भैया एक्चुअली में ये इनकम हुई भी है और ये बैंक की ही हुई है। दूसरी चीज़, रेलेवेंट पीरियड की है या नहीं, यानी जिस पीरियड का audit हो रहा है उसकी है या नहीं, कट ऑफ की असर्शन यहाँ पे चेक हो गई। तीसरी चीज़, कोई अनरिकॉर्डेड इनकम तो नहीं है या अनरिकॉर्डेड इनकम नहीं होनी चाहिए, कंप्लीटनेस चेक हो गई। चौथी चीज़, appropriate amount, that is accuracy. और पांचवी चीज़ की अगर मैं बात करता हूँ तो मैंने खुद ही लिख दी, and in correct account, that is classification. तो ओ सी ए सी सी सबसे बड़ा कंसर्न होगा ऑडिटर का अपनी बैंक के audit की, बैंक के इनकम की audit करते समय। अब बच्चों ये जितने भी पॉइंटर्स यहाँ पे लिखे ना, चिंता मत करो, मैं सब रिवाइज कराऊंगा, लेकिन ये एग्जाम में कैसे आएंगे, मुझे ऐसा लगता है एमसीक्यू या करेक्ट इनकरेक्ट की फॉर्मेट में आ सकते हैं। इसमें से एक आधा टॉपिक ऐसा है जिसमें आपको जो है वो डिटेल में पूछ सकते हैं, वो हम डिटेल में भी कर लेंगे। तो आइए ज़रा जल्दी से देखते हैं यहाँ पे कौन कौन से टॉपिक हैं। सबसे पहले सबसे पहले ज़रा इधर देखिए कि भाई आरबीआई की क्या डायरेक्शन है एक्रूअल और रिसिप्ट बेसिस को लेके। बहुत सिंपल सी बात है, अगर आपकी कोई भी ऐसी इनकम है जो one percent of the total income से एक्सीड करती है ग्रॉस बेसिस पे, या फिर नेट बेसिस पे one percent of the net profit को एक्सीड करती है नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्सेस को, तो बेसिकली कोई भी इनकम जो वन परसेंट एक्सीड करती है ग्रॉस बेसिस पे हम टोटल इनकम का वन परसेंट देखेंगे, नेट बेसिस पे हम प्रॉफिट बिफोर टैक्सेस का वन परसेंट देखेंगे। तो हमने उस इनकम को जो है वो रिकग्नाइज करना है कैसे, on the on the basis of accrual. बाकी जो इनकम है वो रिसीव्ड के बेसिस पे भी बैंक रिकग्नाइज कर सकता है और ऑडिटर इस बात को लेकर क्वालिफाई नहीं करेगा। अब देखिए इसमें से आपसे करेक्ट इनकरेक्ट या फिर एमसीक्यू बना के पूछ सकते हैं, तो इसलिए ये बातें आपको पढ़ाना ज़रूरी है। एनपीए की अगर मैं बात करता हूँ तो एनपीए पे आपको कोई भी इनकम जो है वो ऐसे रिकग्नाइज नहीं करनी है जब तक वो रियलाइज ना हो जाए, और ये गवर्नमेंट गारंटेड अकाउंट्स पे भी एप्लीकेबल है। अगेन गाइस ये छोटी छोटी इंपॉर्टेंट बातें हैं जो आपसे एमसीक्यू या करेक्ट इनकरेक्ट के फॉर्म में पूछ लेंगे। Now advance against security, advance against security के केस में क्या करना है, हम इनकी इनकम को तभी हम लोग अकाउंट करेंगे, हम इनकी इनकम को तभी रिकग्नाइज करेंगे जब सर एडिक्वेट मार्जिन जो है वो अवेलेबल है अकाउंट्स में। और एडवांस अगेंस्ट सिक्योरिटी मतलब आपके पास कोई टर्म डिपॉजिट यानी फिक्स डिपॉजिट है, आपने किसी के एनएससी लेके उसको लोन दिया है बैंक ने, इंदिरा विकास पत्र के अगेंस्ट के साथ किसान विकास पत्र के अगेंस्ट, लाइफ पॉलिसीज़ के अगेंस्ट अगर आपने लोन दिया है तो याद रखिए आपकी इनकम तभी रिकग्नाइज होगी जब आपके पास एडिक्वेट मार्जिन जो है वो अवेलेबल है। ये सारी बातें बच्चों करेक्ट इनकरेक्ट एमसीक्यू के लिए इंपॉर्टेंट है। Now coming to bills purchase. Bills purchase के इनकम के केस में अपने बस एक बात ध्यान रखनी है, जितने भी बिल्स परचेज आउटस्टैंडिंग है at the close of the year, ये आपका ईयर, यहाँ पे आपके पास जितने भी बिल्स परचेज आउटस्टैंडिंग है उनके इंटरेस्ट को आपने प्रॉपरली डिवाइड करना है, प्रॉपरली प्रोपोर्शनेट करना है हर अकाउंटिंग पीरियड के अंदर। अब एक बात और याद रखिएगा, जो इंटरेस्ट कंपोनेंट है, जो इंटरेस्ट कंपोनेंट है जो बैंक बेसिकली दे रहा है ऑन रीडिस्काउंट ऑफ बिल दूसरे बैंक्स को या दूसरे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को, हमने उसे नेट ऑफ नहीं करना है, is not to be netted off from the discount earn on bills discounted. यानी कि आप अपनी इनकम पहले प्रॉपर दिखाएंगे और उसके बाद उसे एक्सपेंस को अलग से लिखेंगे, आप नेट ऑफ करके जो है उसे नहीं दिखाएंगे। आइए अब बात करते हैं बिल्स फॉर कलेक्शन की। अब बिल्स फॉर कलेक्शन को लेकर इन्होंने क्या बात बोली है, इन्होंने बहुत सिंपल सी बात बोली कि भैया ऑडिटर को ये देखना चाहिए कि हम पार्टी को क्रेडिट कब करते हैं। मान लो ये बैंक है, बैंक को ए ने अपना बिल दिया कलेक्शन के लिए, तो बैंक ए को कब क्रेडिट करता है, ऑडिटर को जो है वो प्रोसीजर को एग्जामिन करना चाहिए। जनरली स्पीकिंग क्या होता है कि जब बिल एक्चुअली में कलेक्ट हो जाता है तभी जो है हम लोग उसको क्रेडिट करते हैं, राइट। और commission of the branch becomes due only when the bill has been collected. अब देखिए इसमें से क्या पूछ लेंगे आपसे, वो इसमें से क्या पूछ क्या लेंगे, मैक्सिमम टू मैक्सिमम मित्रों आपसे वो पूछ सकते हैं कि बता दो कि भाई जनरली स्पीकिंग हम पार्टी को क्रेडिट कब करते हैं, तो आप बोलोगे साहब तभी करते हैं जब जो है एक्चुअल कलेक्शन हो जाती है। बैंक अपनी कमीशन कब रिकग्नाइज करता है, तभी करते हैं जब भाई साहब बिल एक्चुअली कलेक्ट हो जाता है। अब इसमें एमसीक्यू ही बन सकता है या ज़्यादा से ज़्यादा करेक्ट इनकरेक्ट बन सकता है और कुछ नहीं बन सकता है। चलिए हाँ, अगर इनको कंबाइन करके अगर इनको कंबाइन करके बोले कि बताओ भाई ऑडिटर जो है बैंक की इन वा-, इस वाले इनकम के पार्ट में क्या-क्या चीज़ें ध्यान रखेगा, तो आपको बस ये एक हेडिंग, ये इसका पॉइंट, दूसरी हेडिंग इसका पॉइंट, तीसरी हेडिंग इसका पॉइंट, ये लिख के जो है वो आने पड़ेंगे, राइट। आइए आगे बढ़ते हैं इसी के साथ बच्चों, और नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं अपना, रीस्केड्यूलिंग ऑफ आउटस्टैंडिंग डेट्स डेट्स। अच्छा जी, रीस्केड्यूलिंग क्या होता है भाई साहब? आपने किसी को लोन दिया था, वो पुराना लोन जो है रीपे नहीं कर पा रहा है, आपने उसका लोन अब क्या कर दिया है, रीस्केड्यूल कर दिया है। अब यहाँ पे आपको सिंपल से एक बात याद रखनी है कि भाई साहब जो भी आपका डेट जो है वो रीस्केड्यूल हुआ है, उससे जो आपने फीस और कमीशन अर्न करी है वो आप over the period of time, जो भी मान लीजिए आपने जो है रीनेगोसिएशन जो है वो करी थी दो साल की, तीन साल की, चार साल की, तो आपने उसे over a period of time recognise करना। और मैं यहाँ पे एक बात बता दूं, मैं इसमें से कुछ बातों से अग्री नहीं करता हूँ, लेकिन फिर भी भाई चुपचाप से पढ़ा रहा हूँ क्योंकि ICAI के स्टडी मैट में लिखा है और जो ICAI के स्टडी मैट में लिखा है वही आपके जो है सजेस्टेड आंसर्स में लिखा आएगा, उसी के बेसिस पे आपकी मार्किंग स्कीम बनेगी और उसी के बेसिस पे आपका पेपर चेक होगा। तो कभी कभी खून का घूट जो है ना वो पीना पड़ता है, तो चलो पी लेते हैं भाई साहब। तो याद रखिए फीस और कमीशन जो आपका रीनेगोशिएटेड डेट्स हैं उसके उनको आप कैसे रिकग्नाइज करेंगे, over the period of time covered by the covered by the renegotiated और री स्केड्यूल एक्सटेंशन ऑफ क्रेडिट, यानी कि जिस टाइम के लिए वो रीस्केड्यूल हुए हैं उस टाइम तक आप लोग आराम से रिकग्नाइज करेंगे। इसके लिए हम क्या करेंगे, जो इंटरेस्ट अर्न किया है, कायदे से यहाँ पे इंटरेस्ट भी होना चाहिए था, लेकिन मुझे लगता है ICAI ने नहीं लिखा है। अगर आप देखेंगे यहाँ पे तो यहाँ पे आई इंटरेस्ट नहीं लिखा है। एनीवेज, तो जो इंटरेस्ट है उसको हम टेस्ट चेक कर लेंगे। रीनेगोशिएटेड वाला जो जो रीनेगोशिएटेड वाले डेट्स हैं उसके इंटरेस्ट को हम लोग टेस्ट चेक कर लेंगे कि वो कैसे रिकग्नाइज हो रहा है। जो रीनेगोशिएटेड वाले डेट्स हैं उस पर जो फीस एंड कमीशन है उसको हम लोग टेस्ट चेक कर लेंगे, यानी सैम्पलिंग बेसिस पे चेक कर लेंगे कि भाई ये जो है कैसे रिकग्नाइज हो रहा है, राइट। तो रीनेगोशिएटिंग में रीनेगोशिएबल जो रीनेगोशिएशन हुई है बेसिकली आउटस्टैंडिंग डेट की, उसमें इतना ही पॉइंट। अब आते हैं एक इंपॉर्टेंट पॉइंट पे और वो है रिवर्सल ऑफ इनकम। इसे मार्क कर लो भाई साहब, इंपॉर्टेंट एग्जाम के लिए। ये आपसे एक तीन या चार नंबर के क्वेश्चन के फॉर्म में भी पूछा जा सकता है। पहले एक बार यहाँ तक की सारी बातें आपको रिवाइज करा दूँ तो देखिए हमारी इनकम को लेकर क्या अप्रोच होने वाली है। सबसे पहले तो हम लोग इनकम को लेकर ये अप्रोच रखेंगे कि भाई साहब हम लोग अपनी सारी असर्शंस को कंसर्न में रखते हुए चेकिंग करेंगे, यानी ओ सी ए सी सी अकरेंस देखेंगे कि भाई साहब एक्चुअली में वो ट्रांजेक्शन हुई है नहीं हुई है, हुई है तो बैंक की है या नहीं है। उसके बाद हम लोग कंप्लीटनेस देखेंगे कि कोई भी अनरिकॉर्डेड इनकम नहीं होनी चाहिए। फिर हम लोग जो है एक्यूरेसी देखेंगे, यानी कि अप्रोप्रिएट अमाउंट पे रिपोर्ट रिपोर्ट हुई है या नहीं हुई है। फिर उसके बाद हम लोग जो है कट ऑफ देखेंगे, यानी कि रिलेवेंट पीरियड में रिकॉर्ड हुई है नहीं हुई है। और फिर उसके बाद हम लोग देखेंगे करेक्ट अकाउंट, यानी कि हम लोग देखने वाले हैं क्लासिफिकेशन प्रॉपरली हुई है या नहीं हुई है। उसके बाद हम लोगों ने ध्यान रखना है कि भाई साहब आरबीआई ने गाइडलाइन दे रखी है और गाइडलाइन क्या है कि कोई भी इनकम अगर ग्रॉस बेसिस पे वन परसेंट एक्सीड करती है टोटल टोटल इनकम की, या फिर नेट बेसिस पे वन परसेंट से एक्सीड करती है नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्सेस की, तो उसे हमने एक्रूअल बेसिस पे रिकग्नाइज कर लेना है। बाकी सारी इनकम को रिसीविंग बेसिस पे भी रिकग्नाइज किया जा सकता है और उसके उस, उसकी वजह से ऑडिटर जो है वो एनपीए, ऑडिटर जो है वो आपका रिपोर्ट जो है क्वालिफाई नहीं करेगा। एनपीए की अगर बात करता हूं तो याद रखिए एनपीए पे इनकम तब तक रिकॉग्नाइज नहीं होती जब तक वो एक्चुअली रियलाइज ना हो जाए, चाहे वो गवर्नमेंट गारंटेड अकाउंट ही क्यों ना हो। एडवांस अगेंस्ट सिक्योरिटी की बात करता हूं, जहां पे अपने पॉलिसी के अगेंस्ट, एफडी के अगेंस्ट, एनएससी के अगेंस्ट, आईवीपी के अगेंस्ट या फिर केवीपी के अगेंस्ट आपने कोई लोन ले रखा है, यानी बैंक ने लोन दे रखा है, तो तभी इनकम रिकॉग्नाइज हो सकती है जब एडिक्वेट मार्जिन हो, यानी एडिक्वेट मार्जिन नहीं होगा तो इनकम रिकॉग्नाइज नहीं होगी। बिल्स परचेज की अगर बात करता हूँ तो बिल्स परचेज जो हमारे आउटस्टैंडिंग है at the close of the year, उसका जो हमारी इनकम बनती है वो अप्रोप्रिएटली हमें जो है वो डिवाइड कर देनी चाहिए बिटवीन डिफरेंट ईयर्स। इंटरेस्ट की अगर मैं इस पर बात करता हूँ तो इंटरेस्ट कंपोनेंट जो हम पे करते हैं किसी और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को रीडिस्काउंटिंग के लिए, हमें वो नेट ऑफ करके नहीं दिखाना चाहिए, हमें अपनी ग्रॉस इनकम दिखानी चाहिए। बैंक्स की बात कर रहा हूँ। बिल्स फॉर कलेक्शन की बात करता हूँ तो बहुत सिंपल है, बिल्स फॉर कलेक्शन पे तो ये देखना है कि भाई साहब procedure of crediting the party क्या है। जनरली स्पीकिंग हम लोग पार्टी के अकाउंट को तभी क्रेडिट करते हैं जब बिल एक्चुअली में कलेक्ट हो जाए। हम लोगों को अपनी इनकम भी तभी रिकॉग्नाइज करनी चाहिए जब बिल एक्चुअली में कलेक्ट हो जाए। आ जाओ, इसके बाद चलते हैं आगे। देन रीस्केड्यूलिंग ऑफ डेट पे हमने चर्चा करी ली कि भाई साहब अगर आपने डेट्स की रीस्केड्यूलिंग करी है तो उसकी जो इनकम है वो हम लोग एकदम से रिकॉग्नाइज नहीं कर लेंगे, वो हम लोग रिकॉग्नाइज करेंगे over a period of time covered by the renegotiated और rescheduled extension of credit. Okay, इसमें हम लोग कुछ इंटरेस्ट को, कुछ इंटरेस्ट के आइटम्स को उठा के टेस्ट चेक कर लेंगे और बाकी जो फीस कमीशन वगैरह हमने कमाई है डिफरेंट डिफरेंट रीनेगोशिएशन से उसको हम लोग टेस्ट चेक कर लेंगे। देन हम आ गए हैं सर इंपॉर्टेंट टॉपिक पे, और वो क्या है, वो है रिवर्सल ऑफ इनकम। और रिवर्सल ऑफ इनकम में क्या है, बहुत ध्यान से पढ़िएगा। सो बहुत सिंपल सी बात है रिवर्सल में। देखिए अगर कोई आपका एडवांस जो है इंक्लूडिंग बिल परचेज वो एनपीए बन जाता है at the close of any year, तो आपने ध्यान रखना है कि जो भी आपने उसका इंटरेस्ट एक्रू किया था और क्रेडिट कर दिया था इनकम अकाउंट में, उसको आपको रिवर्स करना पड़ेगा। Very important, very important, very important. अगर आपका कोई भी अकाउंट एनपीए बन जाता है at the close of any year, तो आपने उसका कोई भी इंटरेस्ट जो है आपने अगर एक्रू करके अपने पी एंड एल में डाल दिया था, अर्न करके आपने उसको वहाँ पे दिखा दिया था, क्रेडिट कर दिया था, एक्रू हो गया था और आपने क्रेडिट कर दिया था, तो आपको वो रिवर्स करना पड़ेगा किसी भी हाल में, राइट। और याद रखिएगा रिवर्सल कब हो रहा है, ऑब्वियसली जब वो रियलाइज नहीं हुआ और एक गवर्नमेंट गारंटेड अकाउंट पे भी लगेगा। पहली लाइन आप यही लिख के आएंगे रिवर्सल ऑफ इनकम को लेके कि कोई एडवांस था, एनपीए बन गया, तो आपका कोई भी इंटरेस्ट जो आपने एक्रू करा था और क्रेडिट कर लिया था और वो रियलाइज नहीं हुआ था, तो आपने उसको रिवर्स करना ही करना है। इसी के साथ अब जरा ध्यान से देखिए, आपका NPA close of any year पे हुआ तो हमने ठीक है जी पहले ही हमने सारी एडजस्टमेंट कर ली, लेकिन आपका NPA close of, close of previous year पे नहीं हुआ था, लेकिन उसके बाद, उसके बाद जो है क्या हुआ, उसके बाद वो आपका एसेट पहले क्लोज ऑफ ईयर पे एनपीए नहीं हुआ था, लेकिन उसके बाद जो है आपका एसेट एनपीए हुआ। आप ऐसा समझिए कि ये दो पीरियड हैं और इस पीरियड में आपका एसेट जो है एनपीए हुआ। अब आपने प्रीवियस पीरियड में अगर कोई इसकी इनकम एक्रू करके क्रेडिट कर रखी थी और अभी तक रियलाइज नहीं हुई थी, तो आपको उसको जो है वो राइट ऑफ करना पड़ेगा। मैं फिर से बोलता हूँ, आपका एनपीए इस इस पीरियड के अंदर हुआ और आपने उस एनपीए की कुछ इनकम पुराने पीरियड के अंदर जो है अक्रू करके क्रेडिट कर रखी थी, तो आपको वो इनकम जो है अब क्या करनी पड़ेगी, रिवर्स करनी पड़ेगी अगर वो अभी तक रियलाइज नहीं थी। और बस एक लाइन आपने और ध्यान रखनी है रिवर्सल ऑफ इनकम के केस में, और वो क्या लाइन है जरा ध्यान से सुनिएगा। वो लाइन ये है मित्रों कि ध्यान रखना है कि कहीं लार्ज डेबिट्स तो नहीं आ रहे हैं इंटरेस्ट इनकम को। बेसिकली बैंक अपनी इनकम ज़बरदस्ती बढ़ाने की कोशिश तो नहीं कर रहा, कस्टमर के अकाउंट में अनएक्सप्लेन्ड डेबिट्स तो नहीं दिख रहे, राइट। तो अनएक्सप्लेन्ड लार्ज डेबिट्स है तो ऑडिटर को ये भी चेक करना है, और साथ में ये देखना है कि भाई साहब क्या कस्टमर की तरफ से कोई कम्युनिकेशन है, pointing out the difference in interest charge and whether appropriate action has been taken in this regard. तो बेसिकली यहाँ पे ऑडिटर को ये ध्यान रखना है कि भाई ज़बरदस्ती कोई लार्ज डेबिट्स तो नहीं आ रहे हैं, मतलब कस्टमर से कुछ ज़्यादा इंटरेस्ट तो नहीं लिया जा रहा है, और कस्टमर इसको लेके अगर कोई कम्युनिकेशन करता है तो साथ साथ में क्या करना है, वो कम्युनिकेशन किया था या नहीं किया था ये पता लगाना है, और साथ में ये भी पता लगाना है कि मित्रों दोस्तों भाइयों बहनों उस कम्युनिकेशन पे अप्रोप्रिएट एक्शन क्या हुआ। चलिए आ जाइए अब बात करते हैं कि जो लीज्ड एसेट से बेसिकली अपने लीज एसेट्स हैं उस पर इनकम जो है उसको कैसे रिकग्नाइज करना है या उसको Audit कैसे बेसिकली Audit कैसे करना है। तो कुछ खास नहीं लिखा है इसमें, सेम वही बात है कि भाई साहब जो अक्रू और क्रेडिट कर दिया था आपने, आपका जो कंपोनेंट था फाइनेंस इनकम का वो आपने अक्रू और क्रेडिट कर दिया था to the income account before the asset become NPA, और वो अभी तक रियलाइज नहीं है तो उसको आपने रिवर्स कर देना, दैट्स इट. बस सेम बात जो अभी तक हम पढ़ते हैं वही यहाँ पे एप्लीकेबल है कि अगर आपको इनकम एक्रू हुई थी, आपने क्रेडिट कर दी थी, लेकिन एसेट जो है वो एनपीए बन गया है और अब वो आपको अमाउंट रियलाइज नहीं हुआ है, तो आपको भाई अब उसे क्या कर देना है, रिवर्स कर देना है। चलिए अब बात करते हैं एक और ब्लंडर की। ब्लंडर क्यों बोल रहा हूँ ऑनेस्टली भाई, इसके मैं चलो मैं कुछ नहीं बोलता, बस यही है भाई जो लिखा है वो पढ़ लेंगे, आईसीआई से लड़ाई नहीं करेंगे। टेक आउट फाइनेंस क्या होता है? टेक आउट फाइनेंस एक बड़ा लोन होता है जो आप लेते हैं एक छोटे लोन को रीपे करने के लिए। एक छोटी अवधि के छोटे लोन को रीपे करने के लिए आप एक बड़ी अवधि का लोन ले लेते हैं कम इंटरेस्ट पे, उसे बोलते हैं टेक आउट फाइनेंस। बहुत सिंपल भाषा मैंने आपको समझाने की कोशिश करी। अब यहाँ पे टेक आउट फाइनेंस पे आपने करना क्या है, टेक आउट लोन्स पे आपने करना क्या है, तो ऑडिटर ने सिर्फ यही काम करना है कि भाई साहब अगर उसे रिकॉर्ड ऑफ रिकवरी देख के पता चलता है कि अकाउंट जो है वो एनपीए क्लासीफाई हो चुका है, तो अब बैंक को उससे इनकम रिकॉग्नाइज नहीं करनी चाहिए अनलेस रियलाइज्ड। हाँ जी, अनलेस रियलाइज्ड, दैट्स इट. इसके बारे में बच्चों टेक आउट फाइनेंस के बारे में मैंने क्लास में चर्चा करी थी कि क्या दिक्कत है क्या दिक्कत नहीं है। अब एग्जाम से पहले मैं उस पर चर्चा नहीं करना चाहता। आपको सिर्फ एक बात ध्यान रखनी है एग्जाम के लिए कि अगर रिकॉर्ड ऑफ रिकवरी के बेसिस पे ये पता लगता है कि भाई साहब बैंक ने जो है इसको एनपीए घोषित कर दिया है, तो अब आपने क्या करना है, अब आपने इससे कोई भी इनकम रियल रिकग्नाइज नहीं करनी है जब तक रियलाइज ना हो जाए, दैट्स इट. बाकी ये सारी बातें सिर्फ आपको समझाने के लिए लिखी हुई हैं, आप अगर पढ़ना चाहें तो पढ़ लीजिएगा, क्लास में डिस्कशन जो हुआ था उसे याद कर लीजिएगा। लीजिए सर लीजिए, अब हम बात करेंगे किसके ऊपर, अब हम लोग बात करेंगे income recognition on partial recoveries in NPA. Again one of the most important topic as far as the topic of the audit of income is concern, तो उसको बहुत अच्छे से मेरे साथ याद रखिएगा। सबसे पहली चीज़ क्या है कि भाई साहब इंटरेस्ट रियलाइज होगा तभी हम लोग जो है उसको इनकम मानेंगे, चाहे वो पार्टली रियलाइज हो चाहे फुली रियलाइज हो, रियलाइज होना जरूरी है। और एक बात और ध्यान रखनी है कि भैया उस इंटरेस्ट की पेमेंट हमारे द्वारा दोबारा दिए गई क्रेडिट फैसिलिटी से नहीं होनी चाहिए। मतलब एक ने आपको इंटरेस्ट देना था, आपने उसे लोन दिया और फिर वो आपको इंटरेस्ट की भी रीपेमेंट कर रहा है, अरे नालायको इस वाले लोन का क्या होगा, इस वाले इंटरेस्ट का क्या होगा, इस बात का ध्यान रखना है। तो रियलाइज तभी होगा, सॉरी रिकग्नाइज तभी होगा जब रियलाइज हो जाएगा। और ये बात ध्यान रखनी है कि भाई साहब वो हमारे द्वारा दिए गई फ्रेश और एडिशनल क्रेडिट फैसिलिटी से नहीं होना चाहिए। अब सवाल उठता है कि भाई साहब जब एनपीए से पैसा रियलाइज होगा तो उसे अप्रोप्रिएट कैसे करेंगे। ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट हो सकता है, इसको प्लीज़ ध्यान में रखिएगा कि उसकी अप्रोप्रिएशन कैसे होगी। तो अगर कोई क्लियर एग्रीमेंट नहीं है बैंक और बोरोवर के बेस में, तो बैंक, बैंक और बोरोवर के बीच में, तो क्या करेंगे, बैंक को एक अकाउंटिंग पॉलिसी अपना यूज़ करनी है उसके अप्रोप्रिएशन के लिए जो इंटरेस्ट रियलाइज हो रहा है एनपीए से, और साथ साथ में साथ साथ में उसे यूनिफॉर्म और कंसिस्टेंट मैनर में लगाना है, राइट। तो अपनी कोई अकाउंटिंग पॉलिसी जो भी वो फॉलो करना चाहे कर ले, बस यूनिफॉर्मली और कंसिस्टेंट मैनर में जो है फिर वो अकाउंटिंग पॉलिसी अप्लाई होनी चाहिए। यानी कि अब सारे एनपीए से जब भी इनकम रिकवर होगी तो उसी पॉलिसी से जो है अप्रोप्रिएशन किया जाए अमाउंट रिकवर्ड का। बेसिकली अप्रोप्रिएशन क्या है कि भाई साहब आपको एनपीए ने पैसा दिया, वो प्रिंसिपल की तरफ लगाओगे या इंटरेस्ट की तरफ लगाओगे, इस पर चर्चा हो रही है। और साथ में ए एस नाइन का रेफरेंस दे दिया कि भाई साहब आप लोगों को क्या करना है, आपने इनकम तभी रिकग्नाइज करनी है जब रियलाइजेशन की क्या हो जाती है, सर्टेनिटी हो जाती है। दैट्स इट. तो ये चार लाइनें बच्चों आपको दिला सकती हैं तीन से चार नंबर, तो इसको अच्छे से याद रखें। अब बात करते हैं मेमोरेंडम अकाउंट की। मेमोरेंडम अकाउंट क्या है, देखो भाई साहब जो आपके एनपीएस हो गए हैं, कम ऑन, जो आपके एनपीएस हो गए हैं, अब आपने क्या करना है, आपने उन पर जो इंटरेस्ट चार्ज किया था और रियलाइज़ नहीं किया था, आपने उनको क्या करना था, रिवर्स करना था, राइट। और साथ साथ में आपने उनसे फर्दर जो आपका इंटरेस्ट बनता था उसने आपको, आपने उसको जो है अकाउंट फॉर नहीं करने का है, ऐसा ही होता है ना एनपीए। लेकिन फिर भी आप क्या करेंगे, ऐसे अकाउंट्स का जो इंटरेस्ट है आप उसकी रिकॉर्डिंग करते रहेंगे, continue to record such accrued interest in memorandum account. बस इतनी बात याद रखिएगा। देखिए आपका एनपीए हुआ, आपके एनपीए पे जो भी अमाउंट जो है एक्रूड था और क्रेडिट था आप उसको रिवर्स करेंगे पी एंड एल को डेबिट करके, और आगे से उसके इंटरेस्ट को आप लोग क्रेडिट करना बंद कर देंगे अपने पी एंड एल में। लेकिन फिर भी आप एक मेमोरेंडम अकाउंट खोलते हैं और आप you the bank should continue to record such accrued interest, जो एक्चुअली में वो अपने पी एंड एल में नहीं दिखा रहा, लेकिन वो उसे मेमोरेंडम अकाउंट में रिकॉर्ड करता रहेगा। और याद रखिएगा जब ग्रॉस एडवांसेस की कैलकुलेशन कर रहे होते हैं तो ये मेमोरेंडम अकाउंट वाला जो इंटरेस्ट है इसको हम लोग टेक अकाउंट फॉर नहीं करते, यानी हम उसको जो है ग्रॉस एडवांस के अंदर ऐड बेसिकली नहीं करते। अब चलते हैं आखिरी चरण में, और वो क्या है, इनकम फ्रॉम इन्वेस्टमेंट। तो लीजिए, इनकम से इन्वेस्टमेंट से आपको इंटरेस्ट इनकम हो सकती है, आपको प्रॉफिट हो सकता है, या फिर साथ साथ में आपको रीवैल्यूएशन ऑफ इन्वेस्टमेंट अगर करेंगे तो उसकी वजह से आपको प्रॉफिट या लॉस जो है वो अपना बुक करना पड़ सकता है। अब इसमें एज सच कोई ऑडिटिंग वाला पॉइंट पॉइंट ऑफ व्यू नहीं दिया ICAI ने, बस बताया है कि interest on interest income on investment कहाँ से होती है। तो बेसिकली आपके पास जो बैंक के पास जो गवर्नमेंट सिक्योरिटी है, बॉन्ड है, डिबेंचर है, या फिर कोई और इन्वेस्टमेंट है, अदर इन्वेस्टमेंट, राइट, तो वहाँ से जो है जो भी इनकम होगी वो हमारी होगी इंटरेस्ट इनकम ऑन इन्वेस्टमेंट। अब ध्यान रखिएगा आप लोग, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है MCQ correct incorrect point of view के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर कोई इनकम आपने अर्न किया by way of dividend from subsidiaries and joint ventures, तो उसको हम लोग अलग से रिकग्नाइज करते हैं, उसे हम इंटरेस्ट इनकम ऑन इन्वेस्टमेंट नहीं मानते हैं। मैं फिर रिपीट कर देता हूँ, आपने जो गवर्नमेंट सिक्योरिटी ली है, बॉन्ड लिए हैं, जो आपके पास डिबेंचर्स हैं किसी कंपनी के, या कोई और इन्वेस्टमेंट है जिसमें आपको इंटरेस्ट डिविडेंड आ रहा है, वो इंटरेस्ट इनकम ऑफ इन्वेस्टमेंट में चला जाएगा। लेकिन आपकी कोई सब्सिडरी है या आपका कोई ज्वाइंट वेंचर है इंडिया में या इंडिया के बाहर, वहाँ पे अगर आप कोई इंटरेस्ट अर्न कर रहे हैं या वहाँ से आप कोई डिविडेंड अर्न कर रहे हैं, तो वो हम लोग सेपरेटली दिखाते हैं, उसे हम लोग as an income on investment नहीं दिखाते हैं। This is one of the most important point जो आपको ध्यान रखना है एमसीक्यू और correct incorrect point of view से। देन बात करते हैं profit on sale of investment. तो भाई साहब ये बेसिकली आपके बैंकिंग एक्टिविटी में हुई है, तो इसको हम लोग पी एंड एल अकाउंट में ले जाते हैं। फिर बात करते हैं profit and sale of profit और loss on revaluation of investment. तो इसमें हम लोग क्या करते हैं, बेसिकली आरबीआई ने गाइडलाइन इशू कर रखी है कि आपको इन्वेस्टमेंट जो है पीरियोडिकल इंटरवल्स पे रीवैल्यू करते रहनी है, और कोई भी डेप्रिसिएशन एप्रिसिएशन होगी तो उसको हमने रिकग्नाइज कर लेना है पी एंड एल अकाउंट में। हाँ जी, उसको हमने रिकग्नाइज कर लेना है पी एंड एल अकाउंट में। अब करेंगे हम लोग एक्सपेंसेस की बात। आइए अब जल्दी से एक्सपेंस का Audit कैसे होता है बैंक के केस में उसको रिवाइज कर लेते हैं। तो हमारे पास थ्री ब्रॉड हेड्स में जो है एक्सपेंस दिखाने होते हैं। नंबर वन ऑब्वियसली सबसे पहला इंटरेस्ट एक्सपेंस, फिर ऑपरेटिंग एक्सपेंस, फिर प्रोविजन एंड कंटिजेंसीज। इन दोनों के मैं आपको शॉर्ट कोड भी बता दूंगा, चिंता मत कीजिए। सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि भाई साहब इंटरेस्ट एक्सपेंस का जो है वो Audit कैसे किया जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए, तो बिल्कुल भी छोड़ के मत जाइएगा। सबसे पहले हम लोग इंटरेस्ट के ऑडिटिंग में रीजनेबलनेस देखते हैं। रीजनेबलनेस मतलब कि भाई ये जो इंटरेस्ट दिख रहा है ये बैंक के हालात के हिसाब से, बैंक जो बाकी चीज़ें बता रहा है उसके हिसाब से सही भी है नहीं। अभी हम कैसे करेंगे, हम एनालाइज करेंगे रेशियो ऑफ इंटरेस्ट पेड को different different type of deposit and borrowing से। एक सिंपल सी बात बोलूँ, एक मोटी मोटी बात बोलूँ, भाई हज़ार करोड़ के जो हैं आपने आपने एफ डीज ले रखे हैं और आठ परसेंट का इंटरेस्ट है, मोटी मोटी बात, तो आप एक रीजनेबल अमाउंट निकाल सकते हो ना, इंटरेस्ट पेड कितना होगा, ठीक है, ऊपर नीचे होता रहता है रेट, लेकिन एक रीजनेबल अमाउंट तो आप निकाल सकते हो कि नहीं। तो वही आपको यहाँ पे कह रहे हैं कि आपने इंटरेस्ट की रीजनेबलनेस चेक करनी है, कैसे एनालाइज करके कि भाई इंटरेस्ट का रे, rate ratio of interest paid को हम डिपॉजिट और बोरोइंग्स के साथ जो है मैच करके देखने की कोशिश करने वाले हैं। या फिर आप ये भी बोल सकते हैं, और ऑब्वियसली बात है हमारे पास कोई एग्जैक्ट फिगर तो होगा नहीं, तो हम लोग क्या करेंगे, average quantum of respective liabilities के साथ जो है उसकी कैलकुलेशन करके देखेंगे। वैसे तो इतना पॉइंट ही बहुत है, बट आगे भी आप लोगों को बता दूं कि भाई इसके लिए ऑडिटर क्या करेगा। ऑडिटर जो है डिफरेंट टाइप के डिपॉजिट्स की आउटस्टैंडिंग मांग लेगा बैंक से, इससे बेसिकली ऑडिटर को अगेन रीजनेबलनेस जानने में थोड़ी सी हेल्प मिलेगी। और बस यहाँ पे आ जाइए सीधा, और अगर कोई मटेरियल डिफरेंस मिलता है तो भाई से उसको फर्दर इंक्वायर करेगा। बेसिकली आप अगर ध्यान से देखें तो यहाँ पे ऑडिटर ने क्या लगाया है, यहाँ पे ऑडिटर ने इंटरेस्ट के खर्चे पे एनालिटिकल प्रोसेस लगाया है, रीजनेबल टेस्ट किया है, रीजनेबलनेस टेस्ट किया है, और अगर वो रीजनेबल नहीं है तो ऑडिटर क्या करेगा, ऑडिटर उन मटीरियल डिफरेंसेस को फर्दर इंक्वायर करेगा। और जब कुछ ना मिले सेकंड पॉइंट पे आ जाओ, तो भाई साहब प्रीवियस ईयर के इंटरेस्ट से कंपेयर करेंगे। और कुछ ना मिले, अगर आप ध्यान से देखें तो एनालिटिकल प्रोसीजर जब हम एस ए नंबर 520 पढ़ते हैं तो उसके अंदर यही सारी बातें तो लिखी होती हैं। रीजनेबलनेस चेक करो, प्रीवियस ईयर से चेक करो, बजट के साथ चेक करो, यहाँ से ऑडिटर को जो है बहुत सारे पॉइंटर्स मिल सकते हैं। और इनमें से किसी में भी अगर मटेरियल डिफरेंस आएगा तो वो फिर उसको आगे क्या करेगा, एनालाइज करेगा। और जब आप बजट के साथ चेक कर रहे होंगे तो ऑडिटर एक चीज़ और जानना चाहेगा कि भैया आपका एक्चुअली में बजटिंग का प्रोसेस है क्या, कहीं ऐसा तो नहीं तुमने बजटिंग का प्रोसेस ही ऐसा खूंखार बना रखा है जिसके चलते जो है बहुत ज़्यादा आपकी कैलकुलेशंस गलत, मतलब आप बजट ही ऐसा बनाते हो कि भाई साहब उससे आप लोगों को आगे गलती करने का मौका मिले। बजट का बेसिस क्या है ये भी ऑडिटर जो है वहाँ पर क्या करेगा, चेक कर लेगा। ओके, अगर आप ध्यान से देखें बच्चों, अगर आप ध्यान से देखें, ये सारी की सारी बातें सब्सटैंटिव एनालिटिकल प्रोसीजर की हो गई ना, एनालिटिकल प्रोसीजर की हो गई। और अब हम करेंगे test of detail. Test of detail में हम क्या करेंगे, हम एक्चुअली में इंटरेस्ट की कैलकुलेशन को वेरीफाई करने वाले हैं। अब हम ये क्या करेंगे, क्या हम सारे के सारे उठा लेंगे? नहीं, हम लोग ये टेस्ट चेक बेसिस पे करेंगे। टेस्ट चेक बोले तो हम लोग इसको सैम्पलिंग बेसिस पे जो है वो चेक करने वाले हैं। और इसमें जल्दी से चार बातें आपको बता दूं, इसमें हम क्या चेक करेंगे कि एक तो भाई साहब सारे डिपॉजिट पे इंटरेस्ट प्रोवाइड किया गया है, इंटरेस्ट की बेसिकली जो है लाइबिलिटी रिकॉग्नाइज की गई है। Interest rate as per the regulations हैं, वो आरबीआई के हैं, इंटरनल है, एटसेट्रा एटसेट्रा। इंटरेस्ट अमाउंट जो क्रेडिट हुए हैं वो again as per the rules हैं, और जो इंटर ब्रांच बैलेंस पे इंटरेस्ट मिल रहा है वो भी again as per the rates prescribe by the head office और आरबीआई है। तो नंबर वन, इंटरेस्ट का provision, interest has been provided on all deposit, interest rate as per regulation, interest amount credit as per rules, inter branch balance transfer पे जो इंटरेस्ट है वो as per the rate prescribe by head office और आरबीआई है। एक बात पे ऑडिटर और ध्यान रखेगा कि, कि क्या क्या इस ईयर में कोई भी इंटरेस्ट के रेट में चेंज आया है, जो भी टर्म डिपॉजिट है, सेविंग्स अकाउंट है, उनके जो इंटरेस्ट रेट है उसमें कोई चेंज आया है क्या। तो एक हेडिंग हमारे पास होगी change in the interest rate. तो आपको इंटरेस्ट रेट का चेंज जो है वो असरटेन करना है, और इसके लिए आप लोग क्या करेंगे, एक डॉक्यूमेंट होता है interest rate card different type of deposit का, आप जो है उसको ऑब्टेन कर लेंगे। इससे आपको इंटरेस्ट कॉस्ट को एनालाइज करने में काफ़ी ज़्यादा मदद मिलेगी। एंड फाइनली हम लोग कंप्लीटनेस की असर्शन चेक करेंगे। कंप्लीटनेस की असर्शन क्या बोलती है कि देखो भाई साहब बहुत सिंपल सी बात है, जितना इंटरेस्ट का खर्चा था वो सारा का सारा रिकॉर्ड हुआ है या नहीं हुआ है। तो कंप्लीटनेस को यहाँ पे हम अपनी एक हेडिंग बना लेते हैं। पहले सारी हेडिंग याद कर लें जल्दी से। नंबर वन हम लोग क्या करेंगे, पहले तो तीन बातें तो कंप्लाइंस में निकाल दो, रीजनेबलनेस, प्रीवियस ईयर, बजट। उसके बाद क्या करोगे, सब्सटैंटिव। सब्सटैंटिव प्रोसेस में क्या होता है, वेरीफाई करेंगे भाई साहब, दब के वेरीफाई करेंगे कैलकुलेशन ऑफ इंटरेस्ट को, ठीक है जी। और उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, क्या इंटरेस्ट की बातें शुरू कर दो ना, verify the interest, change in interest, and finally हम लोग चेक करने वाले हैं क्या, कंप्लीटनेस। और कंप्लीटनेस में बस यही बात कि भाई साहब जो भी इंटरेस्ट है वो पूरे बोरिंग पोर्टफोलियो पे जो है वो एक्रू हुआ है या नहीं हुआ है, राइट। क्योंकि एक्सपेंस है तो ऑब्वियसली हम लोग जो है बोरिंग पोर्टफोलियो की बात कर रहे हैं। लीजिए, ये हमारे पास हो गया सबसे पहला काम आपके एक्सपेंस का, वो था इंटरेस्ट एक्सपेंस।
जान पे खेल के रिवीजन वीडियो बना रहा हूँ, एक मधुमक्खी घूम रही है भाई साहब रूम के अंदर, पहाड़ों में आया हूँ, बट कोई बात नहीं। आइए अब देखते हैं ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस का audit जो है कैसे करना है। तो बहुत सिंपल सी बात है, पहले तो हेडिंग देख लो, आईसी, ट्रेंड्स, एसएपी एंड साथ में आप लोगों को देखने हैं डॉक्यूमेंटेशन एंड कैलकुलेशन। तो पहले तो ये चार वर्ड दिमाग में डाल लो, कौन कौन से चार words? IC, changing trends, SAP और आपके एक्सपेंसेस, डॉक्यूमेंट और कैलकुलेशन से चेक करेंगे। अब देखो भाई बहुत सिंपल है, सबसे पहले आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि आईसी में हम लोग क्या चेक करें, तो आपने एक्सपेंस से रिलेटेड आईसी देखना, और एक्सपेंस से रिलेटेड सबसे इंपॉर्टेंट आईसी पता है कौन सा होता है? ऑथोराइजेशन प्रोसीजर। और आप एक बार आईसी चेक करते हो तो आप क्या डिटरमाइन करते हो? बचपन में सीख लिया था, nature, time and extent of other audit procedures. Okay, अब आते हैं हम लोग दूसरे टॉपिक पे। पहले आईसी के बाद क्या आता था? ट्रेंड। अब ट्रेंड में हम लोग क्या करेंगे? हम लोग देखेंगे भाई क्या कोई मेजर आइटम के ट्रेंड में बदलाव आ रहा है। ट्रेंड मतलब क्या होता है कि भाई साहब आप लोगों ने मेरे साथ चैप्टर नंबर एट के अंदर पढ़ा हुआ है ट्रेंड के नहीं, जल्दी बता दो। ट्रेंड का वैसे तो सिंपल सा मीनिंग है क्या कि भाई साहब एक डायरेक्शन जिसमें कोई चीज़ मूव कर रही हो। अब ध्यान रखें कि हमें देखना है कि कहीं ट्रेंड में कोई चेंज तो नहीं आ रहा, यानी कि एक एक्सपेंस आपका हर महीने जो हर साल जो है वो पच्चीस परसेंट से बढ़ता था, अचानक से इस बार दो सौ पच्चीस परसेंट से बढ़ गया, तो चेंज इन ट्रेंड को ऑडिटर ध्यान रखेगा। फिर ऑडिटर सब्सटैंटिव एनालिटिकल प्रोसीजर लगाएगा। मेरे हिसाब से वो ट्रेंड वाली बात इसी के अंदर आ जानी चाहिए थी, लेकिन कोई बात नहीं, रायता फैलाने की आदत है, फैला देते हैं भाई साहब। तो सबसे पहले आईसी देखा, फिर ट्रेंड देखा, फिर सब्सटैंटिव एनालिटिकल प्रोसीजर लगाएंगे। हम रेशियोज लगा के कोई अनयूजुअल फ्लक्चुएशन ढूंढने की कोशिश करेंगे। रेशियो कैसे लगाएंगे? रेशियो हम देखेंगे इस खर्चे का विद रिस्पेक्ट टू हमारा टोटल ऑपरेटिंग प्रॉफिट क्या रेशियो आ रहा है, इस खर्चे ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस क्या रेशियो आ रहा है, इस खर्चे का विद रिस्पेक्ट टू इसके कॉरस्पॉन्डिंग फिगर से क्या रेशियो आ रहा है। इन इस तरह के रेशियो दिखा के हम लोग क्या क्या लगा देंगे, क्या चेक कर लेंगे, सब्सटैंटिव एनालिटिकल प्रोसीजर। और चौथी चीज़ जो हमने देखनी वो क्या, हम लोग भाई साहब खर्चों से रिलेटेड जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं, जो भी कैलकुलेशंस हैं, हम उनको भी चेक करेंगे। अब इसका ऑपरेटिंग एक्सपेंस का शॉर्ट कोड क्या है? तो ऑपरेटिंग एक्सपेंस का शॉर्ट कोड है, हाँ भाई तेरा ट्विटर अकाउंट है, जैसे कोई पूछे हाँ भाई तेरा ट्विटर अकाउंट है, तो आप बोलना इट्स वेरीफाइड। बोलो बेटा क्या, इट्स वेरीफाइड। अब इट्स वेरीफाइड का मतलब क्या है? आई से आई सी, टी से ट्रेंड, एस से सब्सटैंटिव एनालिटिकल प्रोसीजर और वी से क्या हो गया हमारे पास, verification of expenses from documents and calculation. और आपको पता भी है कि भाई ट्विटर वेरिफिकेशन के लिए तो एक्सपेंस लगते हैं, तो हाँ भाई तेरा ट्विटर अकाउंट है, हाँ भाई ऑपरेटिंग एक्सपेंस किए थे, इट्स वेरीफाइड। ओके चलो जी, तो ये हमारा ऑपरेटिंग एक्सपेंस भी जो है रिवाइज हो गया कि कैसे audit करना है। आ जाओ जल्दी से, अब हम लोग पढ़ने वाले हैं कि भाई हम लोग प्रोविजंस एंड कंटिजेंसीज का audit जो है वो कैसे करेंगे। डायरेक्ट क्वेश्चन आता है एग्जाम के अंदर, तो कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। सबसे पहली चीज़ कीवर्ड्स मार्क कर रहा हूँ, आप लोग भी कर लीजिएगा प्लीज़, कीवर्ड मार्क करते हुए चलिएगा।
सबसे पहली चीज़ यही कि हम लोग देखेंगे कि बैंक के जो रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट्स है प्रोविजन को लेके, उससे कंप्लाइंस किया है या नहीं किया है। अब रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट्स कहाँ पे होती है? बहुत सारे सर्कुलर्स आरबीआई निकालता है, उसके अंदर जो रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट है उसके साथ कंप्लाइंस हो रही है या नहीं हो रही है बैंक्स की। अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट हम लोग क्या देखेंगे? अब सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट हम लोग देखेंगे इनकी कंप्यूटेशन। हम इनकी कंप्यूटेशन की क्या ऑब्टेन करेंगे? अंडरस्टैंडिंग कि भाई आपने प्रोविजन की कंप्यूटेशन की कैसे है, आपने क्लासिफिकेशन की कैसे है। बस एक ही बात याद रखिए, हम लोग ऑब्टेन करने वाले हैं कि बैंक प्रोविजन कैसे कंप्यूट करता है और बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन क्या है, बैंक प्रोविजन कैसे कंप्यूट करता है और बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन जो है वो क्या है। एक बार हमने अंडरस्टैंडिंग ऑब्टेन कर ली, अब हम लोग इनकी चेकिंग कर लेंगे सैम्पलिंग बेसिस पे। हम लोग क्या करेंगे, अब हम कोई भी एक आधा लोन उठाएंगे और उसको सैम्पलिंग बेसिस पे डिटेल में चेक करेंगे। हम बैंक से डिटेल्ड ब्रेकअप ले लेंगे कि आपने, आपके पास जो एसेट्स हैं, जो स्टैंडर्ड एसेट्स हैं और जो नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स हैं, उनका हमें एक डिटेल्ड ब्रेकअप दीजिए। ओके, तो देखिए तीन पॉइंट कवर होते हैं। नंबर वन पॉइंट कवर होता है कंप्लाइंस विद रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट, यानी कि सर्कुलर से कंप्लाई करते कि नहीं। हम कंप्यूटेशन ऑफ प्रोविजन और क्लासिफिकेशन की अंडरस्टैंडिंग लेंगे, हम क्लासिफिकेशन को सैम्पलिंग बेसिस पे चेक कर लेंगे, एंड फाइनली हम क्या करेंगे, हम टैक्स प्रोविजन की कंप्यूटेशन चेक करेंगे। अब टैक्स प्रोविजन की कंप्यूटेशन हम लोग कैसे चेक करेंगे? हम लोग सबसे पहले तो बैंक से बोलेंगे, बैंक बैंक यानी मैनेजमेंट मैनेजमेंट लाओ ज़रा हमें टैक्स कंप्यूटेशन दो। उसके बाद हम लोग क्या बोलेंगे, उसके बाद हम लोग बोलेंगे बैंक बैंक अब आप ये बताओ, हम ये चेक करेंगे कि बेसिकली कौन से आइटम्स जो हैं वो डेबिटेड हैं, कौन से आइटम्स जो हैं वो क्रेडिटेड हैं, और मतलब बेसिकली उसकी कंप्यूटेशन में आपने कौन कौन से आइटम्स को डेबिट और क्रेडिट किया है टैक्स की प्रोविजन की कंप्यूटेशन के लिए। दैट्स इट. तो obtain, obtain, uh, uh, tax provision computation from bank management and check कर लो भैया कौन से आइटम डेबिट क्रेडिट हुए हैं। देन उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, हम लोग अब लास्ट में देखेंगे कि भाई साहब और बाकी जो खर्चे हुए हैं उनके लिए, बाकी जो खर्चे हुए हैं उनके लिए जो आपने प्रोविजंस बनाए हैं अब हम उनकी चेकिंग करेंगे, राइट। अब उनकी चेकिंग का हमारा बेंचमार्क क्या रहेगा, हम देखेंगे कि भाई क्या उन प्रोविजंस की ज़रूरत थी और जो प्रोविजंस बने हैं वो एडिक्वेट है या नहीं है। और ये हम कैसे चेक करने वाले हैं, हम मैनेजमेंट से एक्सप्लेनेशन ऑब्टेन कर लेंगे। लीजिए पूरा का पूरा आपका audit of provision and contingency complete हो गया। बहुत ही ज़्यादा आसान है मित्रों। सबसे पहले हमने कंप्लाइंस चेक करनी है। कंप्लाइंस किसके साथ, कि भाई साहब जो भी आपके प्रोविजन और प्रोविजंस को लेके कंप्लाइंस है सर्कुलर्स में वो आपने पूरी करी है नहीं। फिर हमने उस कंप्यूटे उस प्रोविजन की कंप्यूटेशन की अंडरस्टैंडिंग ऑब्टेन करनी है, क्लासिफिकेशन की अंडरस्टैंडिंग ऑब्टेन करनी है। फिर हमने क्लासिफिकेशन को क्या करना है, वेरीफाई करना है सैम्पलिंग बेसिस पे। फिर हमने टैक्स प्रोविजन की कंप्यूटेशन वेरीफाई करनी है, बेसिकली चेक करनी है। और फिर आपने कोई और खर्चों के लिए अगर प्रोविजंस बनाए हैं तो हम उन और खर्चों के लिए बनाए हुए प्रोविजंस को चेक करेंगे। हम ये चेक करेंगे कि सर्कमस्टांसेस क्या थे और ये जो प्रोविजन बने हुए एडिक्वेट है या नहीं। ये हम कैसे चेक करेंगे, मैनेजमेंट के साथ बातचीत करके। ओके, अब मैं आपको इसका एक शॉर्ट कोड दे दूं बेटा, audit of provision and contingency याद रखें जीवन में, और मुझे प्लीज़ जज मत कीजिएगा इसके ऊपर, मैं सिर्फ याद कराने के लिए कर रहा हूँ। आपने अभी तक अगर मेरी क्लास देखी है तो आपको पता है कि हम लोग मेमोरी टेक्निक्स बनाते रहते हैं। ये लीजिए रिवीजन वीडियो में भी आपको मेमोरी टेक्निक दे रहा हूँ, और वो ये है बेटा, गर्लफ्रेंड की सहेली, audit of provision and contingency. बेटा कंटीजेंसी क्या है? गर्लफ्रेंड की सहेली कंटीजेंसी तो है, अगर गर्लफ्रेंड चली गई तो हम फिर उसी से बात करेंगे, है ना। तो गर्लफ्रेंड की सहेली, तो गर्लफ्रेंड की सहेली से सबसे पहले कंप्लाइंस मतलब उसके साथ बना कर रखो, कंप्लाइंस मतलब गर्लफ्रेंड की सहेली के साथ बना कर रखो। नंबर टू, उसे समझो, उसे समझो बेटा वो क्या चाहती है, right. Number three, number three आपने क्या करना है, सैम्पलिंग बेसिस पे कभी कभी उसके साथ फ्लर्ट भी कर लो। अब ये बातें सुन के अगर तो, अगर ये बातें सुन के तुमने मुझे जज किया तो भाई गड़बड़ कर रहे हो, ये सिर्फ और सिर्फ मैं बोल रहा हूँ कि यार आप लोगों को याद हो जाए, राइट। तो उसे बना के रखो कंप्लाइंस, उसे समझो, अंडरस्टैंडिंग, फिर याद रखें सैम्पलिंग बेसिस बेटा फ्लर्ट भी कर लो, और उसके बाद वो जो भी लिख के दे उसकी, उसको प्रॉपरली चेक करो, यानी उसकी कंप्यूटेशंस को चेक करो। और फाइनली बेटा सिर्फ एक ही थोड़ा ना प्रोविजन बनाना है, अदर प्रोविजंस भी तो बनाने हैं, है ना। चलिए, तो ये इसका शॉर्ट कोड भी हो गया, ये टॉपिक भी हमारा हो जाता है पूरा का पूरा रिवाइज।